Hello everyone, welcome back to Gtech poly. दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम Surveying सेकंड के Quick Revision का Part-3 study करेंगे। इससे पहले हमने Surveying सेकंड के दो पार्ट रिवाइज कर लिए थे, जिसमें हमने इसके सबसे बड़े-बड़े दोनों चैप्टर्स को बहुत अच्छे से रिवाइज कर लिया। सबसे पहले पार्ट में हमने कंटूरिंग को रिवाइज किया था, दूसरे पार्ट में हमने थियोडोलाइट को रिवाइज किया था। और थियोडोलाइट में बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे हैं कि सर ट्रावर्स सर्वे आपने नहीं पढ़ाया था, तो हमने रिवीजन भी उसका नहीं कराया था। बट इस वाले लेक्चर में हम जो आपका थियोडोलाइट का ट्रावर्स वाला पार्ट था, पूरा ट्रावर्स वाला पार्ट भी आपको रिवाइज करा दिया जाएगा। ट्रावर्सिंग के जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो भी मैं आपको यहाँ कराऊँगा, साथ में टेकोमेट्री सर्वे भी हम रिवाइज करेंगे। उसके बाद जितना समय रहता है आगे के चैप्टर्स को रिवाइज कर लेंगे। फिर इसके बाद सिर्फ आपका एक चैप्टर बचेगा कर्व, ठीक है। अगर आज ही हो पाए तो आज ही कर्व को खत्म कर लेंगे, अदरवाइज कल सुबह कर लेंगे। 2 बजे आपका एग्जाम है। और लास्ट के 3 चैप्टर्स तो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखे थे, मुश्किल से चालीस मिनट में लास्ट के 3 चैप्टर्स रिवाइज हो जाएँगे। मॉडर्न Surveying इक्विपमेंट था, टोटल स्टेशन था, दो दो टॉपिक है इंपोर्टेंट उसके सिर्फ जो 10-10 मिनट में रिवाइज होंगे, तो उन्हें भी हम कवर कर लेंगे, ठीक है। एक लेक्चर तो ये है, एक लेक्चर सुबह को और मिलेगा आपको 7 बजे, जो 7 से 10 रहता है, ठीक है। इसके बाद पूरा सर्वे बहुत अच्छे से अपना तैयार हो जाएगा। तो एक बार सभी बच्चों के साथ सेशन को शेयर करेंगे, सब बच्चे सेशन को शेयर कर देंगे। जितनी ज्यादा एनर्जी होगी आपकी उतना ही ज्यादा पढ़ने में मजा आएगा और हम पूरा ही खत्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए बच्चों, तो सबसे पहले हम लोग ट्रावर्स Surveying को स्टडी कर लेते हैं एक बार, क्योंकि थियोडोलाइट का ही एक अलग से पार्ट है ये, बट हमने एक अलग चैप्टर बना दिया है। मुश्किल से 10-12 पेज का pdf है ट्रावर्स Surveying का। जल्दी से इसको समझेंगे, उसके बाद न्यूमेरिकल थोड़ा ध्यान से कर लेना, क्योंकि थियोडोलाइट सर्वे में अगर न्यूमेरिकल पूछेगा तो आपको ट्रावर्स वाले न्यूमेरिकल करने आने चाहिए। बहुत सिंपल है, जैसे कंपास सर्वे के न्यूमेरिकल होते थे वैसे ही ट्रावर्स के न्यूमेरिकल भी होते हैं, जिसमें एक टेबल जैसी बनी होती है। बहुत आराम से हो जाएँगे सारे क्वेश्चन, ठीक है। अब आगे आपके साथ न्यूमेरिकल भी कर लेंगे इसके। फिर इसके बाद एक और चैप्टर अपना आएगा जिसमें टेकोमेट्री सर्वे है, उसको भी कवर करेंगे, साथ में उसके भी न्यूमेरिकल यहाँ स्टडी कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करें, ट्रावर्स Surveying स्टार्ट करते हैं बेटा। बहुत छोटा सा चैप्टर है ट्रावर्स Surveying, थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको स्पष्ट दिख पाए। यस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ट्रावर्स सर्वे की डेफिनेशन की। किसकी? ट्रावर्सिंग किसे कहते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होती है बच्चों? तो ट्रावर्स की डेफिनेशन कितने बच्चे जानते हैं आप में से? देखिए सिंपल सी लाइन याद रखना आप, ट्रावर्स का मतलब होता है बहुत सारी लाइनें हैं, उन सब लाइनों को एक साथ जोड़ना है, तो ये कनेक्टिंग लाइंस की एक सीरीज होती है। ट्रावर्स क्या होता है? कनेक्टिंग लाइन की एक सीरीज होती है। तो it is a series of connecting lines. Definition तो बहुत सिंपल है, क्या है definition? It is a series of connecting lines. अब केवल इतना आपको नहीं लिखना है, अगर एग्जाम में हालाँकि परिभाषा केवल नहीं पूछता ट्रावर्स की, फिर भी पूछ ले तो क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे मैं बताता हूं आपको, सामने देखिए। सबसे पहले कोई पॉइंट ए है, ठीक है, ए पॉइंट है ये। आपके पास सपोज कोई ग्राउंड था, मेरी बात सुनिएगा ध्यान से, आपके पास ये कोई जमीन है, मैं पहले ट्रावर्स का मतलब समझा दूं। ये ग्राउंड है, आपने इस ग्राउंड में कुछ स्टेशन पॉइंट पॉइंट कंसीडर कर लिए, एक पॉइंट यहाँ ले लिया, एक पॉइंट यहाँ ले लिया, एक पॉइंट यहाँ ले लिया, एक यहाँ ले लिया, एक यहाँ ले लिया। ये आपने कुछ स्टेशन पॉइंट कंसीडर किए, आप इन्हें और अंदर कर सकते हैं। इसकी बाउंड्री पर आपने कुछ पॉइंट यहाँ पर कंसीडर कर लिए, ये बात सबको समझ आ रही है। अब आपने इन पॉइंट को नाम दे दिया, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, ये डी पॉइंट है और ये ई पॉइंट है। आपको सर्वे वर्क ए पॉइंट से स्टार्ट करना है। कहां से? ए से। सर्वे वर्क स्टार्ट करने का मतलब आपको यहाँ पर, यहाँ पर जो लाइन रेखाएं खींचेंगे आप इनके बीच में, उनकी डिस्टेंस और उनके नॉर्थ से एंगल मेजर करेंगे, ठीक है। तो आपने यहाँ पर पहले नॉर्थ डायरेक्शन ले लिए कि ये आपकी नॉर्थ डायरेक्शन होगी बच्चों। यहाँ पर क्या हो गई? नॉर्थ डायरेक्शन। सुनते चलिएगा ध्यान से, बहुत आसानी से आपको ये समझ में आ जाएगा। इस नॉर्थ डायरेक्शन से आपने क्या लिया, इस लाइन को ए से बी तक को आपने मिलाया आपस में। जब आप ए से बी को मिलाएंगे यहाँ पर, जब आपने ए से बी को मिलाया कुछ इस प्रकार से ऐसे, तो इसका मतलब क्या है, आप सर्वे वर्क कर रहे हैं ए से बी की तरफ, ठीक है। और आपने यहाँ पर इसका एंगल भी मेजर कर लिया था, ये वाला, ये एंगल भी मेजर किया था। ए से बी तक गए। सेम काम अब क्या करेंगे हम आगे, हमने फिर बी पॉइंट पर नॉर्थ डायरेक्शन खींची और नॉर्थ डायरेक्शन ये बी पॉइंट पर हो गई। यहां से भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आएंगे सी की तरफ, बी से सी की तरफ करेंगे सर्वे वर्क, और यहाँ पर भी आप एक एंगल मेजर कर लेंगे, ये वाला नॉर्थ से एंगल, ठीक है। सेम आप क्या करेंगे, ये सपोज थीटा वन है, ये मान लीजिए थीटा टू है। अब आप सी पॉइंट पे आए, आपने सी पॉइंट से डी पॉइंट की तरफ सर्वे वर्क किया, मतलब दूरी नापी और इसका नॉर्थ से एंगल नाप लिया, ये नॉर्थ डायरेक्शन है, नॉर्थ डायरेक्शन, और नॉर्थ से इसका भी आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया। सुनते चलेंगे सब बच्चे, लाइक डेट ये थीटा थ्री है, तो आपने सी से सी पॉइंट अंदर दब गया, मैं यहाँ लिख देता हूँ सी पॉइंट को। आपने क्या किया, सी पॉइंट से इधर जो आपका ये सी पॉइंट था, यहां से आपने इधर को एंगल मेजर किया बच्चों, यहां से, अबे यार, यहां से आपने ये एंगल मेजर कर लिया थीटा थ्री, ठीक, ये वाला। इसके बाद आपने क्या किया, फिर डी पॉइंट से ए की तरफ आपने यहाँ पर डी पॉइंट से ए की तरफ, ई की, ई पॉइंट की तरफ आपने सर्वे वर्क किया। सेम चीज यहाँ भी आपने नॉर्थ से इसका एंगल मेजर किया। पहले डेफिनेशन समझाना, थोड़ा ध्यान से समझाएंगे, ठीक है, दो मिनट में समझ में आ जाएगा, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसका भी आपने नॉर्थ से एंगल मेजर कर लिया इस लाइन का, डी पॉइंट पर डी ई मिल गई लाइन। अब आगे आप चाहे तो यहीं तक सर्वे वर्क छोड़ सकते हैं, ये आपका ओपन ट्रावर्स है, अगर आप इसे चाहें तो बंद कर सकते हैं। ई से फिर ए की तरफ आपने सर्वे वर्क कर लिया, और यहाँ पर भी आपने सेम चीज नॉर्थ से यहाँ पर क्या किया, यहाँ भी नॉर्थ से और इसका भी नॉर्थ से इसका भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल ये दिखा दिया, कुछ भी आ रहा है लाइक डेट। ये आपका थीटा फोर था तो ये थीटा फाइव है, ये थीटा फाइव है, फाइव, ठीक है। ये तो यहाँ पर ये जो हमारा बन गया एक लूप जैसा जो बन गया, ये क्या है, एक लाइन ये है, दूसरी ये है, तीसरी ये है, चौथी ये है, पांचवी ये है। तो हमने सभी कनेक्टिंग लाइंस की एक सीरीज बना दी, सभी लाइन को जोड़ करके एक सीरीज बना दी, इसको हम लोग कहते हैं ट्रावर्स। ये सभी को समझ आ रहा है? तो ट्रावर्स क्या होता है? ट्रावर्स होता है अनेक अनेक सीधी लाइनों को, सीधी लाइन लिख दिया, केवल लिख दो सर्वे लाइन, अनेक सीध सर्वे लाइनों को आपस में जोड़ करके जो सीरीज बनती है, श्रृंखला बनती है, उसको हम ट्रावर्स कहते हैं, हिंदी में चक्रम कहते हैं। समझ आ रहा है इतना सभी को? ये ट्रावर्स आपका दो तरह का होता है, ओपन भी हो सकता है और बंद भी हो सकता है, यानी क्लोज और ओपन ट्रावर्स दो तरह के होते हैं। तो ये ट्रावर्स सबको समझ आ गया बेटा? फील्ड में हमने ये ट्रावर्स बना के दिखा दिया, तो ये आपको डेफिनेशन लिख देनी है एक लाइन की, और ये डायग्राम इस तरह से बना देंगे अपने से आप, ठीक है। ये हो गया डेफिनेशन वाला पार्ट, ठीक, ध्यान से सुनेंगे बेटा। दूसरा है आपका टाइप्स ऑफ ट्रावर्सिंग। ट्रावर्स कितने प्रकार के होते हैं? तो आपके जो ट्रावर्स होते हैं दो प्रकार के होते हैं। कितने? दो प्रकार के। पहला होता है ओपन ट्रावर्स, दूसरा होता है क्लोज ट्रावर्स। ओपन और क्लोज ट्रावर्स दो प्रकार के होते हैं, और क्लोज ट्रावर्स के भी दो टाइप होते हैं। इसमें एक लिंक क्लोज ट्रावर्स होता है, दूसरा लूप क्लोज ट्रावर्स होता है। लिंक और लूप। अब आपकी बुक में ये लिंक और लूप ट्रावर्स नहीं दे रखे, आपकी किताब में सिर्फ इतना दिया है, आपने किसी पॉइंट ए से सर्वे वर्क शुरू किया, ए से बी तक गए, बी से सी तक गए, सी से डी तक गए, डी से सपोज ई तक गए, इधर ई तक, ठीक है, यहाँ तक। या आपने इन सभी पॉइंट्स को जोड़ दिया, एक सर्वे वर्क कर लिया। तो ये आपने इस ट्रावर्स को बंद नहीं किया, तो ये ओपन ट्रावर्स है। इसकी डेफिनेशन क्या होगी? सर्वे वर्क हम जिस पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, यदि उस पॉइंट पे आके खत्म ना करें, दूसरे पॉइंट पे जाके फिनिश करें, तो ये एक ओपन ट्रावर्स होता है, क्योंकि बंद नहीं हो रहा, ठीक है। बट वास्तव में इसकी परिभाषा क्या होती है, मेरे, मेरी बात को सुनना ध्यान से। वास्तव में इसकी परिभाषा ये होती है कि जब आप सर्वे वर्क को किसी भी एक नोन पॉइंट से, ये पॉइंट कैसा है जो आपको पता है, ज्ञात है, इसको हम लोग नोन पॉइंट कहते हैं। नोन मतलब जो पॉइंट हमें पहले से पता हो। जब आप सर्वे वर्क किसी भी एक नोन पॉइंट से शुरू करते हैं और दूसरे अननोन पॉइंट पर खत्म करें, कैसे पॉइंट पर बच्चे? अननोन पॉइंट पर। अगर आप सर्वे वर्क नोन पॉइंट से शुरू करके और अननोन पॉइंट पर खत्म करते हैं, अननोन मतलब जो पॉइंट आपको पहले से पता ना हो, अननोन पॉइंट, ठीक है। तो ये जो ट्रावर्स बनता है इसको हम कहते हैं ओपन ट्रावर्स। ओपन ट्रावर्स की डेफिनेशन सबको समझ आ रही है। सर्वे वर्क हमने अननोन पॉइंट से शुरू किया, अननोन पे खत्म किया, ओपन ट्रावर्स हो गया। लेकिन आप डिप्लोमा लेवल पर सिर्फ इतना लिख देना, एक ऐसा ट्रावर्स जिसमें सर्वे वर्क यानी सर्वे कार्य अपना जिस पॉइंट से शुरू करते हैं उस पॉइंट पर खत्म ना करके किसी अन्य पॉइंट पर जब समाप्त करते हैं तो उसको हम ओपन ट्रावर्स कहते हैं। लिख देंगे सब बच्चे इसको, ओपन ट्रावर्स की डेफिनेशन सभी बच्चे लिख पाएंगे, ठीक है बच्चों। चलिए बहुत अच्छे, तो हमने यहाँ पर ओपन ट्रावर्स की डेफिनेशन दिखा रखी है, आप लोग यहाँ ओपन ट्रावर्स की डेफिनेशन को देख सकते हैं। देख लीजिए बेटा ओपन ट्रावर्स की डेफिनेशन सभी बच्चे।
क्या बताया था आपको, क्या बताया था? यदि किसी नोन पॉइंट से सर्वे वर्क स्टार्ट करके किसी दूसरे अननोन पॉइंट पर, कौन से दूसरे अननोन पॉइंट पर समाप्त किया जाता है तो इसे हम ओपन ट्रावर्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ओपन ट्रावर्स। ए पॉइंट से सर्वे कार्य शुरू किया, बी तक गए, बी से सी, सी से डी, ठीक है। तो जिससे शुरू किया उस पर खत्म नहीं हो रहा सर्वे वर्क, तो अपना ओपन ट्रावर्स है। ऊपर ये नॉर्थ डायरेक्शन दिखा रखी है, ये सब नॉर्थ डायरेक्शन है, समझ पा रहे हैं ना। ये पॉइंट है ए बी सी इस तरह, और ये डी। डायग्राम बना देंगे, ए से काम शुरू किया और डी पे जाके खत्म किया, दोनों आपस में मिले नहीं, ओपन ट्रावर्स। दूसरा है क्लोज ट्रावर्स। अगला है आपका इसी में बेटा क्लोज ट्रावर्स, ठीक है। तो ये ओपन ट्रावर्स को इंग्लिश में भी डिफाइन कर रखा है, पीडीएफ से आप इसको पढ़ लेंगे। मैं अगले पर चलता हूं। अगला जो है आपका इसके बाद है दूसरा क्लोज ट्रावर्स। क्लोज ट्रावर्स, चलिए क्लोज ट्रावर्स की डेफिनेशन देखेंगे बेटा। क्लोज ट्रावर्स की देखिए, क्लोज ट्रावर्स के दो टाइप थे, उनको आपको नहीं पढ़ना, डिप्लोमा में क्लोज ट्रावर्स के टाइप नहीं है, केवल केवल ओपन और क्लोज दो ही टाइप के ट्रावर्स हैं। तो क्लोज में क्या हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे आप, जैसे आपने यहाँ पर पॉइंट ए से सर्वे वर्क स्टार्ट किया, ए से बी की तरफ गए, बी, बी से आप सी की तरफ गए, सी से आप इधर कहीं डी की तरफ आए, डी के बाद आप कहीं ई की तरफ आए, ई से फिर आप फिर से ए की तरफ पहुंच गए। तो आपने ए पॉइंट से सर्वे वर्क शुरू किया था, नॉर्थ से इसकी डायरेक्शन है ये। यहाँ, यहाँ क्या हो गया आपका, ये यहाँ पर ये नॉर्थ है और ये पॉइंट बी हो गया, यहाँ ये नॉर्थ है, ये नॉर्थ है, यहाँ ये सी पॉइंट हो गया, यहाँ पर ये नॉर्थ है, डी पॉइंट, ये नॉर्थ बना दीजिएगा, नॉर्थ डायरेक्शन बना के जरूर दिखानी है बियरिंग मेजर करने के लिए। तो ये आपका कैसा है, बंद ट्रावर्स हो गया ये, क्योंकि जिस अब यहाँ पर दोनों ही पॉइंट नोन हो गए ना, जिस पॉइंट से कार्य आपने यहाँ पर शुरू किया है उसी पॉइंट पर आके खत्म किया है, और ये दोनों पॉइंट आपके नोन है, तो इसको हम लोग कहते हैं क्लोज ट्रावर्स। सभी को समझ आया? ओपन क्लोज ट्रावर्स आप समझ चुके हैं, ठीक है, ओपन क्लोज ट्रावर्स आप समझ गए। इसके बाद आते हैं आपके मेथड ऑफ थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग। अब थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग के मेथड कौन कौन से हैं, चलिए स्पीड उसी तरह रखेंगे, सारे चैप्टर आपके रिवाइज हो जाएं, बिल्कुल परेशान ना हो कोई बच्चा, कोशिश करेंगे सारे ही रिवाइज करा दें। अब थोड़ा ध्यान देना सामने, क्योंकि ये पार्ट आपका डिप्लोमा के पेपर में थ्योरी रूप में पूछा जा सकता है। इतना तो आपने समझ लिया कि ट्रावर्स होता क्या है, कनेक्टिंग लाइन की एक सीरीज होती है, दो तरह के होते हैं, ओपन और क्लोज। ओपन में जिस पॉइंट से सर्वे वर्क स्टार्ट करते हैं उस पॉइंट पर सर्वे वर्क समाप्त नहीं करते, और क्लोज में क्या करते हैं, जिस पॉइंट से सर्वे वर्क शुरू किया उसी पर समाप्त करते हैं। अब आता है मेथड। अब थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग के मेथड कितने, केवल दो मेथड हैं इसके, केवल दो मेथड है, ध्यान से सुनेंगे सब बच्चे, ठीक है। अब कमेंट मत करिए, कर भी आज ही करा देंगे, कोई टेंशन नहीं है, मैं सारा करा दूंगा, ध्यान से पढ़ते चलिए, ठीक। माला रेखा की विभिन्न रेखाओं की दिशा निर्धारित करने की विधियां, दो विधि होती है बेटा थियोडोलाइट ट्रावर्स की, दो विधि, कौन कौन सी? पहला होता है by direct observation of angle, यस, कौन सा मेथड है पहला? पहला है डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ एंगल, यानी आप डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं एंगल का, ठीक है। इसे हम लोग फ्री या फिर लूज नीडल मेथड भी कहते हैं। दूसरा होता है by direct observation of bearing, एक तो एंगल के द्वारा ऑब्जर्वेशन करेंगे, दूसरा बियरिंग के द्वारा ऑब्जर्वेशन करते हैं। ये दो मेथड होते हैं इसके थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग के। मतलब जो हम ट्रावर्स बना रहे थे ना, जो ट्रावर्स हम बना रहे थे, कनेक्टिंग लाइंस को जोड़ते जा रहे थे आपस में, वो काम हमें थियोडोलाइट के द्वारा करना है, तो वो कहलाएगा आपका थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग, ठीक है। जब थियोडोलाइट का यूज करके इन सब काम को करेंगे तो। अब सबसे पहले हम समझ लेते हैं by direct observation of angle. Angle वाला मेथड समझते हैं। इसको हम लोग कहते हैं फ्री नीडल मेथड, इसको फास्ट नीडल मेथड कहते हैं। बियरिंग वाले को फास्ट कहते हैं और एंगल वाले को आप फ्री नीडल मेथड कहते हैं। पहले हम डायरेक्ट वाले को समझते हैं, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ एंगल। तो डायरेक्ट वाले के अंदर दो आते हैं आपके बेटा, जब आप एंगल निकाल रहे हैं डायरेक्ट तो इसमें दो आएंगे, एक इंक्लूडेड एंगल के द्वारा आता है, दूसरा डिफ्लेक्शन एंगल मेथड आता है। समझ पा रहे हैं? मैंने ये बताया, पहले बताया थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग जब करते हैं तो इसके दो मेथड है, एक डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ एंगल, दूसरा डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ बियरिंग। अब डायरेक्ट ऑफ डायरेक्ट एंगल, ये डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ एंगल जो है ये दो तरह का होता है, एक इंक्लूडेड एंगल के द्वारा, इसमें एंगल दो तरह के लेते हैं, इंक्लूडेड एंगल द्वारा और दूसरा डिफ्लेक्शन एंगल द्वारा। इंक्लूडेड एंगल कितने बच्चे जानते हैं? इंक्लूडेड एंगल का मतलब है जैसे आपने ये कोई ट्रावर्स बना रखा है, ए पॉइंट से बी की तरफ गए, बी से सी की तरफ गए, सी से डी की तरफ गए, डी से मान लीजिए फिर से ए की तरफ आ गए, A B C, A A B C D. अब इसमें जो अंदर वाला एंगल बनता है चाहे बाहर वाला बनता है, इसको हम लोग इंक्लूडेड एंगल कहते हैं। इंक्लूडेड एंगल, इंक्लूडेड एंगल आपका इंटरनल और एक्सटर्नल होता है। तो किन्हीं भी दो लाइन के बीच का जो कोण होता है इसको हम लोग कहते हैं इंक्लूडेड एंगल। अंदर बन रहा है तो इंटरनल, बाहर बनेगा तो एक्सटर्नल, ये सबको पता है। तो इस इंक्लूडेड एंगल के द्वारा ट्रावर्सिंग कैसे करते हैं तो ये समझेंगे। दूसरा क्या है, मेरी बात सुनते चलना सब बच्चे। एक तो मैंने आपको ये बता दिया इंक्लूडेड एंगल क्या है, ये लाइन है, एक लाइन ये है ए बी सी मान लीजिए, तो ए बी, ये ए बी सी लाइन है, इसमें ये जो एंगल है ये तो आपका इंक्लूडेड एंगल हो गया, इंक्लूडेड एंगल अंदर वाला भी हो सकता है बाहर वाला भी। अब दूसरा है आपका डिफ्लेक्शन एंगल। डिफ्लेक्शन एंगल क्या होता है? डिफ्लेक्शन एंगल ये होता है, आपने कोई लाइन खींच ली, पहले सपोज ए बी, आपने यहाँ पर ए बी लाइन खींच ली ए बी, अब आप ए बी के बाद बी से फिर आपने सी लाइन खींची सी, इस बी से क्या खींचा आपने, सी लाइन खींची। तो इसमें भी अगर मैं आपसे ये पूछूं इंक्लूडेड एंगल कौन सा, तो ये तो हो गया आपका इंक्लूडेड। ये कौन सा हो गया बेटा, मैं आई लिख दे रहा हूं, आई फॉर इंक्लूडेड एंगल, ये वाला। अब इसी में आपने जो पहली लाइन थी, ये दो लाइन हो गई ना, दो लाइन हो गई, तो जो पहले वाली लाइन होती है इसको हम बैक साइड, मतलब बैक साइड कहते हैं, आगे वाली लाइन को हम फोर साइड कहते हैं, ठीक है।
अब आपने यहाँ पर पहली जो लाइन है आपकी पीछे वाली लाइन, जो पश्च वाली लाइन है ये, इसको थोड़ा आगे बढ़ाइए ऐसे डैश करके, यूँ आगे बढ़ाया तो यहाँ पर दूसरा ये जो एंगल बनता है ये वाला, पहली वाली रेखा आगे बढ़ करके दूसरी रेखा के साथ जो एंगल बनाती है इसको हम डिफ्लेक्शन एंगल कहते हैं, जिसको मैं डी लिख दे रहा हूँ, डी, डी फॉर डिफ्लेक्शन। तो ये डिफ्लेक्शन एंगल होता है, ये इंक्लूडेड एंगल होता है। ये बात सभी बच्चों को समझ आई ना? तो इन दोनों के द्वारा हम ट्रावर्सिंग करेंगे, ध्यान से समझते चलिए सब बच्चे, ठीक है। तो इतना समझ आ गया ना, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन ऑफ एंगल के दो मेथड, इंक्लूडेड एंगल और डिफ्लेक्शन एंगल मेथड। एक एक करके दोनों को समझ लेते हैं। पहले इंक्लूडेड एंगल की बात करते हैं, मतलब जो अंदर कोण बन रहा है ना, इस अंदर वाले कोण की सहायता से पूरा ट्रावर्स कैसे बनाएँगे ये हम थोड़ा सीख लेते हैं। हटा दें ये, ये तो दोनों चीज समझ गए, बहुत अच्छे। अब देखिए traversing by method of included angle, included angle, ठीक है। अब यहाँ बात क्या हो रही है, इस विधि का प्रयोग हम केवल क्लोज ट्रावर्स के लिए करते हैं। पहली चीज एक पॉइंट याद रखना, इस विधि का यूज हम क्लोज ट्रावर्स के लिए करते हैं। क्लोज ट्रावर्स में या तो जो बच्चा कह रहा है ना ट्रावर्स ओपन हो रहा है क्लोज हो जाएगा, भी ध्यान दीजिए सामने। इस विधि का प्रयोग क्लोज ट्रावर्स के लिए किया जाता है। क्लोज ट्रावर्स में या तो आपका इंक्लूडेड एंगल बनेगा जो इंटरनल वाला होता है, या आपका बाहर वाला एंगल बनेगा एक्सटर्नल एंगल जिसे कहते हैं। इंक्लूडेड की जगह आप इंटरनल भी कह सकते हैं, या तो इंटरनल बनेगा एंगल या एक्सटर्नल। इन एंगल को मेजर करते हैं इस मेथड में, क्लोज ट्रावर्स में या तो आप इंक्लूडेड एंगल को मेजर करेंगे या एक्सटर्नल वाले को, बाहर वाले को, ठीक है। यदि ट्रावर्स आपका क्लॉकवाइज है तब तो आप एक्सटर्नल एंगल मेजर करेंगे, बाहर वाला। मतलब कहने का क्या है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी, ये पॉइंट सी, ये पॉइंट डी। आपने ये चार पॉइंट लिए, कोई भी आपने कोई भी चार पॉइंट लिए। अब आपने सर्वे वर्क ए से बी की तरफ गए, बी से सी की तरफ, सी से डी की तरफ और डी से फिर आप आ गए ए की तरफ। तो ये कैसे चल रहे हैं आप, ये घड़ी की सुई की दिशा में चल रहे हैं ना, ऐसे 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 ऐसे, मतलब आप क्लॉकवाइज आ रहे हैं। समझ पा रहे हैं मेरी बात को सब बच्चे? ये बेटा क्लॉकवाइज ही तो चल रहे हैं आप, ए बी सी डी इस तरह। जब क्लॉकवाइज चलते हैं तो इस केस में तो आप एक्सटर्नल एंगल को लेते हैं, बाहर वाले एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये एंगल, ये एंगल कहलाते, ये भी इंक्लूडेड एंगल ही हैं, ठीक है। लेकिन इसमें बाहर वाले एंगल लिए जाते हैं क्लॉकवाइज के केस में, इसी मेथड में। और अगर आप एंटी क्लॉकवाइज चलते, that means anti clockwise का मतलब क्या है, आप यहाँ पर पहले ए पर आए, फिर आप बी पर आए, इधर सी पर आए, फिर डी पर आए। दिख रहा है ये चार पॉइंट है, सबको विजिबल हो पा रहे हैं, ऊपर लिख दें ये A point, B point, C point, D point. आप पहले ए से बी की तरफ आए, बी से सी की तरफ, सी से डी की तरफ, डी से फिर ए की तरफ। तो इस बार आप कैसे चल रहे हैं, इस तरह से। तो ये कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। तो इसमें अंदर वाले एंगल को मेजर करते हैं। ये दो बात सभी को समझ आई, इंक्लूडेड एंगल के मेथड की थ्योरी सबको समझ आ रही है, क्या बोल रहे हैं हम, ठीक है।
समझ पा रहे हैं? तो इस विधि में आप क्लोज ट्रावर्स के लिए यूज करेंगे। पहली चीज, क्लोज ट्रावर्स में हम दो तरह के एंगल मेजर करते हैं, एक्सटर्नल या फिर इंटरनल। इसको इंटरनल लिख लेना, इंटरनल एंगल या एक्सटर्नल मेजर करते हैं। अगर ट्रावर्स जो आपका क्लॉकवाइज है, घड़ी की सुई की दिशा में घूम रहा है एबीसीडी, तो इसमें बाहर वाले एंगल लेंगे आप, एक्सटर्नल एंगल मेजर करेंगे। जबकि अगर एंटी क्लॉकवाइज है ट्रावर्स, तो इसके लिए इंटरनल एंगल मापे जाते हैं। यहां तक क्लियर है तो मैं आगे बढ़ लेता हूं, ठीक है। जो बच्चा कह रहा है ना पी वाई क्यू क्यों नहीं बताया बेटा, पी वाई क्यू ट्रावर्स से पूछे ही नहीं गए कभी, थियोडोलाइट से पूछा है सिर्फ, इसलिए बच्चे कह रहे नहीं सर पढ़ाइए, आपने पढ़ाया नहीं तो मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि ये नया ही टॉपिक ऐड हुआ आपके इसमें। वैसे तो चैप्टर पूरा अपने आप में ही है, लेकिन थियोडोलाइट में कुछ टॉपिक इसके इंक्लूड करे हैं नए सिलेबस में, तो हो सकता है पूछ ले एग्जाम में, इसलिए इसको एक बार देख के जाइए, एक क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। बहुत दिन से बच्चे परेशान कर रहे थे इसको लेकर, मैं समझा दे रहा हूँ। यहाँ तक समझ गए सभी बच्चे इंक्लूडेड एंगल के बारे में क्या क्या है ये समझ गए। अब इसको बनाएंगे कैसे, थोड़ा इस पर ध्यान दीजिए। ये वाला, ये तो मैंने आपको इसका बता दिया था इंट्रोडक्शन इंक्लूडेड एंगल मेथड का। अब थोड़ा सा ये देख लेते हैं आप कि प्रोसीजर क्या है इसको बनाने का प्रोसीजर। दस मिनट देख लीजिए यार, पेपर में आएगा नहीं आएगा, फालतू बकवास कर रहे हैं, पहले देख लीजिए थोड़ा सा, पढ़ना है पढ़ी नहीं चले जाइए, हर बार कमेंट कर रहे हैं, बोल रहे हैं आपसे कि आप यहाँ ध्यान दीजिए, दस मिनट एक्स्ट्रा दे देंगे तो क्या बिगड़ जाएगा। मैं जल्दी से खत्म करता हूँ, जितने कमेंट करते रहेंगे ध्यान जाएगा बार बार उधर। अब देखिए दूसरा एंटी क्लॉकवाइज ट्रावर्स का प्रोसीजर क्या है बनाने का, एक समझा देना दोनों में से, या तो क्लॉकवाइज वाला या एंटी क्लॉकवाइज वाला, कोई सा एक। तो मैं एंटी क्लॉकवाइज वाला समझा देता हूँ। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब क्या है, आपने पॉइंट ए से सर्वे वर्क शुरू किया, ए से ए से शुरू किया, फिर बी आप इधर लेंगे, क्योंकि ऐसे ही तो होता है एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की सुई की उल्टी दिशा, ये ये एंटी क्लॉकवाइज ही तो है, ये एंटी क्लॉकवाइज ये। तो हम पहले एंटी क्लॉकवाइज ट्रावर्स बनाने का प्रोसीजर समझ लेते हैं by included angle, included angle के द्वारा। तो इसमें पॉइंट सुनेंगे ध्यान से। सबसे पहला पॉइंट क्या है, चूंकि ट्रावर्स आपका एंटी क्लॉकवाइज है, इसलिए सबसे पहले आप थियोडोलाइट को सबसे पहले पॉइंट ए पर स्थापित करेंगे यहाँ पर, क्योंकि थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग कर रहे हैं ना, इस पॉइंट ए पर आप अपने थियोडोलाइट को स्थापित कर लेंगे। यहाँ कर लिया स्थापित। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको ए बी लाइन की बियरिंग लेनी है। ध्यान देंगे सामने, ए से बी की तरफ जो आपकी लाइन जा रही है इसकी बियरिंग लेंगे। बियरिंग का मतलब नॉर्थ डायरेक्शन आपकी ये है, नॉर्थ डायरेक्शन। नॉर्थ डायरेक्शन से अपने थियोडोलाइट को क्लॉकवाइज घुमाएंगे बी पॉइंट की तरफ, ऐसे बाइसेक्ट करेंगे बी पॉइंट की तरफ। ये बात सबको समझ आ रही है? तो आपका ये बियरिंग निकल आई पॉइंट बी की, ठीक है। क्या करेंगे आप, सबसे पहले आप ए बी लाइन जो है इसकी बियरिंग याद कर लेंगे। आपने बियरिंग याद कर ली ए बी लाइन की नॉर्थ से बी की तरफ, ठीक है, बहुत अच्छे। दूसरा पॉइंट सुनेंगे, अब इसमें आप एक एंगल मेजर करेंगे, पीछे की लाइन जो थी पीछे वाली लाइन, इसके साथ आगे वाली लाइन का एंगल निकालेंगे, इस एच ए बी ये वाला एंगल निकालेंगे, ये वाला एंगल ये। तो इसको आप डायरेक्ट बाई फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, इस बियरिंग में से, ये जो बियरिंग है टोटल आपकी ओवरऑल जितनी भी है, ये नॉर्थ से एंगल अगर ये लाइन पूरी हॉरिजॉन्टल होती तो अच्छी बात है, फिर तो 90 में से घटा के निकाल देते आराम से। लेकिन फिर भी आप इसको कैसे निकालेंगे, आप कोण मेजर कर लेंगे एच ए बी को, ठीक है। इसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा आपको, एच जो है पॉइंट एच, पहले आपको इस पे एक बैक साइड लेनी होगी, इधर बैक साइड लेंगे, फिर यहाँ से क्लॉकवाइज घुमा देंगे थियोडोलाइट को बी की तरफ, वही तरीका रहेगा। तो पहले एंगल हम निकालेंगे कौन सा, एच ए बी, इसको मेजर करेंगे क्योंकि हमें ये एंगल चाहिए। तो इसके लिए पिछला जो आपकी लाइन है ये ए एच जो थी, इस पे एच पॉइंट पर बैक साइड लेंगे, पहले पहले यहाँ पर रीडिंग लेंगे, यहाँ पर बैक साइड, यहाँ ले ली बैक साइड। बैक साइड लेने के बाद अपने थियोडोलाइट को क्लॉकवाइज घुमाएंगे इधर, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की सुई की दिशा में बी की तरफ, ठीक है। अब टेलीस्कोप जो है, दूरबीन जो है आपकी, इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाकर बी पॉइंट पर फोर साइड ले लेंगे, इस पॉइंट बी पर फोर साइड। तो जब बी पॉइंट पर फोर साइड ली तो आपको ये वाला एंगल मिल गया, ये एंगल आ गया। अब यही प्रोसेस आगे तक करना है आपको, सेम प्रोसेस। अब क्या करेंगे इसके बाद, सुनिए ध्यान से, अगर आपको एक समझ आ गया तो आगे समझना बहुत आसान है। अब क्या करेंगे, यहाँ का काम कर लिया, पहले इंस्ट्रूमेंट को ए पे रखा, ए से नॉर्थ डायरेक्शन आपने ले ली, नॉर्थ से ए बी की बियरिंग ले ली, बियरिंग ये वाली बियरिंग लेने के बाद फिर आप एच पॉइंट पर बैक साइड लेंगे, एच से थियोडोलाइट को फिर टेलीस्कोप को क्लॉकवाइज घुमा के ए बी की आप फोर साइड ले लेंगे। आपको ये एंगल मिल गया, ये वाला इंक्लूडेड एंगल मिल गया इंटरनल वाला, क्योंकि हम एंटी क्लॉकवाइज में इंटरनल निकालते हैं। अब आ जाइए अपने इंस्ट्रूमेंट को बी पर ले आइए, बी पर जब बी पर लाएंगे इंस्ट्रूमेंट को आप, तो अब अब क्या करेंगे, अब आप बी पॉइंट से सबसे पहले जो ए बी लाइन है इसकी बैक साइड लेंगे, इधर को ए बी की बैक साइड ले ली। बैक साइड लेने के बाद अपने दूरबीन को आप घुमाएंगे ऐसे ऊपर की तरफ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यहाँ दूरबीन ऐसे घुमा दीजिए, किधर, सी पॉइंट की तरफ, सी पे घुमाएंगे, सी पे लेंगे फोर साइड, ए बी की तो बैक साइड लेंगे और बी सी की फोर साइड, आपको यहाँ पर एंगल मिल जाएगा। ये एंगल मिल गया पॉइंट बी का। सेम यही काम अब आगे बढ़ाते जाएंगे। फिर क्या करेंगे, सी पॉइंट पर रखेंगे थियोडोलाइट को, सी से पहले इस बी सी लाइन जो थी बी सी, इस लाइन की लेंगे बैक साइड, इसकी बैक साइड लेंगे, ठीक है। इसके बाद बैक साइड दूरबीन का मुंह इस साइड को है, अब दूरबीन को फिर से ऐसे घुमा देंगे क्लॉकवाइज, घुमा के पॉइंट डी को टारगेट करेंगे, फिर आपको ये एंगल मिल जाएगा। ये काम हम लास्ट तक करते जाएंगे, लास्ट तक, कहां तक, जब तक कि हमारा ट्रावर्स बंद ना हो जाए। ये चीज समझ आ रही है सभी को? ये चीज सभी को समझ आ रही है भाई? ठीक है, चलिए तो ये चीज क्लियर होगी दोनों पॉइंट सबको। एंटी क्लॉकवाइज का प्रोसीजर, पहला प्रोसीजर क्या है, एंटी क्लॉकवाइज ट्रावर्स बनाते समय इंक्लूडेड एंगल मेथड में सबसे पहले स्टार्टिंग पॉइंट ए पे थियोडोलाइट रखते हैं, ये लिखना है थ्योरी में, ए पर रखते हैं, यहाँ से नॉर्थ डायरेक्शन को हम मेजर करके, मतलब नॉर्थ डायरेक्शन से, और इधर ए बी की तरफ एक बियरिंग ले लेंगे। बियरिंग लेने के बाद जो हमारी पहला इससे पीछे वाली लाइन है ये वाली, इस पर हम बैक साइड लेंगे, एच पॉइंट पर बैक साइड, फिर क्लॉकवाइज घुमा करके ए बी की फोर साइड लेंगे, पहला एंगल मिल गया। इंस्ट्रूमेंट को उठा के बी पर रखेंगे, ये प्रोसेस करते रहते हैं। दो पॉइंट ये हो गए थे, आगे वही चीज लिखी है, पढ़ लीजिए।
तीसरा पॉइंट है, इसी प्रकार हम उपकरण को क्रमागत रूप से अगले स्टेशन पर स्थापित करके उपरोक्त की भांति सभी आंतरिक कोण ज्ञात कर लेंगे। कोण मापी की दिशा में रेखाओं की लंबाई जो है हम टेप की सहायता से मेजर कर लेते हैं। खत्म मेथड, एक मेथड खत्म हो गया आपका। बैक साइड कितनी बार लेना है, जितने एंगल निकालने उतनी बार लेना है। अगर आपने यहाँ पर एंगल ए निकालना है, एंगल ए, तो ए के लिए पहले आप क्या करेंगे, एच ए की बैक साइड, एच ए की बैक साइड और ए बी की फोर साइड लेंगे। फोर साइड पहले बैक साइड लेते हैं, फिर क्लॉकवाइज घुमाते हैं अपने दूरबीन को और ये ए बी की फोर साइड आ जाती है, एंगल मिल गया। दूसरी बार में क्या करेंगे, इंस्ट्रूमेंट को रखेंगे बी पॉइंट पर उठा के यहाँ। जब बी पर रखेंगे तो पहले आप बैक साइड लेंगे इसकी, इस वाली लाइन की ए बी की, इसकी बैक साइड आ जाएगी। फिर इसको क्लॉकवाइज घुमा करके इसकी ले लेंगे फोर साइड, ये एंगल मिल गया। फिर तीसरे वाले सी पर रखेंगे उपकरण को उठा के, तो ये काम आगे तक बढ़ाते जाते हैं। दो पॉइंट लिख देने बस आपको शुरू के थ्योरी के, अगले पॉइंट में सिर्फ यही लिखना है कि आगे इसी प्रोसेस को दोहराते हुए सभी आंतरिक कोण को ज्ञात कर लेते हैं और जो बीच में लाइनें खींची हैं आपकी, इन लाइनों की दूरी हम लोग टेप से नाप लेंगे। ये दूरी कितनी है, ये टेप से नाप लेते हैं, ये दूरी, ये दूरी, ये ये सब टेप से मेजर कर लेते हैं। ये सब एंगल जो निकालते हैं फोर साइड बैक साइड लेकर के एंगल निकालते जाते हैं। मेथड खत्म हो गया, ठीक है। तो आपका बाई डायरेक्ट ये समझ गए सभी को। आगे चलिए प्लॉटिंग भी समझाएंगे, बिल्कुल परेशान ना हो, समझ गए इसको। दूसरा मेथड था आपका deflection angle method, deflection angle method है दूसरा, ठीक है, समझ गए ना। इंक्लूडेड एंगल मेथड समझ गए। एंटी क्लॉकवाइज वाला दिखा देना बस पेपर में, क्लॉकवाइज दिखाने की जरूरत नहीं, कोई सा एक। चलिए अगला देखिए, इसके बाद अगला है आपका ट्रावर्सिंग बाई डिफ्लेक्शन एंगल। ये भी बहुत सिंपल सा मेथड है। ये जो होता है डिफ्लेक्शन वाला, ये ओपन ट्रावर्स के लिए सुटेबल होता है, ठीक है। तो दोनों में हम अंतर बता पाएंगे। Included angle method close traverse के लिए होता है, और सॉरी हाँ, और ये deflection angle method open traverse के लिए होता है, ठीक है। आगे देखिए अब इसके बाद इसका प्रोसीजर क्या है। इसमें भी आपको अब इस बार आपको डिफ्लेक्शन एंगल निकालना है। क्या होता है डिफ्लेक्शन एंगल, ये ए बी लाइन है, ये बी सी लाइन है, तो ए बी लाइन आगे बढ़ करके इस बी सी लाइन के साथ जो एंगल बनाती है उसको हम डिफ्लेक्शन एंगल कहते हैं। अब आप ये डायग्राम्स को माइंड में रखना सिर्फ। सबसे पहले यहाँ भी पॉइंट ए पर आप रखेंगे अपने थियोडोलाइट को, ठीक है। तो सबसे पहले उपकरण को हम स्टेशन ए पर स्थापित कर लेते हैं। इसके बाद नॉर्थ डायरेक्शन ये है आपके पास, नॉर्थ डायरेक्शन को पहले बाइसेक्ट करेंगे, वहां से फिर उपकरण की दूरबीन को घुमाएंगे क्लॉकवाइज और ए बी की आप बियरिंग निकाल लेंगे, ए बी की बियरिंग, ये काम खत्म, ठीक है। ए बी रेखा की बियरिंग आपने निकाल ली, क्लियर हो गया सभी को। अब ए बी की बियरिंग निकालने के बाद क्या करेंगे, अब इंस्ट्रूमेंट को यहाँ से उठाएंगे और इंस्ट्रूमेंट को ले आएंगे इस पॉइंट बी पर, यहाँ पर ले आएंगे, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, उपकरण को पॉइंट बी पर स्थानांतरित करते हैं और इसकी लेबलिंग कर लेते हैं, ठीक।
लेबलिंग कर लेते हैं। अब इन स्टेप को दिखाना चाहे दिखा सकते हैं कि लेबलिंग कैसे करते हैं, आपको सबको पता है कि आप वर्नियर स्केल और मेन स्केल के जीरो जीरो को आमने सामने लाते हैं, जिसके लिए ऊपर वाला जो क्लैंप स्क्रू होता है उसको लूज कर देते हैं और ऊपरी जो आपकी प्लेट होती है उसको घुमा करके वर्नियर के जीरो को मेन स्केल मेन स्केल के जीरो पर ले आते हैं। ये थियोडोलाइट वाला ही कॉन्सेप्ट है पूरा। वर्नियर ए के शून्यांक को हॉरिजॉन्टल सर्कल के शून्यांक पर लाकर ऊपर वाले जो क्लैंप होता है इसको कस देंगे, फिर आपका जो स्लो मोशन स्क्रू है इसकी सहायता से स्टेशन ए को हम एग्जैक्टली बाइसेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, मतलब आप सीधे कह देंगे वर्नियर ए को मेन स्केल के जीरो जीरो पर सेट कर लेंगे। और ना भी लिखना चाहे इसको मत लिखना, आप डायरेक्ट प्रोसेस समझा देना। ए बी की बियरिंग लेने के बाद बी पे सेट कर लिया, बी पे सेट करने के बाद क्या करेंगे आप, अब आप फोर साइड लेंगे सी की तरफ, इधर सी की तरफ फोर साइड लेंगे सी की तरफ, तो वही लिखा होगा आगे। ऊपरी क्लैंप को ढीला करके अपर स्लो मोशन स्क्रू की सहायता से स्टेशन सी पर फोर साइड लेंगे। सी पर आपने फोर साइड ली। अब जो आपके दोनों वर्नियर पर रीडिंग आपको देखने को मिलती है, दोनों वर्नियर के पाठ्यांक का जो मीन होता है माध्यमान, वही डिफ्लेक्शन एंगल मिलता है, ये वाला, ये डिफ्लेक्शन एंगल, ठीक है, इसका मान आपको मिल जाता है। इसी प्रकार से आप इंस्ट्रूमेंट को आगे बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। सी के बाद आप आगे डी की तरफ ले जाएंगे, सी पर इंस्ट्रूमेंट रखेंगे, सी पर रख करके इंस्ट्रूमेंट इसके जीरो जीरो को सेट करके फिर आप सी डी की फॉर बियरिंग, मतलब सी डी के लिए आप बियरिंग ले लेंगे, तो ये एंगल आपका दूसरा डिफ्लेक्शन एंगल मिल जाएगा। तो ये सभी डिफ्लेक्शन एंगल आपको इसी प्रकार से मिलते जाते हैं आगे तक, ठीक। चलिए खत्म ये भी आपका प्रोसीजर। अब आ जाइए आप प्लॉटिंग पर। प्लॉटिंग इंपॉर्टेंट है, मेथड में आप कुछ ना कुछ जरूर लिख पाएंगे, ठीक है। चलिए समझ गए, सभी पॉइंट के एंगल इसी प्रकार लेते हैं। अगर पूछ ले तो आप लिख दीजिएगा, मैं सीधे इस पर आता हूँ प्लॉटिंग, ठीक है। प्लॉटिंग से पूछ सकता है, कभी कभार पूछ लेता है एक क्वेश्चन। प्लॉटिंग कैसे करते हैं आप अपने ट्रावर्सिंग की। प्लॉटिंग का क्षेत्रीय कार्य, सॉरी ट्रावर्स का क्षेत्रीय कार्य समाप्त करने के बाद हम चक्रम की क्या करते हैं, प्लॉटिंग करते हैं। प्लॉटिंग किए जाने से पहले आप ट्रावर्स की लीनियर मेजरमेंट और एंगुलर मेजरमेंट को चेक कर लेते हैं, ठीक है। रेखा की लंबाई की जांच जो करते हैं हम, इनकी उल्टी दिशा में मेजरमेंट करके करते हैं। मतलब क्या है, मतलब ये है, पहले आपने ए पॉइंट था, ये ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ आपने मेजरमेंट किया, बी से सी की तरफ मेजरमेंट किया, सी से डी की तरफ मेजरमेंट किया, ये मेजरमेंट आपने कर लिया। अब हमें अगर ये पता करना है हमारी जो लीनियर मेजरमेंट है ये सही है या गलत, तो आप उल्टी साइड से मेजरमेंट शुरू कर दो। जैसे आपने ए बी सी डी नाप लिया, फिर आप डी से सी की तरफ नापो, तो जितनी सी से डी की तरफ दूरी आ रही थी उतनी ही डी से सी की तरफ आनी चाहिए, तो हमारा लीनियर मेजरमेंट सही है। ऐसे ही बी से सी की तरफ जो दूरी नापी थी, सी से बी की तरफ नापना उल्टी दिशा में, मेजरमेंट अगर आपका दोनों बराबर आते हैं तो कह देंगे लीनियर मेजरमेंट सही है। ऐसे ही आप ए से बी की तरफ नापी तो बी से ए की तरफ भी नाप लीजिए। तो उल्टी दिशा में दूरियों को नाप करके हम ये पता कर लेते हैं कि हमारी जो लीनियर मेजरमेंट है वो सही है या नहीं, ठीक। एंगुलर मेजरमेंट कैसे चेक करते हैं, तो एंगुलर मेजरमेंट के लिए आपको फॉर्मूला याद रखना है।
जैसे फॉर्मूला से मतलब क्या, जैसे हमारा ये ट्रावर्स है कोई भी, ये एक ट्रावर्स है ए बी सी डी, ये ट्रावर्स है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इसके इंक्लूडेड एंगल आपके पास ये है, ये वाले, तो चारों इंक्लूडेड एंगल का सम आपको पता है 360 डिग्री होता है। अगर ये चार भुजा वाला है तो पांच का होगा तो पांच का देख लीजिए कितना आता है। तो उसके लिए फॉर्मूला याद रखना है, ये अंदर वाले कोण है ना ये वाले, सभी आंतरिक कोणों का योगफल जो होता है वो two n minus four into ninety degree होता है। कितना होता है, two n minus four into ninety degree. इस वाले फॉर्मूले से आप निकाल सकते हैं इजीली, इस फॉर्मूले से इन सभी अंदर वाले कोणों का योगफल। अब इन सभी अंदर वाले कोणों का जो योगफल आएगा वो आपका बराबर आना चाहिए 360 डिग्री के। अगर बराबर आता है तो कह देंगे हमारा एंगुलर मेजरमेंट भी सही है। और अगर हम बाहर वाले कोणों को देख रहे हैं, बाहर वाले कोण हमने निकाले हैं ये वाले, तो बाहर वाले कोणों के केस में ये फॉर्मूला माइनस की जगह सिर्फ प्लस हो जाता है, ठीक है। बाहरी कोणों का योगफल में माइनस की जगह सिर्फ प्लस आ जाता है। तो ये आपका चेक करने के लिए हो गया। तो जब आप प्लॉटिंग करते हैं, ध्यान दीजिएगा, जब आप प्लॉटिंग करते हैं तो प्लॉटिंग में क्या करेंगे आप लोग, प्लॉटिंग के केस में सबसे पहले आप क्या करेंगे, ट्रावर्स का जो क्षेत्र वाला जितना काम था उसको समाप्त करने के बाद करेंगे प्लॉटिंग। प्लॉटिंग भी करने से पहले आप अपने ट्रावर्स के लीनियर मेजरमेंट और एंगुलर मेजरमेंट को चेक कर लेंगे सही है या नहीं। तो लीनियर मेजरमेंट को चेक करने के लिए तो हम सभी लाइनों की जो दूरी है उनको उल्टी दिशा में नाप लेंगे। ए बी सी डी की तरफ आपने पहले नापा, फिर डी से ए की तरफ उल्टा नाप लीजिए, दूरी बराबर आती है तो लीनियर मेजरमेंट सही है। एंगुलर मेजरमेंट के लिए फॉर्मूला याद रखेंगे, अगर अंदर वाले कोण आपने मेजर कर रखे हैं तो अंदर वाले सभी कोणों का योगफल जो है आपका वो two n minus four into right angle के बराबर आता है। एन यहाँ पर भुजाओं की संख्या होती है, किसी ट्रावर्स में कितनी भुजाएं बन रही हैं। अगर बाहर वाले आपने कोण माप रखे हैं सभी, तो बाहर वाले के केस में ये टू एन प्लस फोर हो जाता है, ये क्लियर रहेगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, अगर आपने डिफ्लेक्शन एंगल लिए हैं तो सभी डिफ्लेक्शन एंगल जो होंगे ना आपके, उनका सम 360 डिग्री आएगा। अंतिम रेखा की फोर साइड और जो प्रारंभिक स्टेशन पर इसी रेखा की बैक साइड है, तो आपको पता है फोर साइड और बैक साइड का जो डिफरेंस होता है वो हमेशा 180 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। तो इन सब चीजों से हम पता कर लेते हैं प्लॉटिंग में, ये याद रखेंगे कुछ पॉइंट, यही पॉइंट थे इसके कुछ प्लॉटिंग और ट्रावर्स के। अब इसके मेथड है, प्लॉटिंग करने के तरीके हैं। प्लॉटिंग का तो इंट्रोडक्शन था। एन बेटा नंबर ऑफ एंगल नहीं, नंबर ऑफ साइड होता है, कितनी भुजाएं हैं, ठीक है, समझ पा रहे हैं कितनी भुजाएं हैं, भुजाओं की संख्या होती है नंबर ऑफ साइड। इधर आ जाइए प्लॉटिंग। प्लॉटिंग जो होती है आपकी वो दो तरीके से की जाती है। एक तो करते हैं आप एंगल एंड डिस्टेंस मेथड, दूसरा होता है कोऑर्डिनेट मेथड। ये दो मेथड है प्लॉटिंग के। जो एंगल और डिस्टेंस मेथड होता है आपका, इसके अंदर तीन आते हैं। एक आता है प्रोटेक्टर मेथड, जो चांदा विधि होती है, प्रोटेक्टर जानते हैं आप सब, चांदा जो होता है आपका। दूसरा कॉर्ड मेथड, जीवा विधि, और तीसरा टेंजेंट मेथड यानी स्पर्शज्या विधि। ठीक है, तो ये तीन है, प्रोटेक्टर मेथड, कोड मेथड और टेंजेंट मेथड। मतलब इन तीनों के द्वारा हमें यहाँ पर कोण और दूरी निकालनी है प्लॉटिंग में। तीन हो गए प्लॉट इसके एंगल और डिस्टेंस मेथड के अंदर। कोऑर्डिनेट मेथड अकेला होता है। अब तीनों के बारे में, पहले इन तीनों के बारे में ध्यान से समझेंगे थोड़ा थोड़ा, फिर आप कोऑर्डिनेट मेथड को समझेंगे, खत्म हो गया ट्रावर्स वाला पार्ट, फिर आपका सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल बचेगा, फिर सिर्फ न्यूमेरिकल बचेगा। वॉइस नहीं आ रही? वॉइस तो आ रही है मेरे एंड से, ठीक है। चलिए अब सबसे पहले प्रोटेक्टर मेथड देखेंगे। तो प्रोटेक्टर मेथड में क्या होता है, सबसे पहले आप करेंगे सर्वे क्षेत्र से प्रेक्षण लेने के उपरांत आप प्लॉटिंग करने के लिए ड्राइंग शीट पर पॉइंट निर्धारित कर लेंगे। प्रोटेक्टर की सहायता से कोण बनाए जाते हैं। आप सबको पता है, चांदा सबने देखा है ना, ये होता है प्रोटेक्टर, सबको पता होगा ये चीज तो देखा होगा सभी ने, चांदा जो होता है, ठीक है। इसकी सहायता से क्या करते हैं हम, कोण बनाए जाते हैं एंड साथ ही निर्धारित रेखाओं से मापी गई दूरी अपनाए गए पैमाने के अनुरूप काट ली जाती है। इस प्रकार बिंदु की स्थिति निर्धारित हो जाती है। तो प्रोटेक्टर मेथड में क्या करेंगे, प्रोटेक्टर की सहायता से एंगल मेजर कर लेंगे और जो आपने लाइनें खींची हैं उन सब लाइनों की दूरियाँ आप पैमाने से नाप लेंगे। ठीक है, चलिए इसमें क्या करते हैं, चूंकि प्रोटेक्टर जो होता है आपका साधारण वाला प्रोटेक्टर, इसमें ग्रेजुएशंस की परिशुद्धता 10 मिनट तक होती है, मतलब ये 10 मिनट तक के एंगल को मेजर कर सकता है। लेकिन अगर वहीं हम थियोडोलाइट से एंगल मेजर करें तो थियोडोलाइट से हम 20 सेकंड तक के एंगल को मेजर कर सकते हैं। ये 10 मिनट है, एक डैश लगा है मतलब मिनट है। तो प्रोटेक्टर की ग्रेजुएशन जो होती है ना, उसकी लिस्ट काउंट होता है 10 मिनट, 10 मिनट तक के कोण को नाप देगा प्रोटेक्टर। लेकिन थियोडोलाइट से हम 20 सेकंड तक के एंगल को मेजर कर सकते हैं। तो 20 सेकंड परिशुद्धता के कोण इस साधारण प्रोटेक्टर से नहीं लगाए जा सकते। अतः प्रोटेक्टर मेथड थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग, माला रेखा मतलब ट्रावर्सिंग के आलेखन के लिए उपयुक्त नहीं है। प्रोटेक्टर मेथड जो है बहुत ज्यादा उपयोगी नहीं है, क्योंकि चांदे से हम बहुत ज्यादा छोटे एंगल मेजर नहीं कर सकते, 10 मिनट से छोटे एंगल मेजर कर ही नहीं सकते, जबकि थियोडोलाइट से हम 20 सेकंड तक के एंगल मेजर कर सकते हैं। तो थियोडोलाइट मेथड में आपका, थियोडोलाइट मेथड जो होता है उसमें आपका बेटा ये प्रोटेक्टर मेथड ज्यादा उपयुक्त नहीं होता है। समझ पा रहे हैं ना, बहुत अच्छे। चलिए आगे बढ़े तो प्रोटेक्टर मेथड के बारे में लिख देंगे, पूछ ले आपसे तो, यानी आपसे अगर प्लॉटिंग के मेथड पूछे तो प्रोटेक्टर, कॉर्ड और टेंजेंट तीन मेथड है। कॉर्ड मेथड में आप बता देंगे कि चांदे के द्वारा हम, प्रोटेक्टर के द्वारा हम कॉर्ड मेजर करते हैं और जो लाइन है उनको पैमाने से दूरियों को नाप लेंगे। लेकिन प्रोटेक्टर मेथड से हम, मतलब प्रोटेक्टर के द्वारा हम 10 मिनट तक के ही एंगल मेजर कर पाते हैं, जबकि थियोडोलाइट से हम 20 सेकंड तक के एंगल मेजर कर सकते हैं। इसीलिए थियोडोलाइट ट्रावर्सिंग में प्रोटेक्टर जो होता है वो ज्यादा उपयुक्त नहीं होता है, क्योंकि इससे 10 मिनट से छोटे एंगल मेजर नहीं किए जा सकते। प्रोटेक्टर में सिर्फ इतना याद रखना, बेसिक सा इंट्रोडक्शन, ठीक है।
चलिए दूसरे पर आ जाते हैं कोड मेथड। कोड मेथड पर आते हैं। कोड मेथड, कोड मतलब होता है जीवा, जीवा विधि। ये एक ज्यामितीय विधि है। इस विधि द्वारा किसी भी बिंदु का कोण, कोण हम निम्न प्रकार निकालते हैं। कोण देखिए इससे कैसे निकालेंगे, कोड द्वारा। तो मान लो आपने मान लिया कोई रेखा ए बी है, कोई भी लाइन आपने मान ली आपकी ए बी लाइन है, कोई भी लाइन ए बी है, ठीक है। अब इस रेखा के प्रारंभिक पॉइंट ए जो है, ए वाला पॉइंट, इस पर आप थीटा कोण, जो थीटा कोण है ना ये, इस पर एक लाइन ए डी आपने खींच दी, आपने किसी एंगल पे एक लाइन खींच दी ए डी, ये वाली लाइन ए डी खींच दी आपने, ठीक। अब पॉइंट ए को केंद्र माना आपने, यहाँ पे पॉइंट जो है ए, ये वाला, इसको केंद्र मान करके, पॉइंट ए को केंद्र मानकर कोई उचित दूरी पर आप आर लेकर एक चाप लगा दो। कितनी भी दूरी पर आप यहाँ पर चाप लगा दीजिए, अंदाजे से यहाँ कुछ उचित दूरी लीजिए, यहाँ पर आप आर लगाएंगे, आर ऐसे चाप लगा दिया आर दूरी पर, मतलब एक चाप लगा दिया ये, ठीक है। अब क्या करेंगे, माना ये जो चाप है ये रेखा ए बी को तो पॉइंट बी पर काटता है, ए बी जो है इस ए बी को पॉइंट यहाँ बी पर ये काट देता है, ये भी लिख सकते हैं, इस ए डी लाइन को पॉइंट सी पर काटता है, ठीक है। अब पॉइंट बी को केंद्र मानकर आप क्या करेंगे, त्रिज्या two R sine theta by two के बराबर एक और चाप लगाएंगे, ठीक है। किसके बराबर, जो आपकी कोड मिलती है इसकी रेडियस होती है two R sine theta by two, मतलब जितनी दूरी पहले ली थी यहाँ रखनी है आपको, तो two R sine theta by two दूरी पर एक और चाप लगाएंगे आप इसमें। यहाँ से तो ये चाप आपने यहाँ से लगा दिया ये वाला, अब इस पॉइंट बी को केंद्र मानेंगे आप, इधर से चाप लगाते हैं बच्चे इस तरह से, तो कट जाता है एक दूसरे पर, ऐसे लगाते हैं एक चाप, ठीक। इसके बाद अब पहला चाप जो था आपका, पहला वाला चाप, इसको जो दूसरा चाप आपका काटता है वो पॉइंट सी पर काट देता है, यहाँ पर काट देगा, यहाँ पर। मतलब सिंपल समझिए आप, और आसान भाषा में समझाते हैं, इससे भी आसान। आपने क्या किया, आपके पास कोई लाइन ए बी है, ए बी, इस ए बी लाइन जो थी आपकी, ये वाली ए बी लाइन, सबसे पहले आपने इस ए बी लाइन से एक कोई भी एंगल थीटा ले लिया, उस पर एक लाइन खींच दी एडी, एडी लाइन खींच दी कोई भी, ठीक है, किसी एंगल पर। ये लाइन खींचने के बाद अब आपने क्या किया, एक आर रेडियस ले ली कुछ भी अपने उसमें, जो आपका कम, कंपास होता है, जिससे आप लोग कंपास जानते हैं ना, जिसमें सेंटर पर रख के घुमाते हैं, तो आपने इस पे ए को मान लिया, क्या ए को मान लिया आपने यहाँ पर केंद्र, इस पर रखा आपने कंपास को और ऐसे घुमा दिया, आर दूरी लेके कुछ भी, यहाँ पर एक चाप लगा दिया। ये चाप जो है ए बी लाइन को पॉइंट बी पे काट रहा है। अब बी पॉइंट को केंद्र मान के एक दूसरा चाप लगाएंगे। जब दूसरा चाप लगाते हैं तो उसको कितना लेते हैं, उसको लेते हैं two R sine theta by two दूरी। टू आर मतलब ये वाला आर और थीटा ये एंगल रख के जो दूरी आती है उस दूरी पर हम एक दूसरा चाप लगाते हैं यहाँ पर। समझ पा रहे हैं बच्चे सभी, दूसरा चाप लगाते हैं। ये जो लाइन है एडी है, पहले नहीं खींचते, पहले आप इस पर चाप लगाएंगे एक। जब ये पहले वाले चाप को जहां पर कट कर देगा वहां पर कह देंगे ये सी डी, आपको ये सी पॉइंट मिल गया, छोटा वाला सी, ठीक है, ये वाला दिख रहा है सी, ये सी पॉइंट जो आपको मिल गया। अब आप बी और सी को आपस में मिला देंगे तो ये आपको जीवा मिल गई, एक जीवा। और यहाँ पर आप क्या करेंगे, ए सी को होती हुई आगे तक डी तक एक लाइन खींच देंगे, हो गई आपकी यहाँ पर, हो गई आपकी प्लॉटिंग यहाँ पर कोड मेथड से। बस यही है बेटा कोड मेथड, इतना सा है कोड मेथड, ठीक है। एडी की दिशा निर्धारित हो जाएगी यहाँ से।
चलिए ये खत्म, जल्दी से खत्म कर देते हैं, फिर ज्यादा नहीं। कोड मेथड के बाद लास्ट है टेंजेंट मेथड, ये बहुत आसान है। टेंजेंट मेथड आपका ट्रिग्नोमेट्री मेथड है, सभी ने पढ़ा है टेन थीटा का फॉर्मूला। टेन थीटा बराबर हम सब जानते हैं लंब बट्टे आधार होता है, लंब बट्टे आधार होता है। तो लंब अगर आपने कोई यहाँ ट्रायंगल ले रखा है, एक समकोण त्रिभुज पी क्यू आर, इसमें आपने लंब ले लिया, ये क्या है आपका एल है, मतलब ये दूरी पी और क्यू की लंबाई जो है ये एल है, एल एल। तो हमें आधार पता नहीं है, आधार निकालना है, ठीक है। नहीं लंब नहीं आधार है, सॉरी, ये क्या है, आधार आपका एल है, आधार आपका एल है और आपको लंब नहीं पता, लंब ऊंचाई कितनी है निकालनी है, तो एल को इस साइड ले जाओ तो एल कॉस थीटा जाएगी ऊंचाई है। तो इसी कॉन्सेप्ट पे आधारित रहता है, बहुत सिंपल सा है, सबको समझ आ रहा है भाई ये चीज। तो ट्रावर्स में आलेखन करने की ये विधि एक ज्यामितीय विधि है और इस सिद्धांत पर आधारित है कि समकोण त्रिभुज में जो लंब निकल के आता है वो आधार गुणा टेन थीटा आता है, क्योंकि आपको पता है टेन थीटा जो होता है वो लंब बट्टे आधार होता है, लंब बट्टे आधार होता है आधार, ठीक है। अब आपको ये बेस दिया होगा, पी क्यू पॉइंट के बीच की दूरी एल पता होगी जो आधार है, आधार आप यहाँ रख देंगे तो लंब बराबर आपका आधार गुणा टेन थीटा आ जाएगा। इस वाले सिद्धांत पर यह विधि आधारित है। तो माना पी क्यू रेखा के पॉइंट पी पर थीटा कोण पर होती हुई एक लाइन जा रही है जो कि पी आर है, ठीक है। रेखा आपको ये वाली खींचनी है, पी आर रेखा खींचनी है। तो अब क्या करेंगे आप, पी आर रेखा खींचने के लिए बहुत सिंपल है, आपको ये पी क्यू दिया होगा पहले से, आपको क्या दिया होगा, आपको ये पी क्यू दिया होगा, ये वाला जो कि एल है, ये एल आपको पता होगा। आप क्या करिए, एल से एक समकोण त्रिभुज बना लीजिए, यहां से एक परपेंडिकुलर लाइन खींचकर समकोण त्रिभुज बना लीजिए। तो यहाँ पर एक छोटा सा फॉर्मूला आपको लगाना है, बस छोटा सा फॉर्मूला इस लंब को निकालने के लिए, लंब निकालने के लिए बस आप लगा दीजिए एल टेन थीटा। ये थीटा आपको पता होगा तो एल और थीटा की वैल्यू रख के आपको लंब मिल जाएगा, इन दोनों को मिला देना आपस में, आपको ये पी आर वाली लाइन मिल जाएगी, ठीक है। ये काम आपको करना होता है, समझ आ गया। तो ये आपके तीनों मेथड खत्म हो गए बेटा, ये वाले तीनों मेथड खत्म। प्लॉटिंग के तीनों मेथड आपको समझ आए, प्लॉटिंग के जो तीन मेथड आपको समझाए, प्रोटेक्टर मेथड, कोड मेथड और टेंजेंट मेथड समझ गए, ठीक है, यही थे। चलिए ठीक है, इसके बाद आपका angle and distance method, angle and इसको कोऑर्डिनेट मेथड को समझ लीजिए थोड़ा सा, बहुत छोटा सा पॉइंट है कोऑर्डिनेट। अब सीधे न्यूमेरिकल पर आते हैं बच्चे, इसकी थ्योरी थोड़ा थोड़ा मैंने एक्सप्लेन कर दी, अगर एग्जाम में गलती से पूछ ले तो आप कुछ ना कुछ लिख देंगे, बाकी पूछा नहीं जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं था, फिर भी एक बार समझा दिया ताकि आपका क्वेश्चन पूरी तैयारी होने के बाद बाहर ना जाए।
सर इससे केवल दस मार्क का आएगा, कर्व पढ़ाइए। कर्व भी पढ़ा देंगे, अब कल तक का समय तो सारा पढ़ लीजिए ना, हो जाएगा रिवाइज अच्छे से, बहुत टाइम है आपके पास। मतलब कल दो बजे पेपर है, जो मेजर वाला पार्ट था आपको ऑलरेडी रिवाइज हो चुका है। कोऑर्डिनेट मेथड में क्या करते हैं, थियोडोलाइट ट्रावर्स के प्लॉटिंग के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है, यानी कोऑर्डिनेट मेथड का। ये एक अत्यंत परिशुद्ध विधि है, बस ये लिखना आपको इतना सा, परिशुद्ध विधि है ये वाली। इस विधि में ट्रावर्स की प्लॉटिंग लेटीट्यूड एंड डिपार्चर की गणना करके की जाती है, और यही हम सीखेंगे। पूरे लेक्चर का मेन मोटिव यही है, इसका न्यूमेरिकल आता है। यानी कोऑर्डिनेट मेथड में हम लेटीट्यूड और डिपार्चर की गणना करके प्लॉटिंग करते हैं। इस विधि का लाभ यह है कि प्लॉटिंग से पहले ही अगर हमारे ट्रावर्स में कोई भी क्लोजिंग एरर आ रही है तो उस क्लोजिंग एरर को हम दूर कर सकते हैं। ये इसका इंट्रोडक्शन है, खत्म। ठीक है, खत्म हो गया आपका ये। अब आ जाएँगे अपने लेटीट्यूड और डिपार्चर पर, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब अगले आधे घंटे तक सब बच्चे ध्यान से देखेंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन है इसमें, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन है इसमें। ठीक है, समझा है लेटीट्यूड डिपार्चर। अब थ्योरी वाला पार्ट क्लियर हो गया ना, थ्योरी वाला पार्ट सबको क्लियर हो गया। सबसे पहले क्या क्या बताया आपको, सबसे पहले मैंने ट्रावर्स की डेफिनेशन बता दी, क्या होता है, दो तरह के होते हैं ओपन क्लोज ट्रावर्स, ये बता दिया। मेथड आपको बता दिया ट्रावर्सिंग के दो थे, एक आप डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन करते हैं एंगल के द्वारा, दूसरा डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन करते हैं आप लोग बियरिंग के द्वारा, दोनों समझा दिए थे अच्छे से। फिर प्लॉटिंग के मेथड आपको बता दिए, प्लॉटिंग के बाद अब आपका लेटीट्यूड डिपार्चर आ गया, इसे समझेंगे। स्टार्ट करें, चलिए। कल दस बजे क्लास कब होगी? दस बजे नहीं है क्लास बेटा, कल सुबह सात बजे लेंगे एक लेक्चर और छोटा सा, बहुत बड़ा नहीं रहेगा वो लेक्चर, लास्ट के तीन चैप्टर का, आज बाकी सारा कर लेंगे कवर। लेटीट्यूड और डिपार्चर क्या होते हैं सामने देखेंगे सब बच्चे और ध्यान से समझेंगे, बहुत ध्यान से। देखिए ये है आपका, सपोज सपोज करिए ये आपने एक लाइन खींच ली, डायरेक्शन सबको पता है, डायरेक्शन के बारे में सभी बच्चों को पता है। ये आपकी हो गई एक, एक लाइन ये खींच ली आपने, दूसरी ये खींच दी। ये इतना किस किस बच्चे को नहीं पता कि ये नॉर्थ साउथ होते हैं, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, इतना सबको पता है। अब आपने कोई भी एक सर्वे लाइन ले ली, क्या ले ली बच्चे, कोई एक सर्वे लाइन आपने खींच ली यहाँ से, ये ये कोई सर्वे लाइन है, ध्यान देंगे मेरी बात पर बहुत अच्छे से। आपने ये कोई सर्वे लाइन खींची जिसको नाम दे दिया ए बी, ए बी कोई सर्वे लाइन है, मैं लेटीट्यूड और डिपार्चर आपको समझा रहा हूं, ठीक है। इसे खींचने के बाद ये आप सबको पता है नॉर्थ है, तो हमेशा हम सर्वे लाइन, कोई भी सर्वे लाइन हो उसका अगर एंगल मेजर करते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ से एंगल मेजर करते हैं, नॉर्थ से, ऐसे क्लॉकवाइज। आप सबको पता है, इसे बियरिंग बोल देते हैं हम लोग ऐसे। तो ये एंगल आपने मान लिया थीटा है, ठीक है। अब हमें ये बताना है ए बी लाइन का लेटीट्यूड क्या है, डिपार्चर क्या है। मेरी बात सामने ध्यान दीजिए बेटा, ठीक है, कर्व हो जाएगा, बिल्कुल आज ही हो जाएगा। पहले इसको समझ लीजिए लैटिट्यूड डिपार्चर, ताकि आपका क्वेश्चन वाला पार्ट कवर हो जाए, न्यूमेरिकल वाला पूछ लिया तो आप परेशान नहीं होंगे, दस नंबर में आएगा पूरे अगर पूछा तो। देखिए लैटिट्यूड की एक छोटी सी मैं डेफिनेशन लिख रहा हूं, पेपर में पूछ ले तो लैटिट्यूड की डेफिनेशन भी लिख सकते हैं, शॉर्ट नोट्स में पूछ लेता है। लैटिट्यूड क्या होता है, लैटिट्यूड क्या होता है और डिपार्चर क्या होता है, बहुत छोटी सी डेफिनेशन। डिपार्चर, सब बच्चे सामने ध्यान देंगे। कोई भी सर्वे लाइन है तो किसी भी सर्वे लाइन का जो नॉर्थ साउथ लाइन पर जो प्रोजेक्शन होता है, क्या होता है प्रोजेक्शन, समझ पा रहे हैं? प्रोजेक्शन, मैं अलग कलर यूज कर रहा हूं ताकि आपको दिख जाए सही से। प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन ऑन किस पर बेटा, north south axis, north south axis पर जो pro, projection on north south axis, किस पर projection, projection on north south axis of line. कोई भी सर्वे लाइन है उस सर्वे लाइन का नॉर्थ साउथ एक्सिस पर जो प्रोजेक्शन आता है उसको लैटिट्यूड कहते हैं। डिपार्चर में क्या होगा, डिपार्चर में प्रोजेक्शन हो जाएगा, projection on east west line, जो ईस्ट वेस्ट एक्सिस होती है आपकी, ईस्ट वेस्ट एक्सिस पर किसी भी लाइन का जो प्रोजेक्शन होता है उसको हम डिपार्चर कहते हैं। मतलब ये जो आपको दिख रहा है ये लाइन तो आप समझ गए थे ए बी लाइन है, इस ए बी लाइन का अगर मैं इस इस बार ये ए बी लाइन है ना, इसके दो प्रोजेक्शन हो सकते हैं। प्रोजेक्शन करना सबको आता है। जिस जैसे इस लाइन की लंबाई मान लिया आपने एल है, इस लाइन की लंबाई क्या मान लिया आपने एल है, इस सर्वे लाइन की लंबाई एल है। तो मैंने कह दिया मुझे आप यहाँ पर वैल्यू बताइए लैटिट्यूड की। लैटिट्यूड को हम कैपिटल एल से रिप्रेजेंट कर देते हैं, लैटिट्यूड को कैपिटल एल से दिखा देते हैं, कैपिटल एल। तो अब आप ये बताइए लैटिट्यूड की वैल्यू क्या आएगी। तो ये जो लाइन है इसका प्रोजेक्शन जिस अक्ष के साथ एंगल बनता है उस पर कॉस लेते हैं। तो आप सबको पता है इधर आ जाएगा ये एल कॉस थीटा। बोलिए बेटा सब बच्चे, आएगा या नहीं आएगा? इसका इधर इस नॉर्थ वाली लाइन पे जो प्रोजेक्शन आएगा क्या आएगा वो एल कॉस थीटा, और इस ईस्ट वाली लाइन पर जो प्रोजेक्शन आएगा इधर क्या आएगा एल साइन थीटा। ये बात सब बच्चों को समझ आ रही है, एल साइन थीटा। बोलिए बेटा सबको समझ आया? तो इसका इस लाइन का जो नॉर्थ और साउथ वाली अक्ष पर जो प्रोजेक्शन है इसको हम लोग कहते हैं डिपार्चर, सॉरी लैटिट्यूड। इसको हम लोग क्या कहते हैं बेटा? इसको हम लोग कहते हैं लैटिट्यूड। लैटिट्यूड, तो लैटिट्यूड की वैल्यू हमारी क्या आई है यहाँ पर? लैटिट्यूड आया है एल कॉस थीटा, याद रखना सभी लोग, ठीक है। और जो ए बी लाइन है इसका अगर हम इस वाली ईस्ट वेस्ट अक्ष पे अगर प्रोजेक्शन ले रहे हैं तो उसको कहते हैं डिपार्चर। उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं डिपार्चर।
डिपार्चर, तो डिपार्चर की वैल्यू क्या आएगी यहाँ, एल साइन थीटा। तो ये सबको समझ आ गया। लेटीट्यूड डिपार्चर बोलिए क्लियर है सभी को? किसी भी सर्वे लाइन का जो नॉर्थ साउथ एक्सिस पर प्रोजेक्शन आता है वो एल कॉस थीटा होता है, जो कि लेटीट्यूड कहलाता है, जो कि लेटीट्यूड कहलाता है। और ईस्ट वेस्ट अक्ष पे जो प्रोजेक्शन आता है उसे डिपार्चर कहते हैं। अब ये कंफ्यूजन बहुत होता है बच्चों को, कंफ्यूजन बहुत ज्यादा होता है बच्चों को कि कौन सा वाई अक्ष वाला लेटीट्यूड था या एक्स अक्ष वाला था, पेपर में कंफ्यूजन होता है। तो बहुत छोटी सी आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, बहुत छोटी सी ट्रिक, कैसे याद रखेंगे ट्रिक देखिए। ये ये हटा रहा हूं मैं, फॉर्मूला अलग लिख लीजिएगा आप, फॉर्मूला आप अलग लिख लीजिएगा, ठीक है। तो बहुत छोटी सी मैं एक ट्रिक बता रहा हूं आपको, ट्रिक सुनिए ध्यान से, कैसे पहचानेंगे आप कौन सा लेटीट्यूड है कौन सा डिपार्चर है। तो ट्रिक ये कहती है डिपार्चर किस किस लेटर से शुरू हो रहा है, डिपार्चर डी से शुरू हो रहा है, डी से। डी और ई एक साथ आते हैं, डी और ई एक साथ आते हैं, डी ई एक साथ आते हैं, मतलब डी जो है डिपार्चर वो ई वाले अक्ष पर आएगा, हमेशा ध्यान रखना। डिपार्चर का जो डी है बेटा, डिपार्चर में, डिपार्चर में जो डी आ रहा है, डिपार्चर में जो डी आ रहा है ये नियर होता है ई के, किसके नियर होता है बेटा, ये ई के नियर होता है, इसलिए ईस्ट वेस्ट वाली एक्सिस पर आएगा, ये ईस्ट वेस्ट वाली एक्सिस पर आएगा आपका डिपार्चर जो होता है, इससे याद रखना। बाकी लेटीट्यूड फिर दूसरे पर हो गया, और एंगल हमेशा नॉर्थ से ही बनता है हमेशा, इसलिए लेटीट्यूड की वैल्यू हमेशा ही आपकी एल कॉस थीटा आएगी, हमेशा ही इसकी वैल्यू क्या आएगी बेटा, एल कॉस थीटा, जबकि डिपार्चर की वैल्यू हमेशा ही क्या आएगी, एल साइन थीटा। ये सबको समझ आया? आगे बढ़ सकता हूं मैं, लेटीट्यूड डिपार्चर क्लियर हो गया, आगे बढ़ जाएं, बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए चलिए आगे देखिए, इसके बाद यहाँ पर लेटीट्यूड डिपार्चर का वही जो मैं समझाया ना वही लिखा है एज ए फॉर्मूले के रूप में, एज ए फॉर्मूले के रूप में यहाँ लिख दिया गया, आप एक बार देख सकते हैं एक झलक, इसको देख लीजिए एक बारी। लेटीट्यूड क्या है, projection of line on north south axis, और ये projection of line on east west axis, departure में ईस्ट वेस्ट एक्सिस, लेटीट्यूड में ये। लेटीट्यूड का formula L cos theta, departure का L sine theta. Sine conversion की अगर बात करें, साइन कन्वर्जन कैसे करते हैं आप, तो साइन कन्वर्जन आपको सबको पता है, ऊपर की ओर वाई अक्ष आपका प्लस होता है, इधर एक्स अक्ष प्लस होता है, इधर वाई अक्ष माइनस, इधर माइनस। तो जो रीडिंग आपकी इस पहले वाले क्वाड्रेंट में आएंगी उसमें दोनों प्लस रहेंगे, ये डिपार्चर होता है, इधर डिपार्चर इस पे, लेटीट्यूड होता है वाई अक्ष पे। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपका डिपार्चर भी प्लस लेटीट्यूड भी प्लस। पहले में अगर कोई रीडिंग आ रही है तो कोई भी लाइन आपकी इसमें दूसरे क्वाड्रेंट में जा रही है इधर, तो इसमें डिपार्चर प्लस रहता है, लेटीट्यूड आपका माइनस होता है। तीसरे में दोनों ही माइनस रहेंगे, डिपार्चर लेटीट्यूड। अगर कोई लाइन यहाँ होती तो यहाँ दोनों माइनस आते। अगर इस वाले क्वाड्रेंट में कोई लाइन है तो डिपार्चर नेगेटिव आएगा, लेटीट्यूड पॉजिटिव आएगा। ये साइन कन्वर्जन सबको पता होगा, ठीक है, बहुत अच्छे। अब इसके बाद यहाँ पर एक टॉपिक और है छोटा सा, पहले एक नोट पॉइंट देख लीजिए आप लोग, पहले एक नोट पॉइंट को समझ लीजिए थोड़ा सा। नोट पॉइंट क्या होता है बेटा, नोट पॉइंट पे ध्यान देंगे, ये बहुत जरूरी है न्यूमेरिकल के लिए। नोट पॉइंट ये है, sum of all latitude in close traverse. अगर कोई क्लोज ट्रावर्स है उसके जितने भी लैटिट्यूड होंगे उन सबका योगफल हमेशा जीरो होना चाहिए, ठीक है। और जितने भी डिपार्चर हैं, जैसे ये कोई ट्रावर्स आपने बनाया, ये कोई भी ट्रावर्स आपने बनाया, ये कोई ट्रावर्स है ये, ठीक है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये लाइन है, तो नॉर्थ से ये नॉर्थ आपने खींचा है, नॉर्थ खींच लिया मतलब आपने चतुर्थांश बना दिया इस तरह से। तो इस ए बी लाइन के, ए बी लाइन किधर है आपकी ये वाली, तो इसके लैटिट्यूड डिपार्चर की वैल्यू निकालना। फिर यहाँ नॉर्थ बनाया आपने, नॉर्थ, फिर ये जो आपकी बी सी लाइन आ रही है इसके लैटिट्यूड डिपार्चर निकालेंगे। यहाँ नॉर्थ डायरेक्शन बनाई तो ये जो आपकी अगली लाइन आ रही थी ये वाली सी डी, इसके लैटिट्यूड डिपार्चर निकालना आप। इसके बाद आपने यहाँ पर नॉर्थ बनाया, नॉर्थ ये, तो ये जो लाइन आ रही है आपकी डी है, इसके लैटिट्यूड डिपार्चर निकालना। तो ये चार लाइन होगी आपके पास, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। तो इन चारों लाइन के जो सभी लैटिट्यूड का योगफल होगा वो हमेशा जीरो के बराबर होना चाहिए। ऐसे ही इन ये क्लोज ट्रावर्स की सभी लाइनों के सभी डिपार्चर का योगफल भी जीरो होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। सिग्मा एल बराबर जीरो और सिग्मा डी बराबर जीरो आना चाहिए, ठीक है। जब इसमें आप लैटिट्यूड और डिपार्चर निकालते हैं ना, तो जो एंगल आप यहाँ पर लेते हैं थीटा एंगल, ये वाला थीटा, ये ये जो आप हमेशा नॉर्थ से लेते हैं तो क्लियर है सबको ये। तो ये एंगल, ये एंगल हम दो तरह ले सकते हैं, एक तो डब्ल्यूसीबी सिस्टम में ले सकते हैं, हॉल सर्किल बियरिंग सिस्टम में। अगर आप हॉल सर्किल बियरिंग सिस्टम में ले रहे हैं तो आपको इसमें चिन्ह प्लस माइनस कंसीडर नहीं करने हैं, चाहे लाइन आपकी कोई से क्वाड्रेंट में जाए। जैसे ये लाइन तो पहले क्वाड्रेंट में जा रही है, यहाँ अगर आपने चतुर्थांश बनाया पहले में जा रही है, यहाँ तो दोनों ही प्लस रहेंगे। अब ये लाइन होगी आपकी ये वाली है, ये आपकी दूसरे क्वाड्रेंट में आ गई, जिसमें आपका डिपार्चर तो पॉजिटिव होगा, लैटिट्यूड नेगेटिव हो जाएगा। लेकिन अगर आपने यहाँ से डब्ल्यूसीबी सिस्टम में कोण ले रखा है तो आपको फिर चिन्ह प्लस माइनस कंसीडर नहीं करना है। अगर आपने क्यूबी सिस्टम में ले लिया तब आपको साइन भी कंसीडर करना होता है। ये चीज थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इसके बारे में, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया सभी बच्चों को। तो बेटा जो भी आपका ट्रावर्स हो ना, क्लोज ट्रावर्स, उसमें लैटिट्यूड और डिपार्चर का योगफल हमेशा जीरो आना चाहिए, हमेशा, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट पर न्यूमेरिकल करेंगे अभी जस्ट। और डब्ल्यूसीबी सिस्टम में हम चिन्ह प्लस माइनस नहीं लगाते, सारे ही प्लस के लेते हैं। जब जोड़ते हैं इनको, जब जोड़ते हैं ना सभी लैटिट्यूड को, सब प्लस लेंगे। लेकिन अगर क्यूबी सिस्टम आपने ले लिया तो उसमें आपको चिन्ह का भी ध्यान रखना। अगर कोई लाइन इसमें जा रही है तो आप इसको प्लस, इसको प्लस, यानी दोनों प्लस लेंगे। कोई लाइन इसमें जा रही है तो इसमें दोनों माइनस, ये भी ये भी, इसमें जा रही है तो ये माइनस ये प्लस, ठीक है, यानी departure minus departure plus latitude minus. ये क्यूबी सिस्टम में ऐसा करेंगे। अदरवाइज अगर आपने डब्ल्यूसीबी सिस्टम लिया तो उसमें प्लस ही लेते हैं, सारे माइनस नहीं करते। अब क्लोजिंग एरर क्या होता है, इसकी परिभाषा, क्योंकि क्लोजिंग एरर की डेफिनेशन पूछ ली जाती है कई बार, तो ये बहुत छोटा सा टॉपिक है क्लोजिंग एरर।
इसमें क्या है, इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सुनेंगे। आपने कोई भी सर्वे काम सपोज इस पॉइंट ए से सर्वे वर्क स्टार्ट किया, पॉइंट ए से गए बी की तरफ, बी से आप गए इधर सी की तरफ, सी से आप आए इधर डी की तरफ, डी से आपने सर्वे वर्क को ले गए आगे और यहाँ पर आगे सपोज मानिए ई की तरफ, ई की तरफ। अब ई की तरफ आके आपका सर्वे वर्क हो गया खत्म। अब ये जो आपका ट्रावर्स क्लोज नहीं हो पाया, जब हम कोई भी सर्वे वर्क जिस पॉइंट से शुरू करते हैं उस पॉइंट पे जाके खत्म ना हो, इसका मतलब ट्रावर्स क्लोज नहीं हो रहा। जब ट्रावर्स क्लोज नहीं हो रहा तो इसमें कुछ ना कुछ एरर है। तो इसमें बीच में ये जो आती है एरर, ये वाली, ये जो वैल्यू आपको दिख रही है, यही आपका बेटा एरर होता है। ये जो यहाँ से यहाँ तक आया है ये क्या है, यही एरर है। इसको हम लोग क्लोजिंग एरर कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं बच्चों, इसको क्लोजिंग एरर बोलते हैं, इसको क्लोजिंग एरर। ये एरर क्यों आई है आपकी, क्योंकि ये ए और ई पॉइंट मिले नहीं आपस में, इतना बंद करने के लिए। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, जब किसी क्लोज ट्रावर्स में सर्वे वर्क किसी पॉइंट ए से स्टार्ट करें और उसी पॉइंट ए पे नहीं पहुंचे तो इसमें जो एरर होती है उसे क्लोजिंग एरर कहते हैं। इसको बंद करने के लिए एरर है ना, इसलिए क्लोजिंग एरर। ये क्लोजिंग एरर आती है आपकी, तो इसके लिए आपको दो पॉइंट ध्यान रखने हैं। पहला पॉइंट तो क्या कि अगर मैं इसको मिला के एक त्रिभुज बनाऊं, एक लाइन इधर खींच दी मैंने और एक लाइन मैंने इधर खींच दी है, ये खींच दी यहाँ, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो आपकी क्षैतिज रेखा होती है ई वाली, ई और यानी ईस्ट और वेस्ट अक्ष वाली, ये डिपार्चर होता है, तो ये तो आपका एरर इन डिपार्चर हो जाएगा। और ये जो होता है ये आपका ये एरर इन लैटिट्यूड होता है। तो लैटिट्यूड और डिपार्चर इन दोनों में एरर की वजह से ये एरर आई है। इसलिए जब भी हम इस ई को निकालेंगे तो आप लोग इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा दीजिएगा। कैसे निकलती है एरर ये, लैटिट्यूड में एरर का स्क्वायर प्लस डिपार्चर में एरर का स्क्वायर, इससे हमारी क्लोजिंग एरर आ जाती है। ये फॉर्मूला होता है। तो जितनी भी एरर लैटिट्यूड में आई है उसको ले लीजिए और जितनी एरर आपकी डिपार्चर में आई है उसको ले लीजिए, दोनों के स्क्वायर का योगफल इस एरर के बराबर होता है। अब कहेंगे सर ये ईडी और ईएल कैसे पता चलेगा, तो जस्ट अभी मैंने आपको ऊपर बताया था कि सभी लैटिट्यूड का योगफल जीरो आना चाहिए, और अगर ये योगफल जीरो नहीं आया, लैटिट्यूड का योगफल जीरो नहीं आ रहा, जीरो की जगह कुछ भी आ गया, लाइक डेट आपने मान लिया ये लैटिट्यूड जो था ये ये जीरो नहीं आ रहा, सभी लैटिट्यूड का योगफल ये मान लिया आपने, ये आ गया माइनस दो, तो ये जो माइनस दो आया है ना, ये लैटिट्यूड में एरर की ही वैल्यू है, ये लैटिट्यूड में एरर की ही वैल्यू है ये वाली, क्योंकि ये जीरो आना चाहिए, पहले ही हमने पढ़ रखा है, ये चीज हमें आनी चाहिए जीरो, ये जीरो नहीं आ रही, जीरो आके सपोज माइनस दो आ गई, कुछ भी आ गई, तो ये आपकी लैटिट्यूड में एरर है। ऐसी बताया सभी डिपार्चर का योगफल जीरो होना चाहिए, बताया ना डिपार्चर का योगफल जीरो होना चाहिए, और अगर सभी डिपार्चर का योगफल जीरो ना आकर के कुछ और आ गया, लाइक डेट टू आ गया, ठीक है, तो हम क्या कह देंगे, जब ये जीरो नहीं आ रहा, जीरो के बराबर नहीं आया, टू आ गया, तो ये आपके डिपार्चर में एरर है, डिपार्चर में एरर है। तो सभी लैटिट्यूड और सभी डिपार्चर को जोड़ के देख लेते हैं, अगर जीरो वो नहीं आते हैं तो कह देते हैं इस डिपार्चर में भी एरर है, लैटिट्यूड में एरर है, और इन सभी के स्क्वायर को जोड़ के रूट करते हैं तो यहाँ से हमारी क्लोजिंग एरर मिल जाती है। ये बात सभी बच्चों को समझ आई?
बोलिए। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए क्लोजिंग एरर होती क्या है। तो आप समझ गए, जब कोई ट्रावर्स ए से स्टार्ट हो रहा है और ए पे आके नहीं मिल रहा तो इसमें जो एरर है उसे क्लोजिंग एरर कहते हैं। ये क्लोजिंग एरर लैटिट्यूड और डिपार्चर में एरर के वजह से होती है। इसका फॉर्मूला ये हो जाता है, ई एल और ई डी की वैल्यू क्या होती है, सिग्मा एल निकालते हैं वो जीरो नहीं आएगा तो वो ई एल हो गया, सिग्मा डी निकालते हैं वो जीरो नहीं आया कुछ और वैल्यू आ गई तो वो आपका ई डी हो गया। क्लियर हुआ? चलिए इसके बाद यहाँ फॉर्मूला मैंने यहाँ भी लिख दिया था। इसके बाद आगे समझेंगे अब आप, आगे समझेंगे। ये मैंने आपको बता ही दिया बच्चों, ये तो आप समझ ही गए, ये तो आप लोग समझ ही गए। किसी क्लोज ट्रावर्स में सिग्मा एल बराबर जीरो और सिग्मा डी बराबर जीरो होना चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता है, सिग्मा एल और सिग्मा डी की वैल्यू जो आएगी वही ई एल और ई डी की वैल्यू होगी। ठीक है, ई एल बराबर सिग्मा एल और ई डी बराबर सिग्मा डी होती है अगर ये जीरो नहीं है तो। लाइक जैसे सिग्मा एल बराबर दो आ रहा है यानी जीरो नहीं आया तो ये जो दो आया है ये ई एल की वैल्यू हो जाएगी। ऐसे सिग्मा डी जीरो आना चाहिए लेकिन तीन आ गया तो ये ई डी की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, अब आ जाइए अपने न्यूमेरिकल पर, बस तीन चार न्यूमेरिकल है, खत्म आपका फिर ये चैप्टर। अब आ जाइए न्यूमेरिकल पर बच्चे, सभी बच्चे, ठीक है, पूरा ट्रावर्स सर्वे आपका खत्म। ये न्यूमेरिकल्स बहुत परेशान करते हैं आपको, ये नहीं पूछेगा, बहुत छोटा सा न्यूमेरिकल है। मैं अगले पर चलता हूँ जो मेन मेन न्यूमेरिकल है। इसमें कुछ नहीं है, इस न्यूमेरिकल में कुछ भी नहीं है, तो बहुत आसान है। देखिए कैसे करेंगे आप इसको। सबसे पहले आपको क्या करना होगा इस न्यूमेरिकल को करने के लिए बच्चों, यहाँ पर आपको नॉर्थिंग दे रखा है, तो जहां भी कहीं नॉर्थिंग लिखा हो, नॉर्थिंग, नॉर्थिंग का मतलब नॉर्थ डायरेक्शन में, आप यहाँ चतुर्थांश बनाइए। ये आपने क्या बनाया बच्चों, ये बना लिया चतुर्थांश, ठीक, ये आपका चतुर्थांश है। चलिए बन गया। अब आपसे ये कह दिया इस क्वेश्चन में क्या कह दिया गया कि इसमें नॉर्थ की तरफ जो रीडिंग है, एक तो दे रखी है ए पॉइंट दे रखा है 740 पे, यहाँ पर ऊपर की तरफ कितना चल रहे हैं आप 740, पहले चले 740, फिर दूसरा पॉइंट बी है वो कितना चल रहा है नॉर्थ की तरफ, आप 978 चल रहे हैं नॉर्थ की तरफ, तो 740 से ऊपर होगा कहीं यहाँ 978 चले, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये आप नॉर्थिंग वाली रीडिंग लिख दी। दूसरा वेस्टिंग है, तो हम सबको पता है इधर नॉर्थ होता है, इधर साउथ होता है, इधर ईस्ट होता है, इधर वेस्ट होता है, होता है ना। वेस्ट वाली रीडिंग कह रहा है तो वेस्ट की तरफ चलिए, पहले 838, 838 आप इधर चलिए कहीं, मान लीजिए यहाँ पर आ गए आप 838 पर, ये कितना है 838 है। दूसरा कितना कह दिया आपसे, अगला कह रहा है 515, तो 515 कम होगा, मूल बिंदु से कम होगा 515, मान लीजिए यहाँ कहीं होगा, कितना है 515, ठीक है। अब यहाँ पर अब पॉइंट कौन कौन से मिला के देखेंगे आप, अब मेरी बात पे ध्यान देना सब बच्चे, आप इसमें कौन कौन से पॉइंट्स मिला के देखेंगे, 740 के साथ 838 वाला, 740 ये है बच्चे, ये इसके साथ कौन सा पॉइंट मिलाएंगे आप, 838 वाला, ये वाला, ये यही तो मिलेगा। अरे भाई देख लीजिए, आपको ये हम नहीं कह रहे, ये कह रहा है पॉइंट ए जो है आपका, ये है पॉइंट ए, ये है पॉइंट ए, ये है पॉइंट ए, पॉइंट ए ये वाला है, ये पॉइंट ए, ये जिसमें रीडिंग क्या है, नॉर्थ की तरफ 740 और वेस्ट की तरफ 838। ठीक, अब बी पॉइंट की बात करें, बी पॉइंट 978 और 515 है, मिला मिला दीजिए, 978 ये था, ये बोलिए है या नहीं, और ये वाला कितना है 515 ये है, इन दोनों को ही तो मिलाना था भाई साहब, बताइए सब बच्चे बताएंगे एक साथ, यही पॉइंट आपको मिलाने थे यहाँ पर। ये, ये जो पॉइंट आपको मिला ये कौन सा है, बी पॉइंट है, बी पॉइंट। समझ आ रहा है सभी को? बोलिए भाई क्लियर है सभी को ये चीज? बहुत अच्छे। अब हमें यहाँ पर ये लाइन मिल गई बेटा, ये लाइन तो यही मिल रही है इन दोनों को मिला के, A B, A B line यही तो है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब ये लाइन ए बी है, अगर मैं इस ए बी लाइन के मुझे खींचने हैं क्या, अगर मुझे इस ए बी लाइन में क्या पूछा है हमसे, यहाँ पर पूछा क्या है, लाइन की लंबाई बतानी है और बियरिंग बतानी है। बहुत अच्छे, बहुत सिंपल है। देखिए अगर आपको इस लाइन की बियरिंग बतानी है और लंबाई बतानी है तो आप क्या करिए, यहाँ पर एक चतुर्थांश खींचिए। बेटा लाइन का नाम लिख दें यहाँ, लाइन आपकी क्या है, ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, ए बी तो है ये, तो हम यहाँ पर क्या किया, मैंने चतुर्थांश बना दिया, ऐसे करके और ऐसे करके ये बना दिया, ये नॉर्थ हो गया, मतलब यहाँ पर एक चतुर्थांश बना के दिखा दिया आप लोगों के लिए। ये नॉर्थ हो गया ये वाला, ठीक है, इधर ईस्ट हो गया, इधर वेस्ट हो गया, इधर साउथ हो गया, छोटा सा चतुर्थांश बनाया। अब हमें पेपर इसमें पूछा क्या है क्वेश्चन में, हमसे पूछा है कि भाई साहब आप एक तो ये वाली बियरिंग बता दो कितनी है थीटा, ये वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू बता दो एक तो आप, और दूसरा ये जो लाइन ए बी है इसकी लंबाई बता दो कितनी है। ये आपसे पूछा गया क्वेश्चन में। जब ये पूछा है तो आपको साफ साफ दिख रहा है, आपको कितनी बार हमने बताया था कि सर इसमें जो लैटिट्यूड हम निकालते हैं, इसमें जो हमारा लैटिट्यूड होता है बच्चों, वो लैटिट्यूड होता है इसका वर्टिकल वाला प्रोजेक्शन, वर्टिकल वाला। अब ये वर्टिकल वाले प्रोजेक्शन की यहां से यहां तक वैल्यू हमें ऑलरेडी दे दी, इन्होंने हमें ऑलरेडी दे दी भाई, देख लीजिए कितनी है। अरे नीचे मूल बिंदु से लेके ऊपर तक 978 है, 978 है, इसमें से घटा दीजिए यहां से यहां तक की वैल्यू 740, तो क्या हमें लैटिट्यूड नहीं मिल जाएगा? कितना आया, 8 बचा, इधर कितना बचा, 3 बचा, और इधर 2, 238 आ गया ये। अब दूरी जिसमें भी हो मीटर में तो मीटर लेंगे, जिसमें भी हो मीटर में है तो मीटर में 238। बोलिए बेटा ये चीज सभी बच्चों को समझ आ रही है? यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं, बिल्कुल 238 ही आ रहा है। अब आ जाते हैं इस पर, डिपार्चर क्या होता है भाई? डिपार्चर यही तो होता है, ये डिपार्चर ये होता है, ये लैटिट्यूड होता है, ये डिपार्चर होता है, हम सबको पता है इस लाइन का प्रोजेक्शन एक्स अक्ष पे वाई अक्ष पे, ठीक है। डिपार्चर निकाल दीजिए, डिपार्चर, डिपार्चर, तो डिपार्चर का वैल्यू क्या आएगी, यहां से यहां तक कितना है 838, 838 माइनस कितना है 515, बोलिए 3 बचा, ये कितना 3 बचा, इधर 2 बचा और इधर कितना 3 बचा, 323 ही आएगा ना, यस सही है। लेकिन, लेकिन ये क्या है, वेस्ट डायरेक्शन में, वेस्ट में, तो वेस्ट में हमेशा डिपार्चर आपका नेगेटिव होता है, तो वैल्यू माइनस में आएगी।
किसमें आएगी? माइनस में, क्योंकि बेस्ट की वजह से, ये बेस्ट में था इसलिए नेगेटिव में लेंगे इस वैल्यू को, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। अब आपको निकालना क्या है यहाँ पर, आपको निकालना है एंगल। एंगल तो जो हमारा लैटिट्यूड होता है बेटा, हम इसको क्या बोलते हैं लैटिट्यूड को, आपको कितनी बार बताया था एल कॉस थीटा होता है, चिल्ला चिल्ला के बता रहे थे एल कॉस थीटा होता है। ये क्या होता है, ये एल साइन थीटा होता है। डेट मीन्स आपको L cos theta L sine theta की वैल्यू पता है। अब यहाँ से अगर लंबाई एल निकालनी है तो दोनों का स्क्वायर करके जोड़ दो, जोड़ देंगे ना भाई। इक्वेशन फर्स्ट ये है, इक्वेशन सेकंड ये है, ये वैल्यू एल कॉस थीटा की है, ये वैल्यू एल साइन थीटा की है, तो क्या नहीं कर सकते आप इसमें, एल कॉस थीटा होता है आपका डिपार्ट जो लैटिट्यूड है, इसकी वैल्यू कितनी है दो सौ अड़तीस, दो सौ अड़तीस, ठीक है। एल साइन थीटा की वैल्यू कितनी है, एल साइन थीटा की वैल्यू कितनी है भाई तीन सौ तेईस, तीन सौ तेईस, ठीक है। इन दोनों का स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो L square cos square theta होगा इस साइड को, plus L square sine theta होगा इस साइन स्क्वायर थीटा होगा इस साइड को, बराबर दो सौ अड़तीस का स्क्वायर प्लस तीन सौ तेईस का स्क्वायर। माइनस में थी वैल्यू मानते हैं तो ये स्क्वायर तो पॉजिटिव ही हो जाता है, फिर भी आपकी संतुष्टि के लिए हम लिख देते हैं, ठीक है। ये अब यहां से कॉमन लेंगे तो एल बराबर कुल मिला के ये आ जाएगा, आएगा या नहीं आएगा? कोई बच्चा निराश मत होना, सबको समझ आया होगा ये। बोलिए भाई क्लियर है? इसकी वैल्यू आप लोग निकाल लेना जो भी आएगी। अगर आपको थीटा निकालना तो टेन थीटा निकाल दीजिए, टेन थीटा। टेन थीटा में क्या करेंगे, नीचे वाली में से ऊपर वाला माइनस का तीन दो एक, साइन को यहाँ पर कंसीडर मत कीजिए, डायरेक्ट वैल्यू लिखिएगा, अपॉन दो सौ अड़तीस, जो भी वैल्यू आएगी यहाँ से थीटा निकल जाएगा आपका टेन इनवर्स करके, थीटा निकल जाएगा टेन इनवर्स करके, निकल गया, ठीक है। तो वैल्यू कितनी कितनी आ रही है भाई, कितनी कितनी वैल्यू आ रही है बोलिए। ये चार सौ चार सौ एक पॉइंट टू वन आ रहा था, कितना आ रहा था चार सौ एक पॉइंट टू वन मीटर। ये कितना आएगा जब आप इसे निकालेंगे तो ये आ रहा है आपका बेटा तिरपन डिग्री छत्तीस मिनट, मतलब हम निकाल लेंगे अपना पॉइंट में मिलेगा अपने को, अपने को पॉइंट में मिलेगा। ये कितना है तीन सौ तेईस डिवाइड बाई दो सौ अड़तीस, वन पॉइंट थ्री फाइव, इसका टेन इनवर्स ले लीजिए तो यार तिरपन पॉइंट सिक्स वन इतना डिग्री आया। अगर आपको इसको मिनट की फॉर्म में लिखना, तिरपन तो डिग्री पूरा पूरा है। जब आप किसी भी चीज को मिनट में लिखे ना, मिनट में पॉइंट के बाद वाले को प्लस करके इसमें साठ से गुणा कर देना, एक डिग्री में साठ मिनट होता है ना, तो पॉइंट सिक्स वन में क्या करना आप, अगर आपको इसका मिनट बनाना है तो जीरो पॉइंट सिक्स वन को साठ से गुणा कर देना, ये वैल्यू आपको मिनट में मिल जाएगी, ये डिग्री में ये मिनट में। तो यहाँ पर निकाल लो छह छिंग छत्तीस, छह छिंग छत्तीस आएगा ना, तो तिरपन पॉइंट थ्री सिक्स के समथिंग मिल जाएगा आपको डिग्री में ये आंसर।
मिल गया आंसर। लेकिन ये अभी आंसर नहीं हुआ बच्चे, एक बात और सुनिए ध्यान से, क्या ये जो आपको यहाँ दिख रहा था, ये आपको दिख रहा था कि लैटिट्यूड तो आपका प्लस का था, लैटिट्यूड तो यहाँ पर है, डिपार्चर आपका माइनस का है, डिपार्चर यहाँ मिलेगा यहाँ, तो जब यहाँ मिल रहा है तो ये लाइन आपकी इधर जा रही है, इधर इधर ही तो जा रही है लाइन ये। तो यहाँ से आपको अगर बियरिंग पूछी गई है, क्या पूछी है बच्चे आपसे, बियरिंग पूछी है, क्योंकि लैटिट्यूड प्लस का था, लैटिट्यूड प्लस का था, तो आप क्या करेंगे इसमें क्लॉकवाइज से यहाँ से यहाँ तक का एंगल मेजर करेंगे, जबकि आपको निकल के ये वाला आया है, ये वाला ये आया निकल के आपका तिरपन डिग्री और 26 मिनट। या तो आप इसको डायरेक्शन के साथ दिखा देना नॉर्थ और वेस्ट के बीच में, या ये एंगल निकालने के लिए बियरिंग हमेशा नॉर्थ से क्लॉकवाइज होती है, 360 में से घटा के लिख देना या फिर ऐसे कर देना, समझ गए ना? ठीक है भाई, चलिए ये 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 समझ गए सब बच्चे, ये गलत लिख दिया। यहाँ पर, यहाँ पर क्या करेंगे आप, यहाँ पर डिग्री लगाएंगे और यहाँ पर मिनट, ऐसे, अब सही है। तो ये मिनट, यहाँ डिग्री है और यहाँ मिनट है, ठीक है भाई, निकल गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाता है। आ जाइए भाई अगले क्वेश्चन पर, अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। अगले पर, इस पर देखिए सब बच्चे, कौन बच्चे हैं ये, क्या नाम है इनका, युद्ध ठाकुर, बहुत बहुत धन्यवाद फॉर your donation. चलिए युद्ध, इधर देखेंगे बेटा, अब क्लोज ट्रावर्स की अंतिम लाइन की लंबाई और दिग्मान नहीं पढ़ा गया है, यानी ये और ये मिसिंग है, इनकी वैल्यू आपको निकाल के बतानी है। देखिए मैं बताऊंगा बहुत आसान मेथड, किताब में चाहे जितना कठिन दिया हो बेटा, नुमेरिकल क्वेश्चंस कुछ ज्यादा ही अच्छे खासे हैं भगवान की कृपा से हमारा, तो न्यूमेरिकल आपको अच्छे से करा देंगे, चाहे जो भी न्यूमेरिकल हो आपका, बीटेक का हो, डिप्लोमा का हो, न्यूमेरिकल किसी भी सब्जेक्ट का हो, सब करा देते हैं। तो इनको भी देखिए कितने आसानी से करते हैं। और ये क्वेश्चंस आपकी बुक में भी है, पेपर में हो सकता है पूछ लिया गया हो, बच्चे डिमांड कर रहे थे इसकी बहुत ज्यादा, जो भी बच्चे डिमांड कर रहे थे आ जाइए सब बच्चे, दो तीन क्वेश्चन इस तरह के करा देते हैं। इसमें एक लाइन मिसिंग है, यहाँ बियरिंग मिसिंग है, कई बार दोनों लाइन की लंबाई ही मिसिंग होगी, बियरिंग सब दी होंगी, कई बार यहाँ की लाइन मिसिंग होगी, यहाँ की बियरिंग मिसिंग होगी। हर तरह के क्वेश्चन जल्दी जल्दी कर लेते हैं, तीन चार, ठीक है, दस दस मिनट में फटाफट करेंगे, ध्यान देंगे सामने, कुछ नहीं देखना आपको, बस लंबाई मिसिंग है और ये मिसिंग है, आपको सिर्फ इतना लिखना है। सबसे पहले देखिए ध्यान से, ये टेबल बनी होगी, आपको इसके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी, आपको बस इतना लिख देना है। मैं बहुत आसान तरीका बताने जा रहा हूं आपको, और ये ही तरीका आप फॉलो कर सकते हैं। लैटिट्यूड, लैटिट्यूड सबसे पहले आप क्या निकालेंगे, लैटिट्यूड। बस इतना सा फॉर्मूला हर बच्चे को अपने दिमाग में याद रखना है कि सर ने बताया है लैटिट्यूड बराबर होता है एल कॉस थीटा, और डिपार्चर बराबर सर ने बताया है डिपार्चर जो होता है, ये लाइन ऊपर लिख दूं फॉर्मूला इसके, यहां पर, यहां पर लिख दे रहा हूं मैं लैटिट्यूड का फॉर्मूला। लैटिट्यूड क्या बताया सर ने, एल कॉस थीटा, क्योंकि नॉर्थ के साथ बन रहा है एंगल, डिपार्चर में एल साइन थीटा आता है।
L sine theta. बेटा एक चीज हमेशा ध्यान रखना, फॉर्मूले का भी भूलना मत, भूल जाए तो आपको एक ही चीज माइंड में रखनी है, लाइन है कोई भी, एंगल यहाँ से बनता है हमेशा, और डिपार्चर आपका ई वाली अक्ष के साथ होता है डिपार्चर, तो डिपार्चर पर हमेशा साइन आएगा, दूसरे वाले पर कॉस आएगा, क्योंकि उसके साथ एंगल बन रहा था। फॉर्मूला मिस मत कर देना गलती से भी। अब आपको सभी लाइनों के यहाँ पर लेटीट्यूड और डिपार्चर निकालते हैं। अब देखिए आपको लिखना क्या है, लिखेंगे यहाँ पर सभी लाइनों के, क्या लिखेंगे यहाँ पर, यहाँ लिखिएगा ऐसे, we know that, we know that, हम जानते हैं। क्या जानते हैं आप? आप सिर्फ इतना जानते हैं कि सभी लैटिट्यूड का योगफल जीरो के बराबर होता है। जानते हैं ना भैया आप लोग, जानते हैं, बिल्कुल जानते हैं। चलिए तो यही काम आपको करना है, इसमें हो जाइए शुरू। सभी लैटिट्यूड का योगफल जीरो है ना, तो सभी लैटिट्यूड ले लीजिए। पहले आप ए बी लाइन का लैटिट्यूड लेंगे, ये लंबाई है, ये मतलब स्मॉल एल की वैल्यू है, ये आपकी थीटा की वैल्यू है, ठीक है, लंबाई है और ये आपका क्या थीटा है, ठीक। अब यहाँ पर आप पहले लिखेंगे एल वन, क्योंकि अगर मैं आपसे कहूं भाई सिग्मा एल बताइए मुझे, तब यही तो कहेंगे sir L one cos theta plus में दूसरी लाइन है तो L two cos theta plus में तीसरी लाइन है, अब ये थीटा भी अलग अलग होंगे सबके, इसका थीटा अलग है, इसका थीटा अलग होगा। तीसरी लाइन है L three cos theta three, कितनी लाइन है इसमें, एक दो तीन चार, चौथी एक और है, चौथी वाली की लंबाई आपने यहाँ पर बेटा एल मान रखी है, यहाँ मत लिखिए एल, यहाँ लिखिए, और इसका आपने एंगल थीटा मान रखा है, तो अगला क्या आ जाएगा एल कॉस थीटा। समझ पा रहे हैं ये चीज, ये हो गया सिग्मा एल का फॉर्मूला। अब यहाँ पर आप वैल्यू रख दीजिए सबकी, तो एल वन की वैल्यू पिचहत्तर, पिचहत्तर पॉइंट फाइव जीरो है, रख दिया। L one cos theta one, तो इसके सामने वाला एंगल लेंगे यहाँ पर कॉस एंगल कितना लेंगे भाई, कॉस थीटा की वैल्यू बताइए तीस डिग्री चौबीस मिनट। अभी आपको मिनट की वैल्यू कैलकुलेटर में कैसे निकालते हैं ये भी सिखाएंगे। प्लस इसके बाद दूसरा क्या है एक सौ अस्सी पॉइंट फाइव जीरो लंबाई हो गई, और cos theta, cos cos theta की वैल्यू इसके लिए एक सौ दस, एक सौ दस डिग्री छत्तीस मिनट प्लस तीसरा क्या है साठ, मैं क्योंकि होल सर्किल बियरिंग में ले रहा हूं रीडिंग, इसलिए सबको प्लस ले रहा हूं। यहाँ पर अगर आप आरबी में लेंगे तो ये प्लस माइनस के हिसाब से लेंगे, इसलिए केवल होल सर्किल यूज करना सबसे आसान। साठ पॉइंट टू फाइव इसके साथ में कॉस एंगल कितना दिया है दो सौ दस डिग्री और तीस मिनट, ठीक है। अगला क्या है अपना एल कॉस थीटा, बराबर में कर देंगे जीरो। क्यों कर देंगे बराबर में जीरो, क्यों कर देंगे बराबर में जीरो बताइए। मैं यहाँ एल फोर और थीटा फोर लिख दे रहा हूं आपकी समझ के लिए, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है इसका, क्योंकि सिग्मा एल बराबर जीरो होता है। इतना कर लेंगे सब बच्चे, इतना सब बच्चे कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या करना है आपको, देखिए सामने ये जो वैल्यू होती है थीटा की, अगर आप कैलकुलेटर में देखेंगे तो आपके पास डिग्री है, केवल मिनट नहीं है। तो सबसे पहला काम एक ध्यान रखना, एक डिग्री जो होता है आपका वो 60 मिनट के बराबर होता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से ये कहूँ या फिर मैं ये कह दूँ एक मिनट कितने डिग्री के बराबर होगा, तो वन अपॉन सिक्सटी डिग्री के, वन अपॉन सिक्सटी डिग्री के बराबर होता है आपका एक मिनट। ये सबको समझ आ रहा है भाई? तो आप यही काम करिए, जो आपका मिनट में दिया इसको डिग्री में चेंज करने के लिए इसको 60 से भाग करना, केवल 24 को, और 30 में जोड़ देना। अगर मैंने कह दिया मेरे पास वैल्यू जो है वो दे रखी है 30 डिग्री 24 मिनट, तो मैं क्या करूंगा, 30 में जोड़ दूंगा 24 को 60 से भाग करके, तो ये मेरी जो वैल्यू आएगी ओवरऑल, ये पूरी पूरी वैल्यू मेरी डिग्री में मिल जाएगी मुझे, डिग्री में, क्योंकि मैंने इस मिनट को डिग्री में चेंज कर लिया और इस मिनट के साथ जोड़ दिया। तो ऐसा करके तब आपको यहाँ एंगल लिखने हैं। बताइए सबको समझ आ रहा है? तो फटाफट से ये काम और कर लीजिए आप। तो यहाँ पर तो ये हो गया आपका 75.50 कॉस कितना हो जाएगा, 24 को 60 से भाग कीजिए, 24 को डिवाइड किया 60 से, 60 से डिवाइड कर लेंगे इसको, जो वैल्यू आई 0.4 आ रही है, इसको 30 के साथ जोड़ देंगे तो आपका 30.4 आ गया, ठीक। प्लस सेम ये वाला अगला कितना है, 180.50 है कॉस, अब 110 में जोड़ेंगे 36 को 60 से भाग करके, 36 को 60 से भाग करना, वैल्यू 0.6 आ रही है, तो 110.6 हो जाएगा ये, समझ आया। अगला क्या है, 60 लिखा है और 0.25 कॉस, इसके साथ कॉस कितना आएगा, 210 में 30 को करना है आपको भाग 60 से, तो 0.5 आएगा, तो हो गया 210.5, ठीक। अगला अपना एल कॉस थीटा है। यहां तक मेरे सभी बच्चों को बात समझ में आ गई। अब इन सब की वैल्यू निकालो कितनी आ रही है, इस सबको कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर लो, एक तरफ से टाइप करना शुरू करो, पिचहत्तर पॉइंट फाइव जीरो कॉस दबाइए कॉस, फिर ब्रैकेट में लिखना वैल्यू को तीस पॉइंट फोर ब्रैकेट बंद, फिर प्लस करिए 180, ठीक, पॉइंट फाइव जीरो, फिर कॉस दबाइए, ब्रैकेट में लिखना वैल्यू एक सौ दस पॉइंट सिक्स ब्रैकेट बंद, फिर प्लस 60 लिखेंगे पॉइंट में टू फाइव, फिर कॉस लिखेंगे, ब्रैकेट में वैल्यू लिखेंगे 210.5 ब्रैकेट बंद। इतनी सब वैल्यू को सॉल्व किया तो ये वैल्यू नेगेटिव में आ रही है बच्चे। इन सबको मैंने एक साथ टाइप करके लिख लिया तो मेरे पास जो वैल्यू मिली मेरी, कहाँ लिखे, यहीं लिख दें। इन सबको लिखने पर मेरी वैल्यू जो आ रही है माइनस में आ रही है कितनी, 50.30, और प्लस में इधर की वैल्यू दिख रहा है यहाँ तक, ये एल कॉस थीटा है। मैं नए पेज पे लिख देता हूं। इन सबको जब मैंने कैलकुलेट किया तो माइनस में पचास पॉइंट थ्री जीरो आ रहा है, थ्री जीरो जीरो वन, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर माइनस में पचास पॉइंट थ्री ज़ीरो और प्लस में इधर था अपना एल कॉस थीटा बराबर ज़ीरो। ये अपनी एक इक्वेशन हमें मिल गई, इसको और इधर कर लीजिए, ये मिल गया। जब आप इसको इस साइड ले जाएँगे तो प्लस में ही हो जाएगा ये। एल कॉस थीटा जो आ रहा है वो प्लस में आ गया आपका फिफ्टी पॉइंट थ्री ज़ीरो। ये सबको समझ आया, एल कॉस थीटा की वैल्यू मिल गई एक इक्वेशन। अब आप यूज़ करेंगे क्या, सिग्मा डी बराबर ज़ीरो। सिग्मा डी के लिए फॉर्मूला क्या लगाएँगे आप, सिग्मा डी में L one sine theta one plus L two sine theta two plus L three sine theta three plus L four sine theta four और बराबर में ज़ीरो। चार ही तो लाइन है आपके पास। बोलिए अब एल वन की वैल्यू कितनी है बेटा, ये सारी वैल्यू आपको पीछे वाली लिखनी है, ये वाली पिचहत्तर पॉइंट फाइव ज़ीरो कितनी है, एक कर दे रहा हूँ, बाकी आपको खुद करने में हिंट दूँगा, सिर्फ इतना टाइम नहीं है ना, और भी करने के क्वेश्चन। फिफ्टी पॉइंट फाइव ज़ीरो, इसके बाद अगला क्या, इसके फिफ्टी पॉइंट फाइव ज़ीरो के साथ क्या है, तीस डिग्री चौबीस मिनट, तीस डिग्री चौबीस मिनट का ये वाला रूप लिख रहा हूं मैं, thirty point four, thirty point four आया था ना चेंज करके, तो मैं यहाँ डायरेक्ट लिख रहा हूँ थर्टी पॉइंट फोर, याद रखिएगा थर्टी पॉइंट फोर लिख दिया, plus L two, L two कितना था, एल टू था एक सौ अस्सी पॉइंट फाइव ज़ीरो, एक सौ दस का क्या रूप आया था बदलने पर, एक सौ दस पॉइंट छह, तो एक सौ अस्सी पॉइंट फाइव ज़ीरो और एक सौ दस पॉइंट छह, एक सौ अस्सी पॉइंट फाइव ज़ीरो और साइन के साथ आएगा एक सौ दस पॉइंट सिक्स। दूसरा हो गया, तीसरा लिखिए, तीसरा एल थ्री कितना है, एल थ्री, एल थ्री एक साठ पॉइंट टू फाइव है और ये दो सौ दस वाला कितना हो गया था, दो सौ दस पॉइंट पांच, तो साठ point two five, sixty point two five और साइन के साथ दो सौ दस पॉइंट फाइव हो गया, और लास्ट में फिर एल साइन थीटा बराबर जीरो। ठीक है, एल साइन थीटा मतलब समझ रहे हैं, क्योंकि लास्ट वाली लाइन की लंबाई एल है, ये थीटा है। सेम यहाँ भी आप इन सब की वैल्यू निकालिए, इन सब की वैल्यू, तो मैं इन सब की वैल्यू बच्चे डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ बुक की हेल्प से, क्योंकि टाइम की थोड़ी सी कमी है इसलिए। ठीक है, तो इन सब की जो वैल्यू आ रही है आपकी, ये वैल्यू आ रही है प्लस में एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव सिक्स। बेटा चेक कर लेना आप इस वैल्यू को, एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव सिक्स आ रहा है और प्लस पीछे क्या है आपका, पीछे है L cos theta, sorry L sine theta. एक बार आप सब बच्चे इसे कैलकुलेटर में टाइप करके पूरी वैल्यू को चेक कर लेना, इतना आ रहा है या नहीं आ रहा। कॉन्सेप्ट आप सबको मुझे लगता है समझ में आ रहा होगा कॉन्सेप्ट क्या है। ठीक है, एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव जीरो आ रहा था बिल्कुल। इसको ले जाइए इस साइड, तो हो गया आपका L sine theta, L sine theta negative में आएगा, समझ आ रहा है, बहुत अच्छे। ये आपकी दूसरी इक्वेशन मिल गई। अब आप इसकी मदद से, इसकी मदद से बहुत आसान तरीके से इन दोनों की मदद से थीटा भी निकाल सकते हैं, एल भी निकाल सकते हैं। अगर आपको मैं कह दूँ एल निकालिए तो एल क्या आएगा, वही स्क्वायर करके जोड़ना है, तो अंडर रूट में आ जाएगा पचास पॉइंट थ्री जीरो का स्क्वायर और प्लस में माइनस वाली जो वैल्यू एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव सिक्स का स्क्वायर, माइनस है स्क्वायर करने पर अपने आप प्लस हो जाता है, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर देंगे यहाँ से, तो मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख देता हूँ। एल जो आ रहा है अपना निकल के यहाँ से, एल जो आ रहा है एक सौ तिरासी पॉइंट फाइव एट आ रहा है, इतना मीटर। ये आ गया लंबाई, लास्ट वाली लाइन की लंबाई। इसी प्रकार से अब क्या करेंगे आप आगे, इसी प्रकार से आगे आप लोग अब दोनों को डिवाइड कर देंगे, टेन थीटा लगा देंगे, टेन थीटा तो टेन साइन अपॉन कॉस होता है, साइन वाले को ऊपर लिखेंगे क्योंकि जब दो समीकरण दो को, इक्वेशन दो को एक से जब आप डिवाइड करेंगे तो एल से एल कट गया, साइन अपॉन कॉस टेन हो गया, इधर आ जाएगा माइनस वाला छोड़ देंगे साइन, एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव सिक्स आ गया और नीचे कितना है फिफ्टी पॉइंट थ्री जीरो। पहले इन दोनों को डिवाइड किया आपने, एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव सिक्स को, एक सौ छिहत्तर पॉइंट फाइव सिक्स को डिवाइड किया आपने फिफ्टी पॉइंट थ्री जीरो से, बराबर किया तो ये आ रहा है थ्री पॉइंट फाइव वन। अब यहाँ से थीटा निकालेंगे तो टेन इनवर्स कर देंगे, tan inverse three point five one, inverse आता है हमेशा शिफ्ट के साथ, शिफ्ट के साथ टेन दबा दो इनवर्स बन जाएगा थ्री पॉइंट फाइव वन बराबर वैल्यू आ गई आपकी चौहत्तर पॉइंट जीरो नाइन। तो चौहत्तर डिग्री पॉइंट जीरो नाइन को अगर आपको पॉइंट जीरो नाइन को मिनट में चेंज करना है तो पॉइंट जीरो नाइन, ये जीरो नाइन है ना, जीरो पॉइंट जीरो नाइन, इसको गुणा कर लेना साठ से, तो ये फाइव, ये हो रहा है आपका, एक second, point point zero nine गुणा सिक्सटी, फाइव पॉइंट फोर हो रहा है ये, कितना हो रहा है बच्चे, five point four, five point four minute आ रहा है, तो लगभग फाइव मिनट लिख सकते हैं, फोर मिनट भी लिख सकते हैं एज you wish. तो चौहत्तर पॉइंट फाइव मिनट के समथिंग आएगा ये। अरे भाई जीरो इतना डिग्री है ये, इतना डिग्री है ये पॉइंट के पीछे वाला, अगर मैंने कह दिया इसे मिनट में लिखना है मुझे तो जीरो पॉइंट जीरो नाइन को साठ से गुणा करूंगा तो मिनट हो जाएगा, तो ये फाइव पॉइंट फोर मिनट आ रहा है, इतना मिनट तो मैं पांच मिनट कह दूंगा लगभग इसको, तो पांच मिनट मान लीजिए, या सेकंड के साथ लिखा सेकंड में, तो चौहत्तर पॉइंट फाइव आ गया आपका ये लगभग चौहत्तर डिग्री और फाइव मिनट। ये बात सभी को समझ आ रही है, चौहत्तर डिग्री आ गया और लगभग फाइव मिनट आ गया, ठीक है। या आप इतना ही लिख के छोड़ सकते थे जितना ये लिखा हुआ है, डिग्री की फॉर्म में इतना ही छोड़ सकते थे। थीटा भी सबको समझ आ गया, क्लियर है सभी को? ये क्या कह रहे हैं, साइन नहीं लेंगे बेटा एंगल में, माइनस नहीं लेंगे। माइनस क्यों नहीं लिया इसका रीजन बताते हैं। माइनस का काम अब यहां पर आएगा, माइनस नहीं लेंगे, माइनस को छोड़ देंगे। माइनस छोड़ने का रीजन सुनिए ध्यान से क्या है, माइनस हमने क्यों छोड़ा इसका रीजन आपको बता देते हैं। अब माइनस का काम यहाँ आएगा, यहाँ लिखेंगे क्या, चूंकि आपका एल कॉस थीटा क्या होता है, एल कॉस थीटा लैटिट्यूड होता है, एल कॉस थीटा लैटिट्यूड होता है, तो लैटिट्यूड तो यहाँ पर कैसा है, लैटिट्यूड तो पॉजिटिव है, एंड एल साइन थीटा आपका डिपार्चर होता है, डिपार्चर आपका यहाँ पर नेगेटिव है। तो आपने यहाँ पर बनाया चतुर्थांश, ये आपका लैटिट्यूड वाली लाइन होती है ये वाली, ये आपकी डिपार्चर वाली लाइन होती है, डिपार्चर वाली। तो डिपार्चर नेगेटिव कहाँ पर मिलता है, ये माइनस वन नहीं, केवल माइनस, डिपार्चर बताइए माइनस कहाँ पर मिलता है? माइनस यहाँ पर होता है डिपार्चर, यहाँ पर लेटीट्यूड प्लस यहाँ होता है, डिपार्चर यहाँ प्लस यहाँ माइनस लेटीट्यूड। तो हमारा इसके बीच में तो लाइन जाएगी, जो हमारी मेन वाली लाइन है, ये लाइन यहाँ से जाएगी, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से तो जाएगी लाइन बेटा। अब अगर हमें बियरिंग बतानी है तो हमें जो चौहत्तर पॉइंट ये मिला है, ये एक्चुअल में हमें ये वाला मिला है एंगल, ये ये एंगल मिला है, लेटीट्यूड पॉजिटिव या नेगेटिव, तो ये मिला है हमें ये वाला चौहत्तर पॉइंट जीरो नाइन ये मिला है एंगल। हमें निकालना है नॉर्थ होता है ये वाला, नॉर्थ से ये निकालना है ये, तो इसको निकालने के लिए ओवरऑल 360 में से घटा दीजिए इसे, तो आपका थीटा जो निकल के आएगा वो 360 डिग्री माइनस में चौहत्तर पॉइंट जीरो नाइन निकल आएगा, तो वो आपकी एग्जैक्ट वैल्यू हो जाएगी एग्जैक्ट। बोलिए क्लियर हो गया? क्लियर है ना? एक बार जोरदार बताएंगे सब बच्चे कमेंट्स के साथ, क्लियर है? बहुत अच्छे समझ आ गया ना? बस यही कॉन्सेप्ट था, सारे क्वेश्चन कर लेंगे इस पे बेस्ड। रिपीट कर रहा हूं बस, आपको जो लाइन दी है नहीं दी उसको एल मान लेना, यहाँ थीटा मान लेना। सिग्मा एल बराबर जीरो होता है, सिग्मा एल का फॉर्मूला ये है, यहाँ लगा दिया, ये सब L one L two L three L four होते हैं, ये theta one theta two theta three होते हैं। इसमें लगाना था, इक्वेशन एक बन जाएगी आपकी, ये बन गई। सिग्मा डी बराबर जीरो होता है, ये हो गया दूसरी इक्वेशन, इन दोनों से एल और थीटा निकालना है। क्लियर है तो थम्स अप कर देंगे सब बच्चे एक बार ऐसे करके, ठीक है, क्लियर है ना? बहुत आसान मेथड है बच्चे, बुक में देखना आप पागल हो जाएंगे बुक में देख के, बहुत अलग तरीके से दे रखा पता नहीं कैसे कैसे, ठीक है। ये जेई मेंस में आते हैं, sscje के मेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन ये वाले, हमने कराए हैं मेंस में ये। चलिए अब इसको आप खुद से कर लेंगे, सब बच्चे कर लेंगे इसको खुद से। ये एल मान लीजिएगा, इसको थीटा मान लीजिएगा, वही फॉर्मूला सेम। जब आपको यहाँ पर लेटीट्यूड लेना, आपको पता है सिग्मा एल बराबर होता है जीरो, सिग्मा एल का फॉर्मूला क्या लगाएंगे आप, वही मैं सिर्फ हिंट दे रहा हूं, आप खुद से करेंगे। सिग्मा एल बराबर होता है जीरो, सिग्मा एल का फॉर्मूला लगाएंगे बेटा L one cos theta one plus L two cos theta two plus L three cos theta three, कितनी लाइन है चार, प्लस में एल फोर कॉस, बहुत अच्छे, थीटा फोर, बराबर में क्या रखेंगे जीरो रख लेंगे। एल वन की वैल्यू, ये बेटा एल वन की वैल्यू है एल वन, ये एल टू की वैल्यू है, एल थ्री की वैल्यू है, और ये आपकी एल फोर की वैल्यू। मैं यहाँ पर हिंट दे रहा हूं आपको, ये पहली वैल्यू आपकी जो है ये थीटा वन की वैल्यू है, दूसरी value theta two, theta three, और अगली वैल्यू क्या आपकी है, ये है बेटा थीटा फोर, ठीक है। बस ध्यान ये रखना जो पीछे मिनट दिया है ना, मिनट, बस मिनट को चेंज करना है, जैसे कोई भी मिनट है इसको चेंज करने के लिए डिग्री में बस साठ से भाग करना है, कितने से, साठ से, तो आपका जो ये मिनट है ये ऑटोमेटिक डिग्री बन जाएगा।
डिग्री बन जाएगा। कोई भी आप समझ लीजिए, जैसे 310 दे रखा था डिग्री में और 15 मिनट है, तो 310 में आप लोग जोड़ दीजिएगा कितना, इसको 15 इसको 60 से भाग करके, तो ये पॉइंट में वैल्यू मिलेगी जो पूरा डिग्री में रहेगा। इसका थोड़ा ध्यान रखना है, बाकी कुछ और आपको विशेष ध्यान इसमें नहीं रखना है। क्लियर है सब सब बच्चों को ये चीज? तो मिनट से डिग्री बनाने के लिए बस 60 से भाग करना है, पॉइंट के पीछे वाली वैल्यू इसको फिर इसके साथ जोड़ देना है। यहाँ रखनी है वैल्यू, आपको एक इक्वेशन मिल जाएगी जो कि एल जो कि एल और कॉस थीटा की फॉर्म में मिलेगी। यहाँ से इक्वेशन किसकी फॉर्म में मिलेगी, यहाँ से एल कॉस थीटा की वैल्यू आप निकाल लेना, एक इक्वेशन हो गई। दूसरी में फिर क्या करेंगे, सिग्मा डी बराबर जीरो करेंगे, इसमें formula L sine theta one plus L two sine theta two plus में L three sine theta three और प्लस में L four sine theta four लगाएंगे, बराबर जीरो करेंगे। यहां से इक्वेशन मिलेगी आपको एल साइन थीटा वाली, दूसरी इक्वेशन मिलेगी ये, ठीक है। यहां से एल और थीटा निकाल देना। ये वैल्यूज आपको देख लेनी है, ये आपका लैटिट्यूड होता है बच्चों। अगर ये माइनस में आएगा तो चतुर्थांश पर थोड़ा ध्यान रखना है, ये लैटिट्यूड वाली लाइन है, ये डिपार्चर वाली लाइन है, डिपार्चर वाली। अगर आपके दोनों प्लस आ रहा है तो लाइन यहाँ से जाएगी, ये प्लस ये माइनस, ये प्लस ये माइनस, दोनों प्लस आ रहा है, लाइन यहाँ दिखाना, यहाँ दिखाना, यहाँ नॉर्थ से बस लाइन देख लेनी कहाँ आ रही है, एंगल निकाल देंगे। क्लियर है ना? बहुत अच्छे कर लेंगे सब बच्चे से। आगे अगर एक और क्वेश्चन देखें हम इसी में, तो यहाँ पर दो लाइन मिसिंग है, इसको मान लेना बच्चे एल वन, इसको मान लेना एल टू, समझ पा रहे हैं, एल वन एल टू। तो यहाँ पर जो मैं रिप्रेजेंट कर दे रहा हूँ कैपिटल एल से दिखा दे रहा हूँ, ये कैपिटल एल वन की वैल्यू है, ये एल टू की वैल्यू है, कलर और कुछ ले लें, L one L two L three L four, कोई विपत्ति नहीं है, चाहे जितनी लाइन दे दे हमें, कॉन्सेप्ट क्लियर, सब क्लियर। हमें ये देखिए यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना बच्चे, क्वेश्चन को थोड़ा बढ़ाने की कोशिश की गई है यहाँ पर आपको सिर्फ परेशान करने के लिए। आपको यहाँ पर आरबी में दे रखी है ना, अगर आरबी में दिया तो आपको चिन्ह प्लस माइनस लेना पड़ता है। अगर आपको चिन्ह लेने से बचना है तो इनको आप किस में ले लेना, बियरिंग को डब्ल्यूसीबी में, होल सर्किल बियरिंग में ले लेना, जो सीधे सीधे थीटा की वैल्यू रहेंगी आपकी यहाँ। तो इनको चेंज करना सबको पता होगा, चतुर्थांश में सबको पता है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट है। तो पहली लाइन आपकी नॉर्थ ईस्ट के बीच में ये वाली, तो इसका जितना नॉर्थ से एंगल लेते हैं डब्ल्यूसीबी में, जितना ये है उतना ही डब्ल्यूसीबी रहेगा थीटा। दूसरी लाइन आपको दे रखी है साउथ और ईस्ट के बीच में ये वाली, इस केस में जो आपको एंगल दिया है इस लाइन का, ये एंगल दे रखा है, ये आपको चेंज करना सिखाया था मैंने, ये दे रखा है एंगल ये वाला 45 डिग्री का, ये ये एंगल आपको 45 डिग्री दे रखा है 45, लेकिन आपको डब्ल्यूसीबी में नॉर्थ से लेना होता है क्लॉकवाइज, तो ये एंगल चाहिए तो इसको 180 में से घटा करके आपको ये वाला एंगल मिल जाएगा, ठीक, समझ पा रहे हैं। ऐसे ही अगर आप अगली लाइन देखेंगे, ये साउथ और वेस्ट है, साउथ इधर होता है, वेस्ट इधर होता है, इनके बीच में है ये कितना, 40 डिग्री 30 मिनट ये वाला, 40 डिग्री और 30 मिनट दिया है। इसके लिए आप यहाँ से यहाँ तक लेते हैं, ये वाला एंगल नॉर्थ से लेते हैं हमेशा डब्ल्यूसीबी में, तो इसमें 180 जोड़ेंगे तब आपको यहाँ मिलेगा। ये सब वैल्यूज आप पहले निकाल लेना, ठीक। इसके लिए क्या करेंगे, साउथ और वेस्ट है, ये भी साउथ और वेस्ट, ठीक है। ये यहाँ पर 60 डिग्री दे दिया, 60 डिग्री है। हमें डब्ल्यूसीबी चाहिए, नॉर्थ से क्लॉकवाइज लेते हैं यहाँ से ये, तो आप इसमें भी 180 जोड़ना, ये मिल जाएगा। अगले में आपको नॉर्थ वेस्ट दे रखा है, नॉर्थ है ये वेस्ट होता है, इसके बीच में लाइन है, मतलब एंगल ये दिया है नॉर्थ से वेस्ट की तरफ 40 डिग्री 15 मिनट, ठीक है, 15 मिनट। इसमें क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक लेना होगा तो 360 में से इसको घटा देना तो ये मिल जाएगा। कर लेंगे, पहले डब्ल्यूसीबी में चेंज कर लेंगे सभी बच्चे, ठीक है, कर लेंगे सही बच्चे। अब देखो इतना टाइम नहीं है, पूरा प्रैक्टिस करें, कॉन्सेप्ट समझ गए, ठीक है। बच्चे आंसर पूछ रहे हैं, आंसर क्या है इसके, तो वो कैलकुलेशन करने में मुझे समय लग जाएगा, बाकी बुक में दे रखे हैं आंसर, तो अभी छोड़िए, आप सिर्फ कॉन्सेप्ट समझ गए ना, इतना काफी है। पेपर में आए तो आप कर लेंगे, उम्मीद है मुझे, ठीक है। ये करा दीजिए, मैं आपको थोड़ा आसान कर दूं इसको, ठीक है, थोड़ा आसान कर दूं ताकि बच्चे जो डर रहे हैं वो परेशान ना हो, थोड़ा आसान कर दूं, बस कर आप लीजिएगा, थोड़ा आसान कर दूं इसको। यहाँ मैं बियरिंग लिख रहा हूँ डब्ल्यूसीबी, यहाँ लिख देना, ये आपकी क्यूबी या आरबी सिस्टम है, ये ये रिड्यूस बियरिंग सिस्टम है, मैं इसको डब्ल्यूसीबी में चेंज करके दिखा दे रहा हूँ, बाकी आपको पहले जैसा हो जाएगा, हिंट दे दूंगा मैं। सबसे पहली लाइन देखिए क्या है, ये रफली करना है, नॉर्थ ईस्ट के बीच में बिल्कुल सेम रहेगा एंगल, एंगल सेम आएगा 30 डिग्री और 30 मिनट, इसमें कोई चेंजिंग नहीं। साउथ ईस्ट के बीच में अगला साउथ ईस्ट क्या है, साउथ इधर है, ईस्ट इधर है, ये लाइन दे रखी है, 45 है ये 45, हमें एंगल चाहिए ये वाला, तो ये एंगल कैसे निकलेगा, टोटल 180 में से इसे घटा दीजिए 45, जब आप 180 में से 45 घटाएंगे तो ये 5 बचा, 10 में से 5 गए 5, इधर हो गया 7, 7 में से 4 गए 3, 135 डिग्री आ गया। तो यहाँ पर एंगल आएगा आपका केवल 135 डिग्री, मिनट एक भी नहीं है, ठीक। इसके बाद अगला देखिए, अगला क्या निकलेगा, चालीस सात, साउथ वेस्ट है, साउथ वेस्ट, ये साउथ है, ये सॉरी ये साउथ है, ये वेस्ट है, कितना है 40, इधर को 40 डिग्री है और 30 मिनट है, यही है ना। हमें साउथ नॉर्थ से चाहिए क्लॉकवाइज, ऐसे करके यहाँ तक का एंगल ये, तो 180 ये होता है, 40 ये, तो 180 और 40 मिलकर कितना हो गया 220, तो आ जाएगा आपका 220 डिग्री और 30 मिनट, ठीक, सिंपल। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला इसमें भी फिर क्या दिया है, इसमें अगले वाले में, अगले वाले में आपको क्या दिया है बच्चे, अगले वाला जो है ये साउथ है और वेस्ट है, इसके बीच में दे रखा है यहाँ 60 डिग्री है पूरा 60, 180 में 60 जोड़ दीजिए 240 आ जाएगा, 180 में 60 जोड़ेंगे 240 डिग्री, ठीक है। लास्ट है आपका नॉर्थ वेस्ट के बीच में, नॉर्थ वेस्ट है ये, नॉर्थ वेस्ट का मतलब क्या है, नॉर्थ वेस्ट का मतलब है नॉर्थ ये है और वेस्ट ये है, लाइन आपकी यहाँ पर जाएगी, एंगल 40 डिग्री 15 मिनट, 40 डिग्री और 15 मिनट दिया है। आपको एंगल ये वाला चाहिए नॉर्थ से क्लॉकवाइज, ओवरऑल 360 होता है, 360 ये मिनट में दिया है ना, इसको आप ऐसे लिख देना तीन सौ उनसठ डिग्री और आप लोग 60 मिनट में लिख देना कितना, 40 डिग्री और 15 मिनट है। घटाएंगे तो 10 में से 5, 5 बचे, 5 में से गया 4 बचे, 45 तो मिनट आ गया, 9 और ये 1 और ये 3, 319 डिग्री बटा 319 डिग्री 45 मिनट, 319 डिग्री और 45 मिनट। ये मैंने आपके लिए आसान काम कर दिया, मैंने डब्ल्यूसीबी में निकाल दी सारी वैल्यूज, ठीक है, क्योंकि डब्ल्यूसीबी से मैं आपको सिखाता आ रहा हूं इसलिए प्लस माइनस का चक्कर खत्म हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, हिंट देता चल रहा हूं बस मैं। अब आपको क्या करना है, वही चीज सिग्मा एल बराबर जीरो यानी L one cos theta one plus L two cos theta two, ठीक, plus L three cos theta three plus L four, यहाँ कैपिटल लिखे थे मैंने, कोई बात नहीं, आप कैपिटल लिख लेना जो भी आपको सही लगे, क्योंकि मैंने यहाँ कैपिटल लिख दिया तो आप कैपिटल सिंबल यूज कर लेना, यहाँ पर सिंबल कैपिटल यूज कर लेना, ठीक है। L one, L two, L three, L four cos theta four, फिर एल फाइव और कॉस थीटा फाइव बराबर जीरो रखेंगे। अब यहाँ ये जो वैल्यू आपको दिख रही है ये वाली बेटा, ये सब theta one, theta two, theta three, theta four, theta five है ये वाली वैल्यू, और L one, L two, L three ये है। तो यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको एल वन प्लस या माइनस एल टू प्लस या माइनस एल टू और कॉस थीटा के साथ में, किसके साथ में, L one, L one cos, यहाँ पर कुछ एंगल वैल्यू होगी, कुछ भी थीटा की कुछ वैल्यू होगी, प्लस में यहाँ पर एल टू और कॉस, यहाँ भी थीटा की कुछ वैल्यू होगी। एल वन सपोज दूसरे नंबर पे था और एल टू जो था आपका कौन से नंबर पे था, पांचवें पर, थीटा फाइव। इस तरह से एक इक्वेशन आपको मिल जाएगी, एक इक्वेशन कॉस थीटा के पदों में एक इक्वेशन आपको ये मिल जाएगी इस तरह, समझ पा रहे हैं। अगली बार क्या करेंगे आप, सिग्मा डी बराबर जीरो लगाएंगे तो उसमें आपको क्या मिलेगा, L one sine theta one plus L two sine theta two plus L three sine theta three plus L four और साइन थीटा फोर और प्लस में L five sine theta five बराबर जीरो। जब आप इसको लगाएंगे तो यहां भी आपको दूसरी इक्वेशन मिलेगी, एल वन और sine theta two plus L two और कॉस थीटा फाइव बराबर जीरो, इसके रूप में दूसरी इक्वेशन मिलेगी। अब बस आपको यहाँ पर थोड़ी कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके एल वन एल टू निकालना है सिर्फ, ठीक है, हो जाएगा ना अब ये। अब आपको इन दोनों को सॉल्व करके सिर्फ एल वन एल टू निकालना होगा, थीटा सारे आपके पास है, यहाँ पर थीटा नहीं निकालना है। अब क्लियर है ना सर? साउथ वेस्ट डबल है किधर, साउथ वेस्ट और किधर है? हाँ तो क्या हो गया, डबल है तो आपने डबल हमने निकाल तो दिए। साउथ वेस्ट में दोनों में आपको एक सौ अस्सी से जोड़ गुणा करना था, मतलब जोड़ना था। कर लेंगे भाई, मैंने हिंट दे दिया आपको ये, अब आप कर लीजिएगा, मैं आगे चलता हूँ। खत्म हो गया आपका चैप्टर ये, फिर भी डेढ़ घंटा लग गया इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं, टेकोमेट्री सर्वे पर आते हैं। थोड़ा सा एक मिनट सांस ले लीजिए, ठीक है। थियोडोलाइट वो जो आपका ट्रावर्स था भाई खत्म हो गया, एक डेढ़ घंटे का था पूरा खत्म। मुस्कुराइए। अच्छा ट्रावर्स के क्वेश्चन पूछ लिए जाए तो कर लेंगे सब बच्चे? एक बार मुझे ऐसे करके थम्स अप दिखा दीजिए, मैं समझ जाऊंगा हाँ सब बच्चे क्वेश्चन कर लेंगे अगर ट्रावर्स पूछ लिया जाए न्यूमेरिकल तो। सब बच्चे कर लेंगे ना बेटा? बोलिए। मैं इसलिए आपसे कहता आ रहा था ट्रावर्स के न्यूमेरिकल में कोई दम नहीं है, अब बट ये है कि जब समझ नहीं आता तब थोड़ा हार्ड लगता है, लेकिन है बहुत आसान वो। आपकी बुक की लैंग्वेज थोड़ी टिपिकल दे रखी है, कोई भी न्यूमेरिकल सब्जेक्ट हुआ करे ना हमें बता दिया करो आप। इसमें जो आपका टेकोमीटर मैक्स टू मैक्स डेढ़ घंटे का टाइम लगेगा, मैक्स टू मैक्स डेढ़ घंटा पूरा खत्म कर देंगे डेढ़ घंटे में। बहुत बहुत धन्यवाद, सबको समझ आ गया, बहुत अच्छा, वेरी गुड। आयुष बहुत अच्छे, राजकुमार बहुत बढ़िया बेटा, सबको समझ आ गया, बहुत अच्छे, ओके। युद्ध ठाकुर, ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अब टेकोमेट्रिक सर्वे पे, ये इंपॉर्टेंट है, इसका क्वेश्चन पूछा जा सकता है पांच से दस नंबर में, ठीक है। चलिए टेकोमेट्री सर्वे पर आ जाते हैं। टेकोमेट्री सर्वे बड़ा प्यारा सा चैप्टर है जिसमें आपको टेकोमीटर के बारे में पढ़ना, गिने चुने पांच चार पांच टॉपिक पढ़ने हैं। टेकोमेट्री क्या है, टेकोमेट्री पूछे चाहे टेकोमेट्री सर्वे पूछे, एक ही मतलब है, ठीक है। सर क्या पूछ रहे हैं, एल का फॉर्मूला क्या है या आई का क्या पूछ रहे हैं, समझ नहीं पा रहे। इधर इंस्ट्रूमेंट पढ़ने हैं, इसके इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट इसमें केवल दो यूज होते हैं, एक तो आपका टेकोमीटर यूज होता है, टेकोमीटर जिसे आप कहते हैं, और दूसरा इसमें आपका लेवलिंग स्टाफ होता है जिसे हम टेकोमीटर स्टाफ कहते हैं, टेकोमीटर स्टाफ, ठीक है, या आप स्टेडिया स्टाफ कह सकते हैं, मतलब सीधे स्टाफ लिख रहा हूं मैं। एक स्टाफ यूज होता है इसमें, स्टाफ। दो उपकरण पढ़ने हैं आपको बस जो टेकोमेट्री में यूज होते हैं। मेथड पढ़ने, टेकोमेट्री के मेथड पढ़ने हैं, स्टेडिया सिस्टम बताना है टेकोमेट्री का, मेथड पूछे आपसे या प्रिंसिपल पूछे, एक ही मतलब है। और कुछ आपको एग्जाम्पल सॉल्व करने हैं न्यूमेरिकल प्रॉब्लम छोटी मोटी, बहुत छोटा सा चैप्टर है, जल्दी खत्म कर लेंगे एक डेढ़ घंटे में, ठीक है। शुरू करें भाई। कर्व को लेके कोई बच्चा परेशान ना हो, कर्व मैं जरूर पढ़ाऊंगा आपको, बिल्कुल निराश ना हो, ठीक है। अगर ये क्लास आपकी मैंने दो घंटे की रखी, मान लो ये सात तक खत्म भी हो गई तो एक दो घंटा रेस्ट करके फिर शुरू कर लेना रात को नौ बजे से दोबारा, लेकिन पढ़ाएंगे पूरा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या पढ़ना है, इंट्रोडक्शन पढ़ना है, टेकोमीटर और आपको लेवलिंग स्टाफ पढ़ना है जिसे स्टेडिया रॉड भी कहते हैं, प्रिंसिपल पढ़ना है आपको इसका, और बहुत आसान आसान से दो मेथड पढ़ने हैं। टेकोमेट्री क्या है, अब सामने ध्यान देंगे सब बच्चे, जल्दी जल्दी खत्म करते हैं।
हाँ कर्व के टेन ईयर के क्वेश्चन है बच्चे हमारे पास, कर्व के हैं टेन ईयर के क्वेश्चन, इसको जल्दी देखिए एक बार। इंट्रोडक्शन, टेकोमेट्री दूरी माप की एक सर्वेक्षण विधि है, पढ़ क्यों रहे पहले समझा दें। देखिए टेकोमीटर होता क्या है बच्चे, बहुत आसान चीज है टेकोमीटर। सब बच्चे सामने ध्यान देंगे। टेकोमेट्री पूछे चाहे टेकोमेट्रिक पूछे, टेकोमेट्री क्या है, ये भी सर्वे का एक मेथड है, ये भी सर्वे करने का एक मेथड है। इसके द्वारा आप क्या करते हैं बेटा, ये बिल्कुल जैसा आपका थियोडोलाइट था ना, जैसा थियोडोलाइट था वैसा ही होता है आपका टेकोमीटर, इस तरह का। इसके द्वारा भी कोई ग्राउंड है आपका, कोई भी ग्राउंड है, आप इस ग्राउंड में तीन चीज निकाल सकते हैं इसकी मदद से। आप इसकी मदद से क्या क्या निकाल सकते हैं, ध्यान देंगे मेरी बात पर, बहुत अच्छे से ध्यान देंगे सब बच्चे। इसकी सहायता से आप क्या निकाल सकते हैं, यहाँ आपका स्टाफ रखा हुआ है, जब आप यहाँ से किरण भेजते हैं, यहाँ से यहाँ से किरणें भेजते हैं इस पे, एक्चुअल में इससे तीन रेज निकलती हैं, एक लाइन ऑफ साइड जाती है बिल्कुल सीधी, दो आपकी स्टेडिया वायर्स होती हैं इस तरह से ऐसे जाती हैं। तो आप इसकी मदद से तीन चीज निकाल सकते हैं, एक तो इंस्ट्रूमेंट से लेके और लेवलिंग स्टाफ तक की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, एच डी लिख रहा हूं लिख रहा हूं मैं हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। दूसरा आप यहाँ इसकी वर्टिकल डिस्टेंस निकाल सकते हैं, स्टाफ की वर्टिकल डिस्टेंस भी निकाल सकते हैं इसकी मदद से। तीसरा आप इसकी मदद से इस पॉइंट का जो आर एल होता है, आर एल, इस पॉइंट का आर एल भी ज्ञात कर सकते हैं। R L, vertical distance, horizontal distance, ये सारी चीजें आप इसकी मदद से निकाल सकते हैं। ठीक है, समझ पा रहे हैं? चलिए अब देखिए क्या नाम है इनका, अंकुल, अंकुल प्रताप सिंह, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए टेकोमेट्री दूरी माप की एक सर्वेक्षण विधि है, ये सबको समझ आ गया। क्या दूरी नापने की है कि बेटा ये मेथड है, क्योंकि इससे हम हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों दूरी नाप लेते हैं। जिस जिसमें क्षेत्र में स्थित वस्तुओं के उपकरण स्टेशन से, ये उपकरण स्टेशन है ना, यहां से क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दूरी, ये क्षैतिज दूरी है, ये ऊर्ध्वाधर दूरी, दोनों दूरी को नापते हैं। किसके द्वारा? प्रकाशीय अवलोकन के द्वारा, ऑप्टिकल ऑप्टिकल मेथड के द्वारा निकालते हैं। मतलब इसमें ओडीएम का यूज होता है, ऑप्टिकल डिस्टोमीटर लगा होता है इसके अंदर, जो प्रकाशीय विधि है, यानी इसमें ऑप्टिकल लेंस के द्वारा आप दूरी मेजर करते हैं। यानी ये ऊंचे नीचे जहां पर गड्ढा हो ना, वहां पर आप दूरी नाप लेंगे बहुत आराम से। इसमें प्रकाशिक लेंस होता है जिसकी मदद से दूरी निकाल लेते हैं, जिसे एनालिटिक लेंस कहते हैं। तो ये तो समझ गए आप इंट्रोडक्शन में क्या, कि जो टेकोमीटर है आपका, ये दूरी नापने की ही एक विधि है, सर्वेक्षण विधि है। इसमें जो हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस और वर्टिकल डिस्टेंस नापते हैं, ये ओडीएम के द्वारा नापते हैं, यानी प्रकाशीय अवलोकन द्वारा निर्धारित करते हैं। जिस उपकरण से हम दूरी नापते हैं उसको हम लोग कहते हैं बेटा टेकोमीटर। जी उपकरण आपका क्या है, टेकोमीटर है। और दूरी मापन की इस प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं टेकी टेकोमेट्रिक सर्वे। दूरी मेजर करने का जो प्रोसेस है इसको टेकोमेट्रिक सर्वे कहते हैं।
ये तो डेफिनेशन थी सिंपल सी, सब बच्चे लिख देंगे इसके बारे में। टेकोमेट्री क्या है? टेकोमेट्री दूरी नापने का एक सर्वेक्षण विधि है। इसमें हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस और वर्टिकल डिस्टेंस को प्रकाशीय अवलोकन द्वारा ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है। और हम जिस उपकरण से दूरी नापते हैं वो टेकोमीटर होता है, और दूरी नापने का पूरा प्रोसेस जो है वो टेकोमेट्रिक सर्वे होता है। क्लियर हुआ? अब यहाँ देखिए, अभी क्या बताया, इसे प्रकाशीय दूरी मापने की विधि भी कहते हैं, इसको हम ओडीएम भी कहते हैं, ठीक है। प्रकाशीय दूरी समझ रहे हैं ना, ऑप्टिकल डिस्टेंस मेथड भी होता है आपका ये, ऑप्टिकल डिस्टेंस मेजरिंग मेथड। यह दूरी मापने का एक त्वरित तरीका है। त्वरित मतलब बहुत जल्दी इससे दूरी नाप सकते हैं भाई। इसमें सारा काम ऑप्टिकल से होगा तो जल्दी हो जाएगा, हाथ से नापना नहीं है आपको, रीडिंग देख, देखनी है सिर्फ। लंबी दूरी के मापन कार्य में इसकी परिशुद्धता जो होती है वो चैन से कुछ कम हो जाती है अगर आप बहुत लंबी दूरी नापते हैं तो, ठीक। आगे सुनेंगे, ऊबड़ खाबड़ इलाकों में जो आपके अंडुलेटिंग एरिया होते हैं ना, ऊंचे नीचे इस तरह के ऐसे, वहां पर दूरी नापने के लिए सबसे बेस्ट है ये, क्योंकि ऑप्टिकल लेंस से इसमें दूरी नाप रहे हैं। जलग्रस्त क्षेत्रों में, गहरे गड्ढों में जहां दूरियों को चैन से सही सही नहीं नापा जा सकता, वहां पर टेकोमीटर आपका संतोषजनक रहता है। टेकोमेट्री क्षेत्र के समोच्च नक्शे, कंटूर मैप बनाने में भी यूज होता है। इसका स्थलाकृति सर्वे जो टोपोग्राफी सर्वे होता है इसमें भी बहुत यूजफुल है ये। इसका जो सबसे ज्यादा यूज होता है वो सड़कों, रेल मार्गों और जलाशयों, इनके ग्राफीय सर्वेक्षण में ज्यादा यूज किया जाता है। तो यहाँ मैंने आपको इसकी डेफिनेशन बता दी, दूरी कैसे नापते हैं इसमें ये भी बता दिया, और ये कौन कौन सी जगह पे यूज होता है ये भी बता दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लें अब, समझ गए सब बच्चे इसको। इसके बाद आगे देखेंगे। ये आपको मैं यहाँ इंस्ट्रूमेंट दिखा रहा हूँ, इसमें जो इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं, दो इंस्ट्रूमेंट केवल यूज होते हैं, एक टेकोमीटर है। टेकोमीटर बिल्कुल थियोडोलाइट के जैसा ही है, बस इसमें अंतर इतना है, थियोडोलाइट जो था ना, ध्यान दीजिए मेरी बात पर, ये क्या है टेकोमीटर, बेटा टेकोमीटर जो होता है ना, एक तरह का आपका ट्रांजिट थियोडोलाइट है। क्या है ये? एक तरह का ट्रांजिट थियोडोलाइट ही होता है। ये भी एक तरह का ट्रांजिट थियोडोलाइट है, लेकिन जो आपका ट्रांजिट थियोडोलाइट था उसके अंदर जो आपका डायाफ्राम होता था, आप सबको पता है थियोडोलाइट है तो दूरबीन जरूर होगी, थियोडोलाइट है तो दूरबीन होगी होगी अवश्य होगी दूरबीन। ये मान लीजिए दूरबीन है, ठीक है। अब ये दूरबीन है तो इस दूरबीन में आपको पता है ये आई पीस है, सपोज आई पीस, आई पीस के पास में एक डायाफ्राम होता है, यहाँ पर डायाफ्राम, यहाँ पर इसमें क्रॉस हेयर होते हैं। तो जो टेकोमेट्रिक थियोडोलाइट होता है इसके डायाफ्राम में सिर्फ दो तरह के क्रॉस हेयर होते हैं, एक वर्टिकल वाले, दूसरे हॉरिजॉन्टल वाले। समझ पा रहे हैं? केवल थियोडोलाइट की बात करें तो। वहीं अगर मैं बात करूं टेकोमीटर की, किसकी बात करूं? टेकोमीटर की। ये जो दिख रहा है आपको, ये क्या बच्चे, ये टेकोमीटर है।
ये आपका टेकोमीटर है, उपकरण जो दिख रहा है। इसमें जो आपका डायाफ्राम होता है बेटा, इसका डायाफ्राम कुछ इस तरह का होता है, ऐसा। मैं थोड़ा अच्छा सा ले लेता हूं। इसका डायाफ्राम सपोज मानिए ये है, ठीक। जब डायाफ्राम ये है तो इसमें जो क्रॉस हेयर्स होते हैं, इसमें कुछ इस तरह के क्रॉस हेयर होते हैं। दो तो जैसे इसमें थे वैसे ही होंगे, दो तो ये होंगे ही होंगे, एक वर्टिकल वाला और दूसरा दूसरा हॉरिजॉन्टल वाला। दूसरा कौन सा? हॉरिजॉन्टल वाला। ये तो होंगे ही, जैसे थियोडोलाइट में थे वैसे इसमें भी होंगे। लेकिन इसमें एक्स्ट्रा क्या होता है, इसमें एक्स्ट्रा होते हैं, ये जो आपको हॉरिजॉन्टल वाला क्रॉस हेयर था ना, इससे समान दूरी पर ऊपर की तरफ भी एक और एक्स्ट्रा यहाँ पर वायर लगा होगा, एक दूसरा यहाँ लगा होगा। तो ये जो वायर लगे हुए हैं इन्हें हम लोग कहते हैं स्टेडिया वायर। ये क्या है बेटा, ये आपके स्टेडिया वायर होते हैं। ये जो आप देख पा रहे हैं क्या है, ये है स्टेडिया वायर। स्टेडिया वायर होते हैं ये वाले, यानी दो तार लगे हुए हैं, ये भी और ये भी, ये भी आपका स्टेडिया वायर है। समझ आ रहा है सभी बच्चों को ये चीज? तो इसमें दो एक्स्ट्रा स्टेडिया वायर होते हैं। होता ये भी ट्रांजिट थियोडोलाइट ही है, लेकिन इसका जो डायाफ्राम होता है ये टेकोमीट्री का डायाफ्राम है बच्चे, इसे हम लोग डायाफ्राम बोलते हैं, डायाफ्राम, ठीक है। ये जो डायाफ्राम होता है जिसे आप बिंब पार्ट कहते हैं हिंदी में, इसमें दो एक्स्ट्रा वायर लगे होते हैं, एक नीचे स्टेडिया वायर, ऊपर भी स्टेडिया वायर, दो स्टेडिया वायर हैं और दो क्रॉस हेयर हैं। इन स्टेडिया वायर के बीच की जो दूरी है ना ये वाली, ये स्टैंडर्ड रहती है, ये इनके बीच की दूरी स्टैंडर्ड होती है, जिन्हें हम स्टैंडर्ड डिस्टेंस कहते हैं। इस दूरी को क्या कहते हैं, स्टैंडर्ड डिस्टेंस कहते हैं। सबको समझ आ रहा है इसके बारे में? टेकोमीटर सबको समझ आ रहा है भाई? ठीक है, सबको समझ आ रहा है ये। इसमें वर्टिकल सर्किल भी होता है? नहीं नहीं, देख लीजिए कहीं दिख रहा है आपको? ये आपका डिजिटल थियोडोलाइट है, एक तरह का ट्रांजिट थियोडोलाइट है, मतलब इसका मॉडिफाई रूप है। इसमें आपको स्टेडिया वायर्स देखने को मिलते हैं। पढ़ लीजिए इसके बारे में। तो टेकोमीटर सर, अच्छा एक चीज बता दें आपको, ये तो समझ गए आप लोग, ये तो समझ ही गए टेकोमीटर था ये। दूसरा ये आपको दिख रहा है, इसे हम स्टेडिया रॉड कहते हैं। तो ये दो उपकरण होते हैं, इसमें टेकोमीटर यूज होता है और स्टेडिया रॉड यूज होती है। अब देखिए, सबसे पहले आप इंस्ट्रूमेंट की बात करें तो आपको बता ही दिया, एक तो इसमें टेकोमीटर होता है, दूसरा स्टेडिया छड़ होती है, जो लेबलिंग स्टाफ या स्टेडिया रॉड। लेबलिंग स्टाफ जो हम लेबल करते हैं, लेबल लेबलिंग चैप्टर पढ़ा था, उसमें जो स्टाफ था वही वाला ये है, ठीक। चलिए, यस होता है, यस सर होता है नहीं होता, चलो होता है नहीं होता उसे छोड़ो, आप इसे समझो पहले, वर्टिकल सर्कल छोड़ो, इसे समझो, जरूरी है आपके लिए। टेकोमीटर के बारे में आपको समझा ही दिया, वही लिखना है same to same. Tachometry survey में एक साधारण यानी टेकोमेट्री सर्वे जो होता है, इसमें एक साधारण संक्रामी यानी ट्रांजिट थियोडोलाइट प्रयोग में लाया जाता है। इसमें भी एक ट्रांजिट थियोडोलाइट प्रयोग में लाया जाता है, जिससे हम स्टेडिया ता, स्टेडिया तार वाला, कौन सा वाला, जिसमें स्टेडिया तार वाला एक स्टेडिया डायाफ्राम होता है, ठीक है, स्टेडिया डायाफ्राम होगा इसमें।
इस प्रकार के थियोडोलाइट को हम टेकोमीटर कहते हैं, यानी एक ऐसा ट्रांजिट थियोडोलाइट जिसका जो डायाफ्राम होता है वो कैसा डायाफ्राम होगा, स्टेडिया डायाफ्राम होगा। आपको दिखाया था ना इसका डायग्राम, ये डायाफ्राम है, गोल सर्कल जो दिख रहा है आपको, इसमें ये आपके क्रॉस हेयर्स थे, ये वाले, ये क्रॉस हेयर्स हैं। अब जो हॉरिजॉन्टल वाला क्रॉस हेयर है, ये हॉरिजॉन्टल वाला क्रॉस हेयर है, इससे समान दूरी पर एक तो ऊपर बिल्कुल इसके समांतर और एक नीचे, इसमें दो स्टेडिया लगे होते हैं। ऊपर वाले को अपर स्टेडिया कहते हैं, नीचे वाले को लोअर स्टेडिया। दो स्टेडिया हैं, दो क्रॉस हेयर हैं। ये समझ आ गया सभी को। तो ऐसा वाला ट्रांजिट थियोडोलाइट जिसमें स्टेडिया डायफ्राम होता है उसे हम लोग टेकोमीटर कहते हैं, ठीक है, इसे टेकोमीटर कहते हैं। आगे सुनेंगे, जो आपका स्टेडिया डायफ्राम है इसमें इसके क्षैतिज क्रॉस तंतु, ये वाला जो हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर है, ये वाला कौन सा वाला, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर, ये जो दिख रहा है आपको हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर से समान दूरी पर, कैसी दूरी पर बच्चों, हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर से समान दूरी पर, ऊपर भी नीचे भी, ठीक है। तो क्रॉस तंतु मतलब होता है क्रॉस हेयर, तो हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर के ऊपर एंड नीचे समान दूरी पर एक अतिरिक्त तार लगा होता है, अतिरिक्त तार लगी होती है। ये दोनों तार जो होती है आपकी, ये स्टेडिया तार, ये दोनों स्टेडिया तार उसी रिंग पे लगी होती है, इसी वाले डायाफ्राम पे लगी होती है, जिस पर कि आपका क्षैतिज और वर्टिकल वाला क्रॉस हेयर है। ये क्रॉस हेयर वर्टिकल है, ठीक है। अतः ये सब जो होते हैं ये एक ही वर्टिकल प्लेन में होते हैं। इन दोनों तारों के बीच की जो दूरी होती है, ये वाली डिस्टेंस, ये ये दूरी, ये स्टैंडर्ड दूरी होती है, मानक दूरी होती है, ठीक है। मध्य की ऊर्ध्वाधर दूरी एक मानक दूरी होती है। इन स्टेडिया के संदर्भ में ही हम लोग किसी भी दूर स्थित लक्ष्य के उपकरण से दूरी ज्ञात करते हैं। हमने कहीं पे भी अगर इंस्ट्रूमेंट अपना सेट कर लिया तो वहां इंस्ट्रूमेंट से क्या करेंगे, इसकी मदद से ही वहां की दूरी निकालेंगे किसी भी ऑब्जेक्ट की। क्लियर? चलिए आगे बढ़े। अब समझ गए सब बच्चे, टैकोमीट्री समझ गए अब क्या होता है, टैकोमीट्री सर्वे समझ गए क्या होता है। इसमें दो उपकरण होते हैं, टैकोमीटर आप समझ ही गए, ये ट्रांजिट थियोडोलाइट ही होता है बस उस, उसमें इसमें जो डायाफ्राम होता है ये डायाफ्राम स्टेडिया डायाफ्राम होता है, जिसमें हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर से समान दूरी पर ऊपर नीचे आपके स्टेडिया लगे होते हैं। क्लियर है सबको? ये इंग्लिश वर्जन भी है इधर, ठीक है। अब आपका यहाँ पर थोड़ी सी दूरबीन की बात कर लेते हैं, इसकी दूरबीन जो होती है, इसी उपकरण की दूरबीन की बात कर लेते हैं। जो आपका स्टेडिया सर्वे है, इसमें तीन प्रकार की दूरबीन प्रयोग में लाई जाती है, तीन प्रकार की दूरबीन। पहली होती है एक्सटर्नल फोकसिंग वाली, जो बाहर को निकल के थोड़ा सा फोकस करती है। दूसरी इंटरनल फोकसिंग टेलीस्कोप होती है, अंदर ही फोकसिंग होती है इसमें। तीसरी होती है हमारी एक्सटर्नल फोकसिंग एनालिटिक टेलीस्कोप, जो आपकी ये वाली है, यानी एक्सटर्नल फोकसिंग मतलब ये बाहर फोकसिंग करेगी, लेकिन इसमें जो लेंस यूज होगा वो एनालिटिक लेंस होगा। एनालिटिक लेंस यूज होता है इसमें। एनालिटिक लेंस जो होता है ना, आगे आएगा, इसमें एक एडिटिव कांस्टेंट होता है सी, उसकी वैल्यू को जीरो कर देता है, ठीक है। तो इसमें एक्सटर्नल फोकस फोकसिंग वाली एनालिटिक टेलीस्कोप होती है, जिसे हम पोर्स टेलीस्कोप कहते हैं। पोर की टेलीस्कोप है ये, तो यही वाली टेलीस्कोप यूज होती है, यही वाली तीसरी वाली जो टेलीस्कोप है ना, ये आपके टेकोमीटर में यूज होती है, ऊपर वाली दोनों ट्रांजिट में यूज हो रही थी, ठीक है। जिस थियोडोलाइट में बाह्य फोकसन दूरबीन होती है, बाह्य फोकसन दूरबीन, और उसे स्टेडिया थियोडोलाइट कहते हैं, और जिसमें एनालिटिक दूर, दूरबीन भी होती है, वो आपकी यहाँ पर यूज हो जाती है। स्टेडिया थियोडोलाइट तो है ही आपकी, स्टेडिया थियोडोलाइट के साथ में जिसमें एनालिटिक दूरबीन भी लगा दी आपने, ये वाली, तो ये आपकी टेकोमीटर में यूज होती है, ठीक है। तीन तरह की दूरबीन होती है जिनमें से लास्ट वाली यूज होगी। क्लियर हुआ? चलिए इसके बाद आगे समझेंगे आप अब करेक्टरिस्टिक्स क्या है टेकोमीटर के। अभी हम उपकरण की ही बात कर रहे हैं, पहले हमने उपकरण समझ लिया, पहले उपकरण समझ लिया, अब इसके बाद इसके कुछ लक्षण समझेंगे टेकोमीटर के क्या क्या गुण हैं। तो बहुत सिंपल सिंपल से गुण हैं इसके। दो गुण तो आप लोग सब ये याद रखना कि इससे जो आपका टेकोमीटर होता है ना, इसके द्वारा जो आपका एडिटिव कांस्टेंट होता है, एक कांस्टेंट होता है एडिटिव कांस्टेंट, इसकी वैल्यू जीरो रहती है। एक होता है मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, इसकी वैल्यू हंड्रेड होती है। ये लक्षण है आपके टेकोमीटर के, टेकोमीटर के लक्षण है ये भी। इसे हम लोग एडिटिव कांस्टेंट कहते हैं, योज्म गुणांक, और ये आपका मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट होता है, गुणांक जो आपका मल्टीप्लाई मतलब गुणा वाला जो गुणांक होता है, ठीक है। तो पहला तो ये लिखा है दूरबीन में जो गुणज स्थिरांक होता है मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, कितनी है इसकी वैल्यू हंड्रेड, इसका मान हंड्रेड होता है, के बराबर कितना होता है हंड्रेड। सबको समझ आया पहला लक्षण। दूसरा जो आपका इसमें क्षैतिज अक्ष होता है, अक्ष क्षैतिज रेखा यानी एक्सियल हॉरिजॉन्टल लाइन जो होती है वो दूसरी दोनों रेखाओं के ठीक बीच में होनी चाहिए। डेट मीन्स यहाँ पर अभी अभी आपको बताया इसकी जो दूरबीन होती है, इसकी दूरबीन में जो आपका डायाफ्राम होता है बच्चे, वो डायाफ्राम में एक तो हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर है, एक वर्टिकल, इससे बराबर दूरी पर ऊपर नीचे स्टेडिया वायर होते हैं। तो यहाँ से तीन रेज निकलती हैं, एक तो बीच में से जाएगी ऐसे ऐसे, और दो आपकी एक ऊपर से ऐसे जाएगी यूं ऐसे, और एक आपकी इधर से ऐसे जाएगी। ये आपकी अपर स्टेडिया की वजह से, ये लोअर स्टेडिया की वजह से, और ये आपकी जो आपका बीच वाला लाइन ऑफ साइड कहते हैं इसे हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर था, उससे जाएगी। तो यहाँ ये कह रहा है कि जो आपकी एक्सियल हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, ये वाली लाइन, ये दूसरी दोनों रेखाओं के बिल्कुल बीच में होनी चाहिए। यहाँ पर ये जो लाइन है ये वाली बिल्कुल बीच में होगी, दोनों ऊपर और नीचे वाली लाइन के बिल्कुल बीच में, ठीक है, ये भी समझ गए। तीसरा क्या है, इसमें कौन सा लेंस यूज होता है, इसकी दूरबीन में एनालिटिक लेंस यूज होता है। एनालिटिक लेंस क्या होता है, एक ऐसा लेंस जो सी की वैल्यू को जीरो कर देता है। आप ये भी इसमें जोड़ सकते हैं। अगला पॉइंट, एनालिटिक लेंस जो होता है इसके द्वारा क्या हो जाता है, एडिटिव कांस्टेंट, दो कांस्टेंट हो गए, एक तो मल्टीप्लाई कांस्टेंट है के, और एक आपका सी होता है जिसे हम एडिटिव कांस्टेंट कहते हैं। एड मतलब जोड़ना, additive constant, additive constant C. तो एनालिटिक लेंस जो होता है उसकी वजह से एडिटिव कांस्टेंट सी की वैल्यू जीरो रहती है, ठीक। ये पॉइंट भी आप इसमें लिख सकते थे। अगला लक्षण अगर आप बढ़ाना चाहते हैं एक तो, ठीक। अगला जो दूरबीन का आवर्धन होता है, दूरबीन का आवर्धन समझते हैं बेटा, आवर्धन मतलब मैग्निफिकेशन, किस चीज को जूम करना, ठीक है, साफ दिखा देना। तो ये इसके डाया का 20 से 30 गुना होना चाहिए, ठीक, इसमें जो आपका अभिदृश्यक लेंस होता है, ऑप्टिकल लेंस, अभिदृश्यक लेंस मतलब यही वाला लेंस है, लेकिन इसको क्योंकि जो ऑब्जेक्ट लेंस लगा होता है ना, इसलिए इसको कह देते हैं अभिदृश्यक लेंस। 35 से 40 एम एम व्यास का होना चाहिए ताकि ये बहुत ज्यादा पर्याप्त आपका बिंब बना दे, जो आपको इमेज दिखाई दे वो साफ साफ दिख जाए। इसके लिए ऑप्टिकल लेंस का व्यास लगभग 35 से 40 एम एम होता है। और एक है पॉइंट इसमें, नेत्रिका की आवर्धन क्षमता भी अच्छी होनी चाहिए ताकि दूरी पर रखे हुए हम स्टाफ का निशान जो है पढ़ सकें। ये इसके पांच छह कुछ लक्षण थे जो आप सबको याद रखने थे, ठीक है। चलिए इसके बाद आते हैं आपका लेवलिंग स्टाफ। बेटा लेवलिंग स्टाफ जो होता है, अब चूंकि टैकोमीटर पढ़ रहे हैं तो इस लेवलिंग स्टाफ को यहाँ पर हम कह देंगे स्टेडिया रॉड। लेवलिंग स्टाफ क्या है आपने सबने पढ़ा था। लेवलिंग स्टाफ एक इस तरह की रॉड होती है ना, सीधी रॉड, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं लेवलिंग में रीडिंग्स जिसके ऊपर पढ़ते थे, इस पे हमारे निशान बने होते हैं रीडिंग्स के, इस पे दूरी के निशान बने होते हैं। लेकिन अगर आपको कम ऊंचाई तक की दूरी मेजर करनी है तब तो आप लेवलिंग स्टाफ का यूज कर लेंगे। लेकिन अगर आपको 100 मीटर से भी ज्यादा ऊंचाई वाली दूरी मेजर करनी हो, 100 मीटर से ज्यादा की, तो उस केस में आप लोग स्टेडिया रॉड का यूज करते हैं। इतना सा बेसिक अंतर है। स्टेडिया रॉड में ना दो तरह के चिन्ह बने होते हैं। एक तो ऐसे चिन्ह बने होंगे जिन पर लीस्ट काउंट आपका कम होगा, कितना होगा लीस्ट काउंट, शायद पांच एम एम ये रहा। दूसरे पे दूसरा एक ऐसा होगा इसमें जिसपे दस एम एम लीस्ट काउंट होगा, जिसका दो तरह के चिन्ह बने होते हैं इसमें। तो पहला समझ गए आप, स्टेडिया रॉड जो होती है वो लेवलिंग स्टाफ की भांति सिमटी हुई होती है। जैसे आप लेवलिंग स्टाफ जो होता है इसको फोल्ड कर लेते हैं ना, हम खोल दो तो बहुत बड़ा हो जाता है, फोल्ड कर दो छोटा हो जाता है। तो वैसे ही जो आपका स्टेडिया रॉड होता है ये भी फोल्डिंग वाला ही होता है। फोल्डिंग प्रकार की लगभग ये तीन से पांच मीटर लंबी छड़ होती है। छड़ की लंबाई तो तीन से पांच मीटर ही है, लेकिन ये सौ सौ मीटर तक की दूरी को मेजर कर देती है। स्टेडिया रॉड जो है लेवलिंग स्टाफ की तरह फोल्डिंग प्रकार की एक तीन से पांच मीटर लंबी छड़ होती है। इस पर जो अंशांकन होते हैं ना, ग्रेजुएशन, वो दो प्रकार की होती है। ग्रेजुएशन इसमें दो प्रकार की होती है। एक तो छोटी दूरी को मेजर करने के लिए, छोटी दूरी को जो मेजर करने के लिए इसमें निशान बने होते हैं, उसका न्यूनतम भाग जो होता है, लीस्ट काउंट जिसे कहते हैं, वो पांच एम एम होता है। मीटर में करेंगे तो जीरो पॉइंट डबल जीरो पांच मीटर, यानी पांच एम एम लीस्ट काउंट होता है छोटी दूरी नापने वाले निशानों का। दूसरा इसमें दूसरा निशान होता है लंबी दूरी नापने के लिए, इसका लीस्ट काउंट दस एम एम होता है। दस एम एम मतलब एक सेंटीमीटर, जिसको जीरो पॉइंट जीरो वन मीटर कह देंगे, ठीक है। इसके भागों वाली छड़ काम में लाई जाती है। अब अगर आप 100 मीटर तक की क्षैतिज दूरी निकाल रहे हैं, क्षैतिज दूरी समझते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस 100 मीटर तक की, तो उसके लिए तो जो आप यूज कर रहे थे स्टाफ वो लेवलिंग स्टाफ ही रहेगा। हम शायद गलती से ऊंचाई बोल दिए थे, क्षैतिज दूरी होती है बच्चे। 100 मीटर तक की क्षैतिज दूरी अगर आप मेजर कर रहे हैं तो उसमें जो स्टाफ आप यूज करेंगे वो लेवलिंग स्टाफ यूज कर लेंगे। लेकिन अगर आप इससे भी ज्यादा दूरी मेजर करते हैं तो आपको स्टेडिया रॉड का यूज करना होता है। ये उपकरण हो गए आपके टैकोमेट्री सर्वे के, ठीक है।
समझ गए सब बच्चे? चलिए आगे आ जाइए। इसके बाद प्रिंसिपल क्या है स्टेडिया रॉड का, इसका स्टेडिया रॉड का नहीं टैकोमीट्री का। अभी तक हमने टैकोमीटर सर्वे क्या है ये समझ लिया, उपकरण समझ लिए दोनों इसके, टैकोमीटर भी समझ लिया और स्टेडिया रॉड भी समझ लिया। टैकोमीटर जो होता है आपका, इस टैकोमीटर में जो लक्षण होते हैं वो भी हमने इसके समझ लिए। अब इसका प्रिंसिपल है जो बहुत आसान सा प्रिंसिपल है, बहुत आसान प्रिंसिपल है इसका, समझा दे बेटा। bteup बोर्ड स्क्रिप्टेड है, हाँ तो इसमें क्या दिक्कत है? वॉइस आगे पीछे हो रही है? नहीं, ऐसा लग रहा होगा आपको। अब बहुत टाइम नहीं, बस आधा घंटा मुश्किल से लेंगे, पूरा खत्म कर देंगे। अभी तो ये टैकोमीटर आपका आधे घंटे ही हुआ है, थोड़ा सा और देख लीजिए एक बार, बताएंगे वॉइस की प्रॉब्लम तो नहीं हो रही? बहुत अच्छे, एक बच्चे ने लिख भी दिया, पक्षी राज ने लिख दिया फॉर्मूला प्रिंसिपल का, इसका प्रिंसिपल क्या है, इसके प्रिंसिपल का फॉर्मूला एक बच्चे ने लिख भी दिया भाई, बहुत बढ़िया। बेटा समझाएं प्रिंसिपल इसका, सब बच्चे तैयार हैं समझने के लिए? सब ठीक है, ओके। चलिए बेटा आप शुरू करेंगे। प्रिंसिपल इंपोर्टेंट है इसका, थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे सब बच्चे, बहुत ध्यान से समझेंगे सभी बच्चे। देखिए आपके पास यहाँ पर एक उपकरण जो आपका टैकोमीटर है, सब बच्चे ध्यान देना बेटा बहुत ध्यान से। ये हमने ट्राईपॉड के ऊपर सेट कर लिया, जैसे थियोडोलाइट को हम सेट करते थे सेम वैसे ही हमने इसको भी सेट कर रखा है। एक मिनट, यस, हमने इसको यहाँ पर सेट कर लिया। यह है आपका टैकोमीटर, ठीक। अब इस टैकोमीटर से आपको पता है, इस टैकोमीटर में जो आपका डायाफ्राम होता है बच्चे, इस टैकोमीटर के अंदर जो आपका डायाफ्राम लगा होता है, इस डायाफ्राम के अंदर आपको पता है एक आपका हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर है, एक वर्टिकल क्रॉस हेयर है और दो आपके स्टेडिया वायर होते हैं, ये वाले दोनों। एक स्टेडिया वायर ये है, दूसरा ये है। तो इन दोनों स्टेडिया वायर से आपकी रेज निकलती है, रेज मतलब किरणें निकलती हैं यहाँ से। तो यहाँ से किरणें निकाल देते हैं। उससे भी पहले आपने क्या किया, किरणें निकालने से पहले आपने यहाँ पर स्टाफ रख लिया इसके सामने, यहाँ पर आपने लेवलिंग स्टाफ रख दिए। एक स्टाफ सपोज आपने यहाँ पर रखा, ध्यान से देखते चलेंगे। दूसरा स्टाफ आपने इसके पास यहाँ रखा, ठीक। एक और स्टाफ आपने यहाँ रख दिया। यहाँ आपने कुछ आगे अलग अलग लंबाई पर कुछ स्टाफ रखे हुए हैं। एक स्टाफ ये रखा था, ये आपके स्टाफ कह दो चाहे स्टेडिया रॉड कह दो ये।
अब आपको यहाँ से देखना है इनको। जब आप यहाँ से देखेंगे, थोड़ा ध्यान देना सभी इंटरेस्ट के साथ। यहाँ से जब आप देखेंगे, बिल्कुल सेंटर से देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका डायफ्राम है ना ये, तो यहाँ से दो लाइन निकलेंगी। एक तो आपकी लाइन जाएगी ऊपर की साइड में यूँ ऐसे जा रही है ये, ऐसे, ठीक है, यहाँ तक मान लीजिए गई। दूसरी लाइन आपकी जाएगी यहाँ से ये ऐसे। ये सब बच्चों को समझ आ रही है? अच्छा, इसको और आगे तक ले जाइए काटते हुए, ऊपर वाली लाइन को भी आप आगे तक ले जा सकते थे, इस लाइन को आप और आगे तक ले जा सकते थे यूँ इस तरह से, ऐसे काटती हूँ, चाहे जितनी आगे तक ले जाइए कोई दिक्कत नहीं इसमें। दूसरी आप ये ले गए लाइन, ध्यान देंगे सब बच्चे, बहुत ध्यान से समझेंगे, ठीक है। ये इस तरह से आपके यहाँ से क्या है, रेज निकल के जा रही है, रेज, किरणें जिन्हें कहते हैं आप। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक पॉइंट आपका यहाँ पर कट हो रहा है, ये वाला, इस वाले लेवलिंग स्टाफ को यहाँ पर कट कर रहे हैं ये, और इस स्टाफ को यहाँ पर कट कर रहे हैं। तो ये जो आपकी रेज निकली है, ये स्टेडिया वायर की रेज थी ना, ये वाला क्या आपका स्टेडिया वायर होता है, स्टेडिया वायर, नीचे वाला भी स्टेडिया वायर होता है। जब ये स्टेडिया वायर की रेज यहाँ पर पहले स्टाफ को काट रही है, तो या तो आप इसको स्टाफ इंटरसेप्ट कह दो, या फिर इसको हम लोग स्टेडिया इंटरवल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इसको? Stadia, stadia, stadia interval, interval, ठीक है। इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एस से, किससे? एस से। तो यहाँ पर पहले जगह पर जो हमें एस मिल रहा है, ये हो गया आपका यहाँ से यहाँ तक, इसको हम लोग एस वन कह देंगे। आप यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ पर जो आपका स्टेडिया इंटरवल है वो ज्यादा मिल रहा है, एस टू दिख रहा है ना, ज्यादा मिल रहा है। तीसरा जो यहाँ पर आपको मिल रहा है ये वाला, ये ये कितना मिल रहा है, इसे कह दीजिए एस थ्री मिल रहा है, एस थ्री। ये हो गया आपका यहाँ से यहाँ तक एस थ्री। ये बात सभी बच्चों को समझ आई, ये आपके स्टेडिया इंटरवल हो गए तीनों। अब आपने क्या किया, अब आपका नीचे जो उपकरण था ना बच्चे, इस इंस्ट्रूमेंट से और आपने यहाँ से, इस इंस्ट्रूमेंट से आपने क्षैतिज दूरी ले ली। इंस्ट्रूमेंट ये है, यहाँ से आपने एक क्षैतिज दूरी ये वाली ले ली, ठीक है। इसके बाद आपने दूसरी क्षैतिज दूरी यहीं से और दूसरे स्टाफ तक ले ली यहाँ तक, ये तीसरी क्षैतिज दूरी आपने यहीं से इस उपकरण से ही, ठीक है, उपकरण से आपने और यहाँ तक ले ली। ये आपके पास तीन अलग अलग दूरियाँ हैं। पहली दूरी जो है आपकी, इसको आपने कह दिया डी वन है, ये वाली दूरी डी वन, यहाँ से यहाँ तक जो थी ये, ये दूरी डी वन है। दूसरी जो दूरी है इसको आपने कह दिया डी टू है, यहाँ तक की दूरी है डी टू हो गई। तीसरी जो दूरी है आपकी, इसे कह दिया आपने डी थ्री है, ये वाली दूरी कितनी है आपकी, ये डी थ्री है। ये सभी बच्चों को समझ आ रहा है भाई, सबको समझ आया ये। अब ये जो प्रिंसिपल होता है इसका, स्टेडिया सिस्टम का प्रिंसिपल, वो ये कहता है कि यहाँ से ये सेंटर है, ये इंटरवल है इसका, तो यहाँ पर देख रहे हैं आप त्रिभुज बन रहे हैं कुछ। अगर मैं इसको दिखाऊं आपको तो एक ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन मिलकर एक त्रिभुज बना रही है। सेम ऐसा ही जैसे ये त्रिभुज आपको देखने में लग रहा है, सेम इसी तरह का एक और त्रिभुज आपको दिख रहा है आगे तक। अगर मैं एक और त्रिभुज की बात करूं तो यहीं से एक त्रिभुज आपको ये दिख रहा है यहाँ से लेकर के और यहाँ तक का, ये भी इसी की जैसी शकल का है। तो ये समरूप त्रिभुज है ना, कैसे त्रिभुज है ये, समरूप।
समरूप त्रिभुज, समरूप त्रिभुज, तो ये आगे वाला भी सेम ऐसा ही है, आगे वाला भी ऐसा ही है सेम। तो जो समरूप त्रिभुज होते हैं, समरूप त्रिभुज में ये प्रिंसिपल सुनिए ध्यान से, स्टेडिया सिस्टम का प्रिंसिपल ये कहता है किसी भी समरूप त्रिभुज में उपकरण से लेवलिंग स्टॉप तक की क्षैतिज दूरी, उपकरण से लेवलिंग स्टॉप तक की क्षैतिज दूरी जो कि आपको दिख रही है डी वन, और जो आपका स्टेडिया इंटरवल होता है एस, इनका जो अनुपात है ये कांस्टेंट रहता है। क्या रहता है बच्चों? ये कांस्टेंट रहता है। D three upon S three बराबर क्या रहते हैं ये? ये रहते हैं कांस्टेंट। ये बात सभी बच्चों को समझ आई। ये हो गया इसका प्रिंसिपल, सिर्फ इतना सा प्रिंसिपल है। बोल दीजिए एक बार सब बच्चे बोल दीजिए, प्रिंसिपल सभी को समझ आ गया भाई? प्रिंसिपल सबको समझ आ गया? ठीक है, हाँ बेटा कर भी पढ़ा देंगे, जो पढ़ा रहे हैं वो तो समझ लीजिए आप, सबको समझ आ गया ये, ठीक है। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस और स्टेडिया इंटरवल, इनका जो अनुपात है कैसा रहता है? कांस्टेंट। अपन को उल्टा करके भी लिख सकते थे, इसको ऊपर इसको नीचे, तब भी कांस्टेंट ही होगा। यही प्रिंसिपल यहाँ लिखा हुआ है, थ्योरी के रूप में जल्दी से पढ़ के खत्म करते हैं। क्या लिखा है इसका प्रिंसिपल? यही आपको समझाया था। ये उपकरण रखा हुआ है, यहाँ से दोनों स्टेडिया रोड गई आपकी। पहला इंटरवल ये है एस वन, दूसरा एस टू, तीसरा एस थ्री। यहाँ से पहली दूरी डी वन, दूसरी दूरी डी टू और ये डी थ्री है। ये वाला क्या रहेंगे? कांस्टेंट रहेंगे। आई अपॉन एफ आपको, एफ अपॉन आई आपको आगे समझाएंगे, फिलहाल अभी यहां से आप हटा दीजिएगा इसको, अभी के लिए आप लोग यहां से इसको हटा दीजिएगा। चलिए ठीक है, अभी आप सिर्फ इतना ही याद रखेंगे इसको। तो थ्योरी पढ़ लीजिए एक बार इसका सब बच्चे। थ्योरी क्या है इसकी? स्टेडिया विधि इस सिद्धांत पर आधारित है कि समरूप समद्विभाजित त्रिभुज में लंब और आधार का जो अनुपात होता है, एक यहाँ पर लंब है, ये आधार है, या कह दीजिए आधार और लंब का अनुपात एक ही मतलब है, ये कांस्टेंट रहता है। D one upon S one ये क्या है? कांस्टेंट रहेगा। बस ये इतना सा प्रिंसिपल था, उम्मीद है सबको क्लियर हो गया। ठीक है, क्लियर है, बहुत अच्छे। इतना डीप में मत पढ़ाई, चलिए जल्दी जल्दी करते हैं, ठीक है, जल्दी जल्दी करते हैं, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी करते हैं। इसके द्वारा हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैसे मेजर करते हैं थोड़ा ये देखेंगे सब बच्चे। अब फास्ट करते हैं थोड़ा, ठीक है। थ्योरी ऑफ टेकोमीटर की थ्योरी समझिए ध्यान से, मतलब आप इसके द्वारा हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैसे मेजर करते हैं ये समझा देते हैं, ठीक है। इसका डेरिवेशन है, हालांकि पूछता नहीं है क्योंकि सिलेबस में लिखा नहीं है डेरिवेशन के बारे में। अब चूंकि अगर आपसे कह दिया जाए स्टेड, स्टेडिया द्वारा टेकोमीटर से स्टॉप तक की क्षैतिज दूरी ज्ञात कीजिए, उस केस में आपको ज्ञात ही करनी पड़ेगी, कोई और ऑप्शन नहीं होगा आपके पास, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपने क्या लिया, मैं सिखा देता हूं ज्ञात करना, क्योंकि इसमें कुछ ज्यादा हैवी नहीं, आसान है ये। ये आपका हो गया यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट, ठीक, ये इंस्ट्रूमेंट है आपका, थोड़ा और चौड़ा कर सकते हैं इसको आप, जल्दी जल्दी करते हैं खत्म, ठीक है, ध्यान देना बस सब बच्चे। ये इंस्ट्रूमेंट है, इस इंस्ट्रूमेंट में आगे यहाँ पर लेंस लगा हुआ है, ये लेंस लगा हुआ है आपका ऑप्टिकल लेंस जो होता है, लेंस का ऑप्टिकल सेंटर हो गया, ठीक। अब आपने क्या किया, इसके जस्ट सामने यहाँ पर एक आपने रॉड रख दी, जिसे आप लोग कहते हैं स्टेडिया रॉड। यहाँ रखी हुई है आपकी बेटा स्टेडिया रॉड, चाहे तो और दूर दिखा सकते हैं। यहाँ यहाँ कहीं स्टेडिया रॉड रखी है जिसकी कि आपको क्षैतिज दूरी निकालनी है, ये स्टेडिया रॉड है। अब आपको ये भी सब बता रखा है कि यहाँ से जो रेज निकल के जाएंगी, एक रेज तो आपकी इधर निकलेगी, ठीक, दूसरी रेज आपकी यहाँ से यहाँ से इधर को निकल के जाएगी। ये तो आप सबको पता है, इतना तो सब बच्चों को पता है। अब यहाँ पर ये जो दूरी मिलती है, ये वाली यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ये भी पता है सबको। बेटा दूरी निकालना सिखा रहे हैं आपको, इसको हम लोग स्टेडिया इंटरवल कहते हैं। बस थोड़ा सा सुन लीजिए ध्यान से, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका। इंटरवल इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एस से, सबको पता है इतना तो ठीक है। इसको हमने किससे रिप्रेजेंट किया, एस से। ये आपका एस हो गया, एस स्टेडिया इंटरवल। अब आपको यहाँ पर मेजर क्या करना है, सपोज यहाँ आपकी वर्टिकल एक्सिस है, यहाँ पर कहीं मान लीजिए वर्टिकल अक्स थी, उपकरण की जो वर्टिकल अक्स है वो यहाँ है, मतलब जो आपने इंस्ट्रूमेंट सेट किया था वो यहाँ पर अपना इंस्ट्रूमेंट सेट कर रखा है, यहाँ पर, यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट सेट है इसके ऊपर, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं किसी को, बहुत अच्छे। आप यहाँ पर इसको पॉइंट को नाम दे सकते हैं कुछ भी, मान लो वर्टिकल है तो ये वी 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 वन कह दिया आपने, ये जो लाइन जा रही है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब ये दूरबीन है तो इसमें एक जगह फोकस भी होता है, यहाँ मान लिया आपने फोकस पॉइंट है, इसका फोकस पॉइंट, बहुत ध्यान से सुनते चलना है, फोकस पॉइंट है, इतना सबको समझ आ रहा है, बहुत अच्छे। अब ये जो ऑब्जेक्ट आपको दिख रहा है यहाँ पर स्टाफ जो था, मान लो स्टाफ का ये पॉइंट आपका यहाँ पर ए वन है और ये पॉइंट आपका यहाँ पर ए टू है, ये ए वन ए टू दो पॉइंट है। जब आप लोग यहाँ पर इस लेंस से इसे देखेंगे तो इसका प्रतिबिंब इधर बनेगा डायफ्राम पर, जो इधर आई पीस होता है ना, आई पीस के पास में यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बनता है। समझते चलना सब बच्चे इसको। तो जब प्रतिबिंब बनेगा तो प्रतिबिंब आपको यहाँ दिखाई देगा उल्टा, कैसा दिखेगा, ये वाला प्रतिबिंब यहाँ दिखाई देगा आपको उल्टा, डायाफ्राम पर यहाँ उल्टा दिखेगा आपको उल्टा यहाँ। जब ये उल्टा दिखेगा तो हमने क्या किया, ये बेटा प्रतिबिंब दिख रहा है तो हमने यहाँ पर ये जो लाइन आ रही थी इसको यहाँ ले आए आगे तक, एक्चुअल में ये लाइन आपकी इधर आ गई आगे तक यहाँ, ठीक, और ये जो लाइन है ये वाली ऊपर ले गए आप इसको यहाँ आगे तक, यहाँ ये लाइन आपने आगे बढ़ा ली। तो यहाँ पर ये जो आपको स्टेडिया इंटरवल था, मतलब A one A two point थे, ये उल्टे दिखाई देंगे। नीचे तो आ जाएगा ऊपर वाला पॉइंट ए वन था, मैं स्मॉल लेटर से लिख दे रहा हूँ इसको ए वन, और ऊपर चला जाएगा ए टू, छोटे लेटर में लिख दिया। इसी का प्रतिबिंब बन रहा है यहाँ पर उल्टा। तो यहाँ पर जो इमेज बनता है, इस इमेज की जो हाइट होती है ना यहाँ से यहाँ तक, इसको हम लोग आई से रिप्रेजेंट करते हैं। आई क्या है, इमेज की हाइट होती है। बहुत ध्यान से सिर्फ इसको समझ लो, पूरा चैप्टर इसी पे बेस्ड है बच्चे, ठीक। अब आपको पता है अगर आप यहाँ से फोकल पॉइंट जो था आपका ये वाला फोकल पॉइंट, इस फोकस बिंदु से लेकर के इस फोकस बिंदु से बच्चे एफ वाले पॉइंट से, इससे यहाँ से लेके लेंस तक की अगर आप दूरी लेंगे यहाँ तक की, तो ये दूरी आपकी फोकस दूरी होती है जिसे आप स्मॉल एफ बोलते हैं। ये बात शायद सबको पता होगी कि फोकस से लेके लेंस के सेंटर तक की दूरी फोकस दूरी कहलाती है। इसके अलावा हमने वर्टिकल अक्ष जो है, वर्टिकल अक्ष से और लेंस तक की दूरी ली, इसको स्मॉल डी कह दिया, स्मॉल डी। यहाँ तक सबको समझ आ रहा है। और लेंस के सेंटर से लेके यहाँ से लेकर के और जो आपका, जो आपका यहाँ पर ये जो आपकी दूरी है, ये वाली है स्टाफ तक की दूरी, स्टाफ को आप वस्तु समझें तो लेंस से वस्तु तक की दूरी स्मॉल you होती है, ये आपने बचपन में पढ़ा होगा। इसके अलावा इस लेंस से ही, इस लेंस से लेके और इस लेंस से लेके बच्चे, और लेंस से लेके आपका जहां पर प्रतिबिंब बन रहा है, प्रतिबिंब यहाँ बन रहा था, यहाँ इस प्रतिबिंब तक की जो दूरी होगी, यहाँ तक की जो दूरी होगी आपकी ये वाली, ये दूरी कहलाती है आपकी वी, स्मॉल we. You और बी सब बच्चों ने पढ़ा है बेटा, ये बचपन में पढ़ा होगा यू और बी, ठीक है। ये सारे डायमेंशन आपको समझ आ रही है, समझाना जरूरी था। मेन हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है इस उपकरण से लेके और इसकी जो आपका स्टाफ है, जो वस्तु है आपकी स्टाफ, यहाँ तक की दूरी आपको निकालनी है। ये ये दूरी निकालनी है जिसे हम लोग कह दे रहे हैं कैपिटल डी। वास्तव में इस, इसमें हमें कैपिटल डी को निकालना है, ठीक है। कैपिटल डी का फॉर्मूला जो आता है निकल के वो ये आता है, डी बराबर के इंटू में एस प्लस सी। ये फॉर्मूला आपका निकल के आता है। अब ये कैसे आता है यही मैं आपको समझाने वाला हूं बच्चे, ये चीज सबको समझ आ रही है ना। तो ये फॉर्मूला कैसे निकल के आता है ये मैं आपको समझाने वाला हूं, यहां तक सुनिए, इंपॉर्टेंट ही पढ़ा रहे हैं बेटा ये, इसके बिना पूरा चैप्टर में कुछ समझ ही नहीं आएगा आपको, ना न्यूमेरिकल ना कुछ और, इसके बिना ये सबसे जरूरी है। मतलब हमें इस उपकरण से और यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी है, कैसे निकालेंगे, तो इसमें सारे टर्म आपको समझ आ गए। मैं एक साइड में टर्म लिख देता हूँ इसके क्या क्या है, ठीक है, सारे टर्म। सबसे पहले आप सुनेंगे यहाँ पर स्मॉल आई क्या है। आई है आपका हाइट ऑफ इमेज, प्रतिबिंब की ऊंचाई, प्रतिबिंब जो बन रहा है आपका, प्रतिबिंब की ऊंचाई, थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं, ठीक, ऊंचाई आई। इसके बाद आई के बाद एस आपको दिख रहा है, एस क्या है, स्टेडिया इंटरवल, स्टेडिया अंतराल कहते हैं इसको, चलिए इंग्लिश में लिख देते हैं, कोई बात नहीं, स्टेडिया इंटरवल, ठीक है, बहुत अच्छे। इसके बाद आपने देखा यहाँ पर यू भी, यू क्या है, यू है लेंस से, लेंस से, लेंस से वस्तु तक की दूरी, ये वस्तु है आपकी जिसका प्रतिबिंब बन रहा है, वस्तु तक की दूरी, ठीक है। स्मॉल we क्या है आपका, स्मॉल we है बेटा आपका लेंस से लेके और प्रतिबिंब तक की दूरी, लेंस से और प्रतिबिंब तक की दूरी, जहां आपका इमेज बन रहा है वहां तक की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, ठीक। और क्या है इसके अलावा आपका यहाँ स्मॉल डी है, स्मॉल डी, स्मॉल डी क्या है, उपकरण से, उपकरण से और कहां तक की दूरी, लेंस तक की दूरी। या तो ये कह दीजिए कि लेंस से लेके और उपकरण तक की दूरी, या उपकरण से लेंस तक की दूरी, लेंस की दूरी, उपकरण से लेंस की दूरी। इसके अलावा और क्या, स्मॉल एफ है, ये फोकस दूरी है, स्मॉल एफ को कहते हैं फोकस दूरी, ठीक है, फोकस दूरी। और क्या है इसमें, सारी दूरी हो गई आपकी, बस एक चीज बची जो कैपिटल डी है, तो कैपिटल डी आपका ये है। कैपिटल डी क्या है, कैपिटल डी आपके टेकोमीटर उपकरण से लेके और जो आपका लेवलिंग स्टाफ है यहां तक की दूरी जो आपको निकालनी है, इसका फॉर्मूला ये निकल के आता है। ये क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ लीजिए अब जल्दी से। ये टर्म मैंने समझा दिया जो आपको दोबारा फॉर्मूले में यूज होंगे तो पता चल जाएगा। के और सी क्या होता है, के यहाँ पर मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट होता है, आगे आएगा ये, इसकी वैल्यू भी आएगी, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, आईएनजी लगा लेना, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट। और सी जो होता है, सी आपका एडिटिव कांस्टेंट होता है, एडिटिव कांस्टेंट। इनकी वैल्यू क्या क्या होती है, तो बेटा के की वैल्यू एनालिटिक लेंस के लिए सी तो होता है जीरो एंड के जो होता है वो होता है हंड्रेड, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले के डेरिवेशन की जरूरत है आपको तो करा लीजिए, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर सकते हैं। अगर आप कहते हैं डेरिवेशन मैं कर देता हूं फिर जल्दी से, चलिए देख ही लीजिए, कोई बात नहीं है ना, सब बच्चे देखेंगे बहुत ध्यान से, मैं डेरिवेशन कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, जल्दी से करेंगे इसका, क्योंकि कभी आपसे पूछ लेना कि टेकोमीटर स्टेडिया द्वारा टेकोमीटर से और स्टाफ तक की दूरी कैसे निकालते हैं, तो ये डायग्राम बनाना है आपको, मैंने इसलिए बना के दिखाया, बाकी मेरे पास बना हुआ है पहले से, यह बना हुआ, ये लेंस है आपका, यहाँ इमेज बन गया, स्टेडिया इंटरवल हो गया, ये दूरी आपको दिख रही है यहाँ तक, बी वन पॉइंट तक की दूरी जो थी आपकी ये, ये वाली, ये मतलब लेंस से लेके और प्रतिबिंब तक की दूरी स्मॉल बी है। इसके बाद इधर स्मॉल यू देख लिया आपने, लेंस से वस्तु तक की दूरी स्मॉल यू है, ये कैपिटल डी आपको निकालना है, स्मॉल डी एफ, सब वही है जो मैंने हाथ से बनाया है। चलिए अब इसमें हम करेंगे क्या बेटा, इसको सॉल्व करके जल्दी से अपना फॉर्मूला डिराइव करेंगे। लिखेंगे सिमिलर ट्रायंगल, आपको यहाँ पर दो त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं, आप यहाँ पर सिमिलर ट्रायंगल लगा दीजिए, जल्दी करेंगे सब। सिमिलर ट्रायंगल, दो सिमिलर ट्रायंगल कौन कौन से, एक तो यहां से लेके ओ ए वन ए टू, कौन कौन से, ओ कैपिटल ए वन और ए टू, एंड एंड दूसरा कौन सा है, दूसरा छोटा वाला, ये वाला O small A one A two, O दूसरा कौन सा बच्चे त्रिभुज, त्रिभुज ओ ए वन ए टू से, इन दोनों त्रिभुज से हमने पढ़ा था प्रिंसिपल, पढ़ा था ना हमने प्रिंसिपल क्या है इसका, according to, according to principle.
Principle of stadia, stadia system का प्रिंसिपल क्या होता है बताएँगे जल्दी से। स्टेडिया सिस्टम, स्टेडिया सिस्टम का प्रिंसिपल क्या है कि आप इन दोनों के आधार और भुजा का अनुपात बराबर, मतलब इसका आधार का लंब का स्क्वायर सेम लेंगे, यही होता है। तो यहाँ पर आधार क्या है, यू है और हाइट क्या है, एस है। तो हमने आधार ले लिया यू, हाइट ले ली एस, बराबर। इधर का आधार देखिए दूसरे वाले का, आपने इस वाले त्रिभुज का देख लिया, बड़े वाले का आधार यू है, हाइट एस है। इसका आधार कितना है, स्मॉल बी है, छोटे वाले त्रिभुज का आधार बी है, वी, वी ले लिया। इस त्रिभुज की हाइट कितनी है बेटा, इसकी आई है, आई, आई ले ली। क्लियर। यहाँ से आप बी निकाल दीजिए, यहाँ से स्मॉल बी निकाल दीजिए सब बच्चे, तो क्या आ जाएगा ये you into में आई अपॉन में एस, ठीक है, एस। यहाँ तक क्लियर हुआ सभी को, बहुत अच्छे। अब चूँकि आपने बचपन में एक फॉर्मूला पढ़ा है क्या, वी नो डेट, लिख देंगे वी नो डेट, हम जानते हैं वी नो डेट, आप जानते हैं वन अपॉन एफ बराबर क्या होता है आपका, one upon U plus one upon V, सबने पढ़ा है, one upon U plus one upon V. यहाँ बी की जगह इस वैल्यू को रख दीजिए, जब आप यहाँ बी की जगह वैल्यू रखेंगे तो वन अपॉन एफ बराबर क्या मिलेगा आपको, वन अपॉन यू मिल गया और प्लस में वन अपॉन इस बी की वैल्यू रखेंगे, मैं डायरेक्ट रख रहा हूँ बेटा। जब आप ये बी ये है, इसको वन अपॉन बी का मतलब उल्टा कर देंगे इसको, तो ये S upon U plus I हो जाएगा। डायरेक्ट किया थोड़ा सा, यू इंटू आई। ये बात सबको समझ आ गई ना, क्या कर दिया, अरे बी की वैल्यू ये थी तो वन अपॉन बी उल्टा हो गया ये। यहाँ तक क्लियर है सभी को, यहाँ तक सबको समझ आ रहा है। इसमें से आप यू कॉमन ले लेना, यहाँ से क्या कर लेना, यू कॉमन ले लीजिए, तो क्या बचेगा आपके पास, वन अपॉन एफ, क्या बचा, वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन एफ बराबर बताइए, वन अपॉन यू कॉमन आ गया तो one plus S upon I बचेगा, क्या बचेगा, वन अपॉन यू आपका कॉमन आ गया तो अंदर बचेगा one plus S upon I. यहां तक बोलिए भाई, यहां तक किसी को दिक्कत तो नहीं है भाई, यहां तक किसी को दिक्कत तो नहीं है, सबको समझ आ रहा है ये, बहुत अच्छे, यहां तक क्लियर। अब यहां से आप यू निकाल लीजिए, यू तो यू बराबर क्या आएगा आपका, यहाँ से यू निकालेंगे, यू को इधर ले जाइए, एफ को इधर ले आइए, एफ इधर आ गया, यू इधर आ गया, तो ये आ गया एफ आ गया इधर, तो ये one plus S upon I है। यहाँ तक किसी को दिक्कत तो नहीं, सबको समझ आया। एक इक्वेशन आप यू बना लीजिए, ये वाली दूसरी, यू और बी की वैल्यू निकालनी थी, पहले हमने बी की वैल्यू निकालते हैं एक इक्वेशन, फिर बी की वैल्यू इस फॉर्मूले में रख के यू की वैल्यू निकालते हैं सॉल्व करके, ये होगी दूसरी इक्वेशन। हमें निकालना है कैपिटल डी, चूंकि जो हमारी डिस्टेंस है कैपिटल डी, डिस्टेंस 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 है कैपिटल डी, ये आप देख के बताइए किसके बराबर है कैपिटल डी डिस्टेंस, यहाँ पर कैपिटल डी, ये स्मॉल डी है और प्लस में यू, इसी के तो बराबर है, स्मॉल डी प्लस यू के बराबर है या नहीं, बिल्कुल है, स्मॉल डी और प्लस में यू इसके बराबर है। अब यहाँ पर यू की वैल्यू रख दीजिए ऊपर से, कैपिटल डी बराबर आ गया, स्मॉल डी तो ये पहले है ही, और प्लस में यहाँ पर स्मॉल यू की वैल्यू रखिए जो कि है एफ और one plus S upon I, ये हो गया, ठीक है। कैपिटल डी बराबर स्मॉल डी प्लस एफ का अंदर गुणा कीजिए, एफ हो गया, प्लस यहाँ करेंगे तो ये एफ हो गया, एफ हो गया और इंटू में एस अपॉन आई आ गया, ठीक है। इसको थोड़ा सिंपल करके लिखेंगे, डी बराबर क्या आएगा, यहाँ पर आप क्या करिए एस को अलग कर दीजिए तो एफ अपॉन आई तो एक जगह आ गया, एक ब्रैकेट में कर लिया ये एफ अपॉन आई, पीछे एस लिख दिया, प्लस यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये जो आपका लिखा है एफ प्लस डी कर लेंगे एक साथ, मतलब इन दोनों को एक साथ कर लिया और ये आपका अलग कर दिया एफ अपॉन आई। तो यहाँ पर डी बराबर क्या होता है, एफ अपॉन आई को हम के कह देते हैं, के एस, और प्लस ये आपको कह देते हैं यहाँ पर सी, इसको कह देते हैं सी। तो सभी को समझ आया फॉर्मूला, यही डेराइव करना था, यही आपको यहाँ पर <clears throat> डेराइव करके लाना था, जहां पर आपको के बराबर मिल गया, के बराबर क्या है आपका यहाँ एफ अपॉन आई, जिसे हम लोग कहते हैं मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट। कोई नहीं, चेक कर लेना स्पेलिंग, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, ठीक। और जो सी होता है, सी, सी आपको दिख रहा है, सी कितना मिला है आपको, सी मिला है बेटा एफ प्लस डी। सी जो होता है एफ प्लस डी, इसको कहते हैं एडिटिव कांस्टेंट, एडिटिव कांस्टेंट। इनकी वैल्यू एनालिटिक लेंस के लिए के आपका हंड्रेड होता है, हंड्रेड हंड्रेड, और सी आपका जीरो होता है फॉर एनालिटिक लेंस। तो यहाँ से डी बराबर आपको मिल जाता है के हंड्रेड रखा, हंड्रेड प्लस एस मिल जाता है, ठीक है। अगर आप के को हंड्रेड रखेंगे, सी को जीरो, तो ये मिल जाता है। टर्मोलॉजी मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही समझा दी थी पूरी, बोलिए क्लियर है? अब जल्दी से क्वेश्चन करवा दें, ठीक है। चलिए सबको समझ आ गया ना, डेरिवेशन बहुत सिंपल सा था, इसकी मदद से प्रिंसिपल लगाया हमने, इसका आधार और ऊंचाई का अनुपात और इसके आधार ऊंचाई का अनुपात बराबर लिया, पहले बी की वैल्यू निकाली एक समीकरण, इस फॉर्मूले में बी रख के यू निकाल दिया, दूसरा समीकरण यू निकाल दिया, फिर D small D plus U है, यू रख दिया, सॉल्व कर दिया। बहुत टफ नहीं है, आसान है, सब बच्चे कर सकते हैं, ठीक है, ओके। चलिए बहुत अच्छे, एक न्यूमेरिकल करिए जल्दी से इसका, जल्दी से एक न्यूमेरिकल करेंगे सब बच्चे, फास्ट करेंगे, क्विक <clears throat> जल्दी करेंगे बेटा सब बच्चे न्यूमेरिकल इसका एक। चलिए जल्दी देखिए क्या पूछा है यहाँ पर, क्या दिया है, क्वेश्चन पढ़िए सब बच्चे, क्या दिया है। कह रहा है staff intercept was read at staff by stadia wires by placing the vertical staff at a distance of 40 meter and 65 meter on the flat area from the tachometer is 0.390 meter and 0.640 meter respectively. Calculate the multiplying constant निकालना है और एडिटिव कांस्टेंट आपको इसमें निकालना है। सबको समझ आ रहा है? मेरी बात ध्यान से सुनेंगे दोबारा से, फिर से सुनिए मेरी बात, मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर। यहाँ बोला यह गया कि स्टाफ इंटरसेक्ट की जो वैल्यू है ना वो पढ़ी गई है, किस पर पढ़ी गई है, स्टाफ पर, ठीक है, और स्टेडिया वायर के द्वारा, स्टेडिया वायर के द्वारा, ठीक है। आपने क्या किया, आपने स्टाफ को वर्टिकल रखा है डिस्टेंस पर, 40 मीटर और 65 मीटर के डिस्टेंस पर दो स्टाफ रखे हुए हैं, मतलब एक स्टाफ ये हो गया आपका और दूसरा स्टाफ आपका ये हो गया, ये दो स्टाफ आपने रखे थे, ठीक, यहाँ पर क्या रखे थे आपने, यहाँ पर ये दो स्टाफ आपने रख दिए थे, पहला स्टाफ ये है, दूसरा स्टाफ ये है। यहाँ कहीं आपका इंस्ट्रूमेंट था, इधर कहीं पे बच्चों आपका इंस्ट्रूमेंट था, इंस्ट्रूमेंट ये जो इंस्ट्रूमेंट है, यहाँ आपकी दूरबीन थी ये वाली इस तरह से। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि यहाँ से जो पहली डिस्टेंस है, यानी उपकरण से लेके जो आपका स्टेडिया उपकरण टेकोमीटर, इससे 40 मीटर की दूरी पर रखा है पहला तो, और दूसरा जो आपने रखा है यहाँ पर ये वाला, ये कितना रखा है, ये पैंसठ मीटर की दूरी पर रखा है। That means हमें यहाँ पर क्या क्या दे दिया, हमें यहाँ पर डी वन दे रखा है, डी वन पहली दूरी को डी वन कह दीजिए 40 मीटर, और दूसरी दूरी हमें दे रखी है यहाँ पर डी टू जो कि पैंसठ मीटर है। ठीक है, ये बात सब बच्चों को समझ आई। यहाँ क्या रखा था ये, यानी जो आपका स्टाफ है, कह रहा है स्टेडिया वायर द्वारा पढ़ते हैं वैल्यू, और आपने प्लेस कर रखा है वर्टिकल स्टाफ को, ये जो स्टाफ है इनको डिस्टेंस 40 मीटर पर और पैंसठ मीटर पर यहाँ पर प्लेस कर रखा है। क्लियर। अब जो आपका यहाँ पर स्टाफ इंटरसेप्ट आपको मिल रहे थे, आपको यहाँ पर क्या मिल रहे थे, स्टाफ इंटरसेप्ट, मैं हाथ से बना देता हूँ। यहाँ से आपने एक तो ऐसे करके ले गए, एक एक ऐसे ले गए, और एक आप यहाँ पर इस तरह ले आए। तो यहाँ पर एक तो आपको स्टाफ इंटरसेप्ट यहाँ मिलेगा जिसे एस वन कहते हैं, दूसरा इंटरसेप्ट यहाँ मिलेगा जिसे एस टू कहते हैं। ये बात सबको पता है भाई। तो यहाँ पर आपको एस वन एस टू दे रखा है। एस वन हमेशा कम वाला होगा zero point three nine zero metre, S two आपका हमेशा ज्यादा वाला होगा जो कि zero point six four zero metre है। ठीक, अब कह रहा है आपसे कैलकुलेट करना है, आपको मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट के निकालना है, के निकालना है और आपको सी निकालना है। भाई इससे ज्यादा आसान कोई क्वेश्चन हो नहीं सकता, ये आपको निकालना था। मैंने डायग्राम बना के भी आपको समझाया ताकि आपको समझने में आसानी हो। मैं डायग्राम मिटा रहा हूँ, क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, डायग्राम मिटा रहा हूँ, मैं क्वेश्चन सॉल्व यहाँ से कर दे रहा हूँ। एक्चुअली ये नहीं मिट पाएगा भाई, स्टाफ खड़े रहेंगे यहाँ, कोई दिक्कत नहीं, खड़े रहने दो इन्हें। सबसे पहले आपको पता है क्या, चूंकि हमने पढ़ रखा है डी बराबर होता है अपना के एस प्लस सी, ये होता है ना, ये मेन फॉर्मूला है। तो एक बार आप डी की और एस की पहली वाली वैल्यू रखो, डी वन कितना है आपका, डी वन चालीस रखा बराबर के एस, एस वन कितना है zero point three nine zero plus में सी, समझ पा रहे हैं, यानी चालीस बराबर zero point three nine के और प्लस में सी। एक इक्वेशन आपके पास ये हो गई। दूसरी बार दूसरी वैल्यू रखो, डी टू कितना पैंसठ, एंड लगा देना, एंड डी टू पैंसठ है, पैंसठ के लिए एस की वैल्यू कितनी है, एस टू, एस टू आपका zero point six four zero है और प्लस में सी, यानी यहाँ से आ गया आपका पैंसठ बराबर zero point six four के और प्लस में सी। दूसरी इक्वेशन ये है, क्या दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके equation first and equation second, पहले इन दोनों को घटा लेना आप, तो सी से सी कट जाएगा, के की वैल्यू मिल जाएगी, के की वैल्यू मिल जाएगी। क्या आप निकाल सकते हैं या नहीं बोलिए? जब आप इसको निकालेंगे सॉल्व करके तो आपके बेटा के की जो वैल्यू है वो तो आएगी हंड्रेड मीटर और सी की वैल्यू आएगी वन। चेक कर लीजिएगा आप, देख लीजिए। जब आपने अब बड़े में से छोटा घटा लीजिए, इसमें से इसे, तो सी से सी कट गया, इसमें से घटाया, इसमें से घटा रहा तो इधर कितना बचेगा आपका, यहाँ पर बच गया पांच, यहाँ बच गया दो, पच्चीस बचा। इधर आपने घटाया तो चौदह में से पांच, ये बेटा बिल्कुल हंड्रेड ही आएगा कि आपका यहाँ से हंड्रेड मीटर निकाला। चेक कर लेना दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके, और सी जो आएगा आपका वन मीटर आएगा, क्योंकि आप हंड्रेड रख दीजिए इसको, के को यहाँ हंड्रेड रखेंगे तो उनतालीस हो गया, तो सी एक बचा। कर लेंगे सब बच्चे इस क्वेश्चन को, बोलिए भाई, सभी बच्चे इस क्वेश्चन को कर सकते थे, ठीक है, ठीक है, के बराबर, ओके वेरी गुड। चलिए खत्म, ये क्वेश्चन खत्म। अब बस मेथड और बचे इसके, मेथड थोड़ा सुन लीजिए ध्यान से, केवल मेथड बचे इसके, खत्म हो जाएगा फिर, ठीक है। मेथड क्या होते हैं इसके, दो मेथड है, सिर्फ दो मेथड है, मेन तो दो होते हैं, एक स्टेडिया मेथड होता है, दूसरा टेंजेंशियल मेथड। टेंजेंशियल मेथड आपके सिलेबस में नहीं, इसको काट दीजिए, इसको काट दीजिए। आपके मेथड में केवल स्टेडिया मेथड है। स्टेडिया में दो तरह के मेथड होते हैं आपके, एक होता है फिक्स हेयर मेथड, दूसरा होता है movable hair method. Fix hair movable hair में यही बता दे रहा हूं आपको क्या होते हैं फिक्स हेयर और मूवेबल हेयर मेथड, मैं आपको यही बता देता हूं, ध्यान से सुनेंगे सब बच्चे। कौन है ये, क्या नाम है इनका, L Y K A N dot X, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए इधर देखेंगे बेटा जल्दी जल्दी, दोनों मेथड को जल्दी समझेंगे। पहला फिक्स हेयर मेथड है, आपको सबको मैंने ये बता ही दिया है, बहुत अच्छे से बता दिया है ये आप सबको कि अगर आपका ये कोई, ये है आपका बेटा कोई, ये है आपका कोई भी डायाफ्राम, इस डायाफ्राम में ये आपकी क्रॉस हेयर्स हैं एंड इन इनमें जो आपका हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर होता है, ये हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर है या वर्टिकल, तो आपको पता है हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर से बिल्कुल बराबर दूरी पर ऊपर और नीचे, ऊपर भी और बेटा नीचे भी, ठीक है, नीचे भी, यहाँ पर दो आपके स्टेडिया वायर लगे होते हैं। तो जो आपका फिक्स्ड हेयर मेथड होता है, इसमें स्टेडिया के बीच की जो दूरी है, ये वाली दूरी है, ये दूरी जो है स्टेडिया के बीच की, ये स्टेडिया है ना, इनके बीच की दूरी, अगर ये दूरी फिक्स रहती है, ये दूरी बदलती नहीं है, तो समझ जाइए वो मेथड आपका फिक्स हेयर मेथड हो गया। कौन सा मेथड हो गया वो, फिक्स हेयर मेथड हो गया, ठीक है। दूसरा सुनेंगे, दूसरा अगर आपका यहाँ पर जैसे ये आपका स्टेडिया है, चलिए ये आपका यहाँ पर, ये आपका यहाँ पर दूसरा डायफ्राम हो गया, इसमें ये आपका हॉरिजॉन्टल सर्किल, ये वर्टिकल सर्किल, और सेम चीज यहाँ भी इक्वल डिस्टेंस पे ये आपके स्टेडिया वायर हो गई। अब इसमें क्या होगा, इसमें इसके बीच की जो दूरी है, ये वाली ये दूरी है, ये जो दूरी है इधर दिखा दे रहा हूं मैं, ये दूरी, अगर ये दूरी आपकी चेंज हो जा रही है, मूव हो जा रही है, ये दूरी कैसी है, फिक्स नहीं है, कैसी हो जा रही है, मूव हो जा रही है, बदल जा रही है, ये ये मूवेबल है। अगर ये दूरी मूवेबल है, मूवेबल का मतलब क्या है, ये दूरी आपकी आप अपनी इच्छा से कम भी कर ले रहे हैं, इसको कम भी कर ले रहे हैं, और अपनी इच्छा से इसको आप बढ़ा भी ले रहे हैं, ये दूरी बदल जा रही है आपकी दोनों स्टेडिया के बीच की, तो इसको कह देंगे हम ये मूवेबल, मूवेबल हेयर मेथड हो गया। इनके जो हेयर हैं ये वाले येलो से जो दिखा रखे हैं मूव कर रहे हैं, और जो हेयर्स फिक्स हो गए वो फिक्स हेयर मेथड हो गया। दोनों क्लियर हैं? चलिए एक एक करके दोनों को समझ लेते हैं। पहले समझते हैं हम फिक्स हेयर मेथड। अब मैं यहाँ पर डायरेक्ट आपको कर देता हूँ फिक्स हेयर मेथड को, ध्यान देंगे सब बच्चे, सभी बच्चे ध्यान देंगे फिक्स हेयर मेथड की ओर।
ठीक है, सब बच्चे फिक्स हेयर मेथड की ओर ध्यान देंगे। फिक्स हेयर मेथड आपका क्या होता है, ठीक। चलिए तो मैं इसकी थ्योरी डायरेक्ट दिखाता हूं आपको, क्योंकि अब लिख लिख के समझाएंगे टाइम बहुत लग जाएगा। पहले थ्योरी पढ़िए क्या होता है ये। तो इस विधि में गज बिंदु जो होता है बी, गज बिंदु मतलब स्टॉप पॉइंट होता है एक। अब डायग्राम बनाना पड़ेगा मुझे उसके लिए। है मेरे पास डायग्राम? यस है, है मेरे पास डायग्राम? नहीं, नहीं है। चलो मैं इधर बना देता हूँ फिर, यहाँ यहाँ बना देता हूँ बेटा डायग्राम, कोई बात नहीं, जल्दी से बनाएंगे बहुत तेज। ठीक है, ये अपनी दूरबीन हो गई, ठीक है, ये दूरबीन हो गई। यहाँ पर मान लिया पॉइंट ए है एंड आपने इधर कहीं पे स्टाफ रखा हुआ है एक, यहाँ पर कहीं पे आपने एक स्टाफ रख दिया, यहाँ रख दीजिए मान लीजिए, और ये स्टाफ आपका इधर रखा हुआ है पॉइंट बी पर, ठीक, ये स्टाफ पॉइंट हो गया, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। मान लिया इन दोनों पॉइंट, इनके बीच की जो दूरी है ये वाली यहाँ से यहाँ तक की, ये दूरी मान लिया आपने कितनी है, इनके बीच की दूरी डी है, ये हम निकाल चुके हैं ऑलरेडी। पॉइंट ए यानी उपकरण के बिंदु से और स्टाफ के बीच की दूरी कैपिटल डी होती है, यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ से आपकी रेज निकल के जा रही है, जल्दी जल्दी समझेंगे सब बच्चे। यहाँ से रेज निकल रही है, एक रेज ऊपर वाली गई है, ठीक है, दूसरी रेज आपकी यहाँ से नीचे वाली गई है, और एक रेज आपकी बीच में होता है ना डायफ्राम में, डायफ्राम में आपकी लाइन ऑफ साइट जाएगी बिल्कुल सीधी, जो हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर से होकर जा रही है ये। यानी आपका जो डायाफ्राम है मेरे भाई, आपको ये तो पता ही है कि जो आपका डायाफ्राम होता है ये वाला, इस डायाफ्राम में एक आपका, एक आपका यहाँ पर हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, एक ये स्टेडिया, दूसरा स्टेडिया, तो पहले स्टेडिया दूसरा, बीच में हॉरिजॉन्टल, तो बीच वाली जो दिख रही है आपको ये लाइन ऑफ साइड है, ये जा रही है लाइन ऑफ साइड। इतना समझ आ रहा है सभी को? तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, ध्यान देंगे सब बच्चे, यहाँ पर, यहाँ पर इस पॉइंट बी से, ये जो पॉइंट बी है ना, यहाँ से जो पहला पॉइंट आपको ये मिल रहा है, पहला पॉइंट जो मिल रहा है यहाँ तक की जो हाइट होती है इस पॉइंट तक की, ये वाली, इसको हम लोग यहाँ से यहाँ तक की दूरी को कहते हैं एस वन। ये दूरी कितनी है बेटा, एस वन, ठीक। यहाँ से और यहाँ तक की जो दूरी है ये वाली, ये यहाँ तक की दूरी है, इसको हम लोग बोलते हैं बेटा एस टू। समझते चलेंगे ध्यान से। और यहाँ और नीचे से ही, नीचे से ही, यहाँ से नीचे से ही यहाँ तक की जो दूरी है ये वाली, इसको हम लोग कहते हैं एस थ्री। ये बात सब बच्चों को समझ आई, S one S two S three क्या है। तो ये एस वन पॉइंट है अपना, ये एस टू पॉइंट है अपना, और ये अपना पॉइंट एस थ्री है, एस थ्री। सबको समझ आ रहा है। हमारे स्टेडिया क्रॉस हेयर ऊपर और नीचे वाले थे, तो नीचे वाला एस वन, ऊपर वाला एस थ्री, तो इन दोनों के बीच की जो दूरी होगी यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ से यहाँ तक, कहाँ से यहाँ से, मैं ये हटा दूं, ये तो समझ गए आप लोग, ये तो आप लोग समझ गए S one S two S three कौन कौन से पॉइंट है आपके। ये एस वन है, ये एस टू है, ये एस थ्री है, ठीक है। इधर दिखा दिया आपने, नीचे से यहाँ तक की दूरी एस वन, ये एस टू, ये एस थ्री। अब आपको पता है जो आपके स्टेडिया नीचे और नीचे वाली और ऊपर वाली जो लाइन है सबसे लास्ट वाली, ये जो लाइंस आपको दिख रही है यहाँ पर, ये लाइंस कौन सी है, ये यहाँ से यहाँ तक स्टाफ इंटरसेप्ट की लाइन है, ये, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, यही तो आपका एस मिलेगा, एस बोलिए मिलेगा नहीं मिलेगा ये, क्योंकि एस क्या होता है, स्टेडिया इंटरवल होता है ये वाला, दोनों के बीच की दूरी है लास्ट और पहले वायर के, कितनी आएगी। अब आपको पता है नीचे से लेके बिल्कुल ऊपर तक यहाँ तक, ये तो आपका एस थ्री था, एस थ्री, और यहाँ से यहाँ तक कितना था, एस वन था। एस थ्री में से अगर मैं एस वन घटा दूंगा तो भाई तो आपको एस मिलेगा। तो आप सीधे सीधे यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे बेटा एस बराबर होता है आपका S three minus S one, सिर्फ इतना सा आपको यहाँ पर लिखना है। ये चीज सबको समझ आई, सभी को समझ आई ये चीज। तो यहाँ पर जब हम डी बराबर निकालते हैं, आपने पढ़ा है के इंटू एस प्लस में सी होता है फॉर्मूला, तो डी बराबर क्या आएगा, के को के लिखा रहने दीजिए, एस की जगह पर यहाँ पर एस थ्री माइनस में एस वन आ जाता है और प्लस में आपका पीछे सी रहता है। ये वाला फॉर्मूला आपका यहाँ पर लगा लिया जाता है, फॉर्मूला आपका ये वाला लगता है। बोलिए बोलिए भाई, सभी बच्चों को ये चीज समझ में आ रही है ना, सब बच्चों को ये चीज समझ में आ गई, ठीक है। ये फॉर्मूला आपका यहाँ पर लग जाता है इसमें। तो ये फिक्स हेयर मेथड में क्या होता है, इनके हेयर्स फिक्स होते हैं। पहले मैं यही आपको थ्योरी थोड़ी समझा देता हूँ। यहाँ पर थ्योरी क्या कहती है इसकी, इस विधि में गज पॉइंट जो बी है आपका, गज मतलब यहाँ पर स्टाफ रखा हुआ है, स्टाफ पॉइंट ये वाला बी जो रहता है ये बी पॉइंट, ठीक है। इस बी पॉइंट जिसकी दूरी ज्ञात करनी है हमें, इसी की दूरी तो ज्ञात करनी है, इस पॉइंट की दूरी यहाँ से यहाँ तक ज्ञात करनी है डी हमें, ठीक है, बिल्कुल। इस पर एक स्टाफ रख देते हैं, एक स्टाफ रखकर उपकरण जो आपका पॉइंट ए पर है इसके ऊपर और नीचे की स्टेडिया तारों से गज पाठ्यांक पढ़ लेते हैं। ऊपर नीचे के जो बाहर जा रहे थे उनसे रीडिंग पढ़ लेते हैं, जो कि एस वन एस थ्री थी। इन दोनों रीडिंग का जो अंतर होता है, यानी ये जो दोनों रीडिंग है एस वन और एस थ्री, इनका जो डिफरेंस है S three minus S one, ये बेटा फिक्स होगा, क्योंकि इनके वायर फिक्स है तो ये फिक्स रहेगा। वो अलग बात है कि जैसे जैसे डी बढ़ता जाएगा आगे को वैसे वैसे इसकी वैल्यू बढ़ती जाएगी, लेकिन ये एस की वैल्यू जो है हमेशा S three minus S one ही आएगी, ये फिक्स है क्योंकि इसके हेयर्स फिक्स है। हालांकि एस की वैल्यू डिपेंड करेगी डी पर, डी आगे बढ़ता जाएगा तो ये दूरी बढ़ती जाएगी आगे को, लेकिन S three minus S one अगर फिक्स मिलता है आपको तो इसको हम फिक्स हेयर मेथड कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, फिक्स हेयर मेथड, ठीक है। तो स्टेडिया तारों से गज पाठ्यांक पर रीडिंग पढ़ी जाती है। इन दोनों रीडिंग्स का जो डिफरेंस है S three minus S one, इसका डिफरेंस वो आपका क्या होता है बेटा, उसे हम स्टाफ इंटरसेप्ट कहते हैं। ये जो आपको एस दिख रहा है ना ये वाला, इसको हम लोग स्टाफ इंटरसेप्ट कहते हैं, स्टाफ इंटरसेप्ट। और ये जो स्टाफ इंटरसेप्ट होता है ये फिक्स रहता है, ठीक है। इस विधि में स्टेडिया तारों का अंतर फिक्स रहता है, परंतु जो गज पाठ्यांक का अंतर है वो गज के उपकरण से दूरी पर डिपेंड करता है। जो एस रहता है वो दूरी पर डिपेंड करेगा डी पर, जितनी ज्यादा दूरी होगी उतना ही एस का मान बढ़ता जाएगा आगे की ओर, खत्म, ठीक है। अब इसके दो केस आते हैं, इसके दो केस आते हैं फॉर्मूले निकालने के लिए। दो केस कौन कौन से हैं? सबसे पहला केस रहता है अगर आपने गज को ऊर्ध्वाधर पकड़ा है, यानी जो आपका स्टाफ है ये वाला, ये जो आपको स्टाफ दिख रहा है, ये स्टाफ तो आपने वर्टिकल कर लिया, स्टाफ कैसा रखा हुआ है आपका वर्टिकल, ठीक है। कहाँ गया, staff is held vertical, staff आपका बिल्कुल वर्टिकल रखा हुआ है। एंड जो आपकी बीच में से लाइन ऑफ साइट जा रही है ये वाली, ये लाइन ऑफ साइट, ये ये लाइन ऑफ साइट जो जा रही है, अगर ये लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल है, जो लाइन ऑफ साइट है कैसी है, ये लाइन ऑफ साइट आपकी हॉरिजॉन्टल है, बिल्कुल क्षैतिज है। When line of sight horizontal, तो पहला केस होता है फिक्स हेयर मेथड का, अलग अलग केस बनाएंगे आप। पहले केस में लिखेंगे staff vertical, line of sight horizontal. दूसरे केस में लिखेंगे स्टाफ तो वर्टिकल होगा लेकिन ये लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल ना होके ऊपर होगी ऐसे या नीचे की तरफ होगी, जिसे हम इंक्लाइंड कहते हैं। दो ही केस बनते हैं सिर्फ। तो यहाँ पर ये फिक्स हेयर मेथड का पहला केस है। पहले केस में आपका क्या रहता है, staff vertical, line of sight horizontal. समझ आ रहा है? अब यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं किसी को, बड़ा यहाँ तक किसी को दिक्कत तो नहीं है? चलिए बहुत अच्छे। अब इसमें हमें वही करना है, फॉर्मूला निकालना है। जब आप फॉर्मूला निकालेंगे तो पहले लिखेंगे स्टाफ इंटरसेप्ट कितना आ रहा है, स्टाफ इंटरसेप्ट जिसे आप लोग एस कहते हैं, एस एस बराबर आपको पता है S three minus S one मिलेगा। आप देख लीजिए यहाँ पर आपकी जो तीन लाइनें निकल के जा रही हैं, एक यहाँ कटेगा, दूसरा यहाँ, तीसरा तीसरा यहाँ पर, यहाँ। तो ये पहला वाला ये एस वन था, दूसरा ये एस टू था और तीसरा ऊपर वाला एस थ्री था। तो आपको जो ये एस मिलता है, ये एस वन में से एस एस थ्री में से एस वन घटाने पे तो मिलता है ये वाला। ये सबको क्लियर है यहाँ तक? बोलिए भाई, ये सभी बच्चों को क्लियर हो गया ये वाला स्टाफ इंटरसेप्ट, यहाँ तक बहुत अच्छे। अब आपको पता है जो आपकी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होती है, हॉरिजॉन्टल जिसे आप लोग कहते हैं कैपिटल डी, कैपिटल डी आपकी K into S plus C होती है। तो कैपिटल डी बराबर क्या आता है, के, और एस की जगह पर रखेंगे आप S three minus S one और प्लस में सी। यहाँ के की वैल्यू क्या होती है, के मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट होता है एफ अपॉन आई के। बाकी ये S three minus S one, S three minus S one और सी जो होता है ये आपका एडिटिव कांस्टेंट होता है एफ प्लस डी, ये पढ़ा है आप सबने। तो ये फॉर्मूला आपका यहाँ से निकल आता है। ये फर्स्ट केस में ये वाला फॉर्मूला आपका रहता है, ठीक है। मतलब के की जगह पर हमने क्या रखा है, एफ अपॉन आई रखा है, और सी की जगह पर क्या रखा है, एफ प्लस डी रखा है, क्योंकि ये होता है। खत्म ये वाला पहला केस। पहले केस में सिर्फ यही है। अच्छा, इस केस में आपको आर एल और निकालने को कह देता है कभी कभी। ये तो आपने डिस्टेंस डी निकाल दी, ये वाली डिस्टेंस, ये जो आपको डिस्टेंस दिख रही है ये डी निकाल दी आपने इस वाले फॉर्मूले से। कभी कभी कहता है ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है ये वाला, यहाँ बी पॉइंट मान लीजिए, मान लो इस बी पॉइंट का आर एल पूछता है। कभी कभार आपसे इस बी पॉइंट का आर एल पूछ लेगा, आर एल कितना है। तो इस बी पॉइंट का आर एल सुनिए कैसे निकाल लेते हैं। इस बी पॉइंट का आर एल निकालना थोड़ा सीख लीजिए। R L, R L of staff point, staff point, staff point का आर एल निकालने के लिए पहले आपको ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालनी होती है। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट के लिए इस इंस्ट्रूमेंट के पीछे आप एक और यहाँ पर इधर पीछे की साइड में एक स्टाफ लगा देते हैं यहाँ पर।
इसे कहाँ लगाते हैं, एक बेंचमार्क पॉइंट हमें पहले से पता होता है, इसके ऊपर रखते हैं इसको, बेंचमार्क पता है। अब यहाँ से आपने पीछे की तरफ रीडिंग ली, पहली रीडिंग आपकी बैक साइड होती है, तो आप सब जानते हैं इस बात को, क्या जानते हैं कि आपका हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट जो होता है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट वो बैक साइड जो बेंचमार्क है आपका, उस बेंचमार्क की रीडिंग में बैक साइड को जोड़ने पर मिलता है। समझ पा रहे हैं सब बच्चे? जब बैक साइड को जोड़ने पर मिलता है तो आपको ये वाली लाइन जो जा रही है लाइन ऑफ साइट, इसी पे आपको हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मिल जाएगा। दिख रहा है लिखा हुआ ये, इसी लाइन पर हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मिलेगा। ये आपका एच आई हो गया। एक्चुअल में एच आई आपका नीचे डेटम से ऊंचाई होती है, डेटम से कोई डेटम लाइन है मीन सी लेवल, वहाँ से ऊंचाई होती है। ये आपका मीन सी लेवल है जिसे डेटम कहते हैं। आर एल क्या होता है? आर एल इसी मीन सी लेवल से यहाँ तक की ऊंचाई होती है, यहाँ तक की ऊंचाई होती है बेटा ये आर एल। ये सबको समझ आ रहा है, ये चीज सभी बच्चों को क्लियर है, ठीक है। अब ये आर एल निकलेगा कैसे? आपको ये जो एच आई मिली है यहाँ से यहाँ तक की हाइट, इसमें से आप क्या करिए, आपको यही तो चाहिए, ये चाहिए सिर्फ, तो आप इस एच आई में से यहाँ से यहाँ तक एच आई था ये वाला, ये तो आप इस रीडिंग को घटा दीजिए, ये वाली जो रीडिंग है ये, यही तो एच आई है आपका हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। यहाँ देख लीजिए आप, यहाँ देख लीजिए, चाहे आप लोग, चाहे आप लोग यहाँ देख लीजिए, ये आपका एच आई है ये वाला, ये, और ये दूरी क्या है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से जमीन से यहाँ तक की दूरी एस टू है, एस टू, इस एस टू को हम लोग एच के बराबर मानते हैं, एच के, इसलिए क्या कर देंगे यहाँ पर सिंपल आर एल जब आप निकालेंगे आर एल, तो आप इस एच आई में से जो एच आई होता है इसमें से इस एस टू की वैल्यू को घटा देंगे जो स्मॉल एच से रिप्रेजेंट कर रखा है, इसको घटा देते हैं, और स्मॉल एच जो होता है यहाँ पर वो एस टू के बराबर होता है, ठीक है। ये आपका आर एल भी निकल जाता है इस पॉइंट पे, ये बेटा आर एल भी निकल गया। पहला केस सभी को समझ आ गया, <clears throat> ठीक है। चलिए इसमें से तो आएगा एच, एच आई ए हो गया आपका, एच आई ए है, इसमें से आपने क्या किया, ये आर एल निकालना था तो इस एस टू को घटा दिया एच आई में से, ये बच गया आर एल, ये आर एल हो गया। तो डी निकाल सकते हैं, आर एल निकाल सकते हैं, पहला केस खत्म, इससे ज्यादा नहीं है इसमें। इस पे एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इस पे एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, जल्दी से लगा के देख लीजिए, बहुत तेज स्पीड से लगाना सबको, ठीक है, बहुत तेज लगाएँगे सही बच्चे इस क्वेश्चन को मेरे साथ साथ। हो जाइए शुरू, पढ़िए क्वेश्चन में क्या दिया है आपको। सबसे पहले बोला है under the tachometry survey, tachometry survey में the stadia readings, stadia reading दे रखी है एट द स्टाफ, एक स्टाफ पे, विच वर इरेक्ट यानी जो बिल्कुल सीधा है, एट सम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, कुछ हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस पर इंस्ट्रूमेंट से रीड, यानी ये रीडिंग जो आपकी 0.65, 0.95 और 1.35 मीटर दे रखी है, ठीक। और मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट जो है इंस्ट्रूमेंट का के वो दे रखा है 100 एंड एडिटिव कांस्टेंट सी दे रखा है 0.50। फाइंड करना है आपको डिस्टेंस, कौन सी डिस्टेंस, स्टाफ की डिस्टेंस फाइंड करनी है फ्रॉम द इंस्ट्रूमेंट स्टेशन, यानी कैपिटल डी निकालना है आपको। कैपिटल डी निकालने के अलावा और क्या निकालना है, और आपसे कह रखा है R L, reduce level R L भी आपको बताना है पेग इंस्ट्रूमेंट का, जिसका आपको यहाँ पर बेंचमार्क दे रखा है 200 मीटर। सबको समझ आ रहा है। और आपसे कह रहा है height of the line of collimation, line of collimation की जो ऊंचाई है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट भी आपको दे दिया, 1.50 मीटर है। कुछ है ही नहीं इसमें तो। स्टाफ की हाइट भी आपको फाइंड करनी है। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको स्टाफ की रीडिंग दे रखी है। पहले क्या दिया है आपको? स्टाफ की रीडिंग। थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे। स्टाफ की रीडिंग्स क्या क्या है यहाँ पर? स्टाफ की तीन रीडिंग है। पहली रीडिंग को एस वन बोलेंगे, S one zero point six five metre. दूसरी जो रीडिंग है, दूसरी रीडिंग को हम लोग कहेंगे एस टू, एस टू जो कितनी दे रखी है एस टू बेटा? Zero point nine five metre. तीसरी रीडिंग दी आपको एस थ्री, एस थ्री कितना? One point three five metre. ठीक है, ये तीनों रीडिंग आपको दे रखी है। इसके अलावा आपको दे रखा है मल्टीप्लाई कांस्टेंट के, के हंड्रेड मीटर दिया है, एडिटिव कांस्टेंट सी दे रखा है जो कि जीरो पॉइंट फाइव जीरो मीटर है। यहां तक तो किसी बच्चे को दिक्कत नहीं है। अब आपको निकालना क्या है वो सुन लीजिए। आपसे पहले पूछा है डी, पहले क्या पूछा है? डी निकालना है, पहली चीज डी। जब आप डी निकालेंगे तो फॉर्मूला आपको बहुत अच्छे से बताया है, के इंटू एस प्लस सी और के एस की जगह पे लेते हैं S three minus S one और प्लस में सी। तो के की वैल्यू हंड्रेड रख दी, एस थ्री की value zero point, S three की वैल्यू है आपकी one point three five, S one है जीरो पॉइंट सिक्स फाइव और प्लस में सी दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव जीरो। क्लियर है सभी को ये? इसको यहाँ से कैलकुलेट कर देंगे, डी निकल आएगा। जितना भी आ रहा है निकाल लीजिएगा, शायद ये सेवेंटी पॉइंट फाइव जीरो का समथिंग आएगा इसका जो आंसर होगा, आप चेक कर लेना। यहां तक किसी को दिक्कत तो नहीं? बोलिए यहां तक, बोलिए भाई, यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं है। कर्व चैप्टर करा दीजिए आज ही। अरे यार कितनी बार कहेंगे, सुन तो लिए थे एक ही बार में। अब आपको और क्या दे रखा था इसमें देखिए निकालने के लिए, यहां तक तो हमारा हो गया डी, जहां तक निकालना था। अब आगे कह रहा है यहाँ पर फाइंड द डिस्टेंस, डिस्टेंस निकल गई। अब कह रहा है यदि रिड्यूस लेवल आरएल दे रखा है किसका, जो पैग होता है उसका, इंस्ट्रूमेंट पर जो पैग रखा होता है, तो आरएल मतलब ये बेंच मार्क दिया है पैग पर, यानी बेंच मार्क पर जो आरएल होता है आरएल वो दे रखा है हमें 200 मीटर है। कितना दिया है? 200 मीटर। ये सबको समझ आ रहा है, बहुत अच्छे। और क्या दिया है आपको इसमें? एंड कह रहा है height of the line of collimation of the instrument is 1.50 metre. ये लाइन ऑफ कोलिमेशन की हाइट दे रखी है। ये क्या दे रखी है बेटा? लाइन ऑफ, बेटा क्वेश्चन तो इंग्लिश में ही अवेलेबल है, सॉरी फॉर that, but मैं लैंग्वेज आपको समझा रहा हूँ साथ साथ, ठीक है, लैंग्वेज में समझा रहा हूँ आपको साथ साथ। तो height of line of collimation क्या होता है आपका? Height of line of collimation क्या होता है? लाइन ऑफ कोलिमेशन की हाइट होती है आपकी बैक साइड। क्या होती है बैक साइड? देख लीजिए आप, दिखा देते हैं आपको। मतलब यहां से इस जमीन से और आपको इस लाइन ऑफ, जो लाइन ऑफ साइट है चाहे लाइन ऑफ कोलिमेशन है, इसकी हाइट जो होती है वाली, ये बैक साइड होती है। तो आपको ये बैक साइड और दे रखी थी, बैक साइड। बैक साइड की रीडिंग कितनी दे रखी है?
बोलिए बैक साइड की रीडिंग कितनी दे रखी है बच्चे? बैक साइड दे रखा आपको 1.50 मीटर, ठीक, 1.50 मीटर आपको बैक साइड दे रखा था। इसके बाद आप यहाँ से क्या निकालेंगे, पहले आप एच आई निकालेंगे। ये लाइन ऑफ साइट की हाइट नहीं बेटा, बैक साइड दे रखा था। अब पहले आप एच आई निकालना, एच आई, एच आई के लिए दोनों को जोड़ देंगे। एच आई के लिए क्या करेंगे आप, ठीक है, एच आई के लिए क्या करेंगे आप, एच आई के लिए दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है। चलिए तो जोड़ लीजिए दोनों को, किस किस को, इसको 200 में अगर आप इसे जोड़ेंगे तो 201.50 हो जाएगा मीटर में एच आई। एच आई आ गया। अब आपको आर एल निकालना है, आर एल बी पॉइंट पर, R L of staff point, आपको स्टाफ पॉइंट का आर एल निकालना है। तो बहुत सिंपल सा फॉर्मूला अभी आपको बताया था, एच आई में से स्मॉल एच घटा दीजिए, स्मॉल एच मतलब एच टू, जो आपका एच आई आया है एच आई, इसमें से आप एस टू जो रीडिंग है उसको घटा दीजिए। तो एच आई तो आपका कितना है 201.50 और एस टू जो उधर लिखा है point nine five, point nine five, ये आपका आर एल भी आपको मिल गया, ठीक है। बोलिए भाई, आर एल भी सब बच्चों को समझ आ गया? चलिए बहुत अच्छे। अब बस मैं एक केस आपको ऑलरेडी पांच मिनट में समझा दूं, दूसरा केस फिर खत्म ये, ठीक है। डी निकालना सीख गए, बेंच मार्क पर आरएल दिया था, लाइन ऑफ कोलिमेशन की हाइट दी थी यानी बैक साइड दे रखी थी, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकाल लिया दोनों को जोड़ करके, बेंच मार्क बैक साइड को जोड़ के निकाल दिया, ये आरएल निकालना है, एच आई में से एस टू घटा दिया, आरएल आ गया, खत्म। अब आपका यहाँ पर दूसरा केस आता है। दूसरा केस क्या होता है उसका नाम सुन लेंगे सिर्फ पहले। दूसरे केस का नाम है कि आपको स्टाफ को तो वर्टिकल ही रखना है। स्टाफ जो है आपका ये, ये जो स्टाफ है इसको तो आप बिल्कुल वर्टिकल ही रखेंगे, वर्टिकल स्टाफ को तो आप वर्टिकल ही रखेंगे, जैसा है वैसा ही रख लीजिए स्टाफ को। लेकिन जो लाइन ऑफ साइड है इस बार उसको आपको इंक्लाइंड कर देना है। अब जब आप लाइन ऑफ साइड को इंक्लाइन करेंगे दो तरह से कर सकते हैं। एक तो आप लाइन ऑफ साइड को ऐसे इंक्लाइन कीजिए, सामने ध्यान देंगे इसमें दो कंडीशन बन जाती हैं, सिर्फ समझाते हैं जल्दी जल्दी, इसके डेरिवेशन नहीं करेंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला देख लीजिएगा आप। ये आपका स्टाफ है, ठीक है, आपने क्या किया, ये तो स्टाफ तो वर्टिकल रख दिया बिल्कुल, लाइन ऑफ साइड इस बार आप इंक्लाइंड ले जा रहे हैं। इंक्लाइंड मतलब इस तरह से आपकी लाइन ऑफ साइड है, सपोज करिए इस तरह से, और यहाँ से ले आइए, यहाँ से ये इस तरह से, तो यहाँ से जो लाइन ऑफ साइड निकली है ये कहाँ से निकली है, यहाँ आपका, यहाँ पर आपका इंस्ट्रूमेंट है, यह इंस्ट्रूमेंट भी इसी के अनुदिश बनाइए इस तरह से कुछ इंस्ट्रूमेंट आपका ये दूरबीन है, और ये दूरबीन आपकी इस तरह किसी इंस्ट्रूमेंट पर रखी हुई थी, और ये जमीन जो है आपकी ऐसे ग्राउंड ऐसा है आपका कुछ इस तरह का, कुछ इस तरह की जमीन है आपकी ये वाली, ठीक है ये। तो यहाँ पर जो लाइन ऑफ साइड है, ये line of sight, line of sight ये कैसी दिख रही है आपको, इंक्लाइंड। और ये कैसा आपका स्टाफ, जो स्टाफ है ये आपका बिल्कुल वर्टिकल है, ठीक है। तो इसमें आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, लाइन ऑफ साइड से आप ऊपर की तरफ देख रहे हैं। जब ऊपर की तरफ देखते हैं तो इसको कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन, एलिवेशन की कंडीशन, एंगल ऑफ एलिवेशन की कंडीशन है ये। यही उल्टा काम हो जाता है। एक और उल्टा काम क्या होता, सपोज आपने यहीं पे एक स्टाफ लिया, ये ये एक स्टाफ है, मान लीजिए एक स्टाफ आपका ये था, यहाँ पर वर्टिकल है स्टाफ। अब आपकी जो लाइन ऑफ साइड है वो किधर से आ रही है, इस साइड से आ रही है, लाइन ऑफ साइड इधर से आ रही थी आपकी, और दूरबीन इस बार आपकी कहाँ पर है, यहाँ कुछ इस तरह से, ठीक है, यहाँ है दूरबीन, और ये किसी भी किसी भी जमीन पे है इस तरह से यहाँ पर रखी हुई है, और जमीन आपकी कुछ इस तरह से थी ऐसे, ये जमीन है, ये पहाड़ी पहाड़ी इलाके जो होते हैं ना वहां पर ये कंडीशन बनती है ज्यादातर ये। तो ये दूसरे केस में यही रहता है। दूसरे केस में क्या होता है बच्चे, दूसरे केस के दो पार्ट होते हैं कि आपका स्टाफ तो यहाँ भी वर्टिकल है, यहाँ भी वर्टिकल है, लेकिन लाइन ऑफ साइड इस बार इंक्लाइंड हो गई, यहाँ भी लाइन ऑफ साइड इंक्लाइंड है, यहाँ भी लाइन ऑफ साइड इंक्लाइंड है। जब ऊपर की ओर देखते हैं आप लोग तो इसको कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन की कंडीशन है ये, एंगल ऑफ एलिवेशन, एलिवेशन। और ये जो कंडीशन होती है एंगल ऑफ डिप्रेशन की कंडीशन है, एंगल ऑफ डिप्रेशन, डिप्रेशन। इसे एंगल ऑफ एलिवेशन को उन्नयन कोण कहते हैं हिंदी में, इसे कहते हैं अवनमन कोण वाली कंडीशन, ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं आप। ये चीज सभी को समझ आ रही है। मतलब आप अगर यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन खींचेंगे तो जो एंगल बनेगा थीटा, इसको हम अवनमन कोण कहते हैं। और यहाँ से अगर आपने हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, तो ये जो एंगल बनता है इसको हम उन्नयन कोण कहते हैं, ठीक है। तो इसके दो पार्ट हैं। सबसे पहले पहले पार्ट के फॉर्मूले देख लीजिए आप लोग। Fix hair, fix hair method का जो आपका फिक्स हेयर मेथड है बेटा, इस फिक्स हेयर मेथड का दूसरा केस है ये, जिसमें आपका स्टाफ तो बिल्कुल वर्टिकल है। स्टाफ मैं बहुत डिटेल में नहीं समझा रहा, डायरेक्ट फॉर्मूला देखना आप। ये स्टाफ वर्टिकल है और जो आपकी लाइन ऑफ साइड है वो कैसी जा रही है, इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड। तो दूसरे केस का पहला पार्ट है, मतलब दूसरा केस जो है उसका पार्ट पहला है जिसमें उन्नयन कोण बन रहा है, क्षैतिज से जो थीटा कोण है ये ऊपर की तरफ बन रहा है। तो इसमें फॉर्मूला सुनिए, फॉर्मूला जो आपका बेटा डी वाला आता है, फॉर्मूला डी वाला वो ये आता है, डायरेक्ट याद करना। डी वाला क्या आता है, पहले आपने ये पढ़ा है डी बराबर आपका होता है के होता है, इंटू में एस होता है, प्लस में सी होता है। बिल्कुल के की जगह तो एफ अपॉन आई है, दिख रहा है। एस की जगह यहाँ पर एस कॉस स्क्वायर थीटा आ जाता है, सी की जगह एफ प्लस डी है और सी के साथ में कॉस थीटा आ जाता है। मतलब इसी फॉर्मूले को आप सिंपल करके अगर लिखना चाहते तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते थे कि डी बराबर ये आपका एफ होता है, एफ सॉरी के होता है, के होता है, के बिल्कुल आता है के, जहां पर एस आता था वहां बस एस कॉस। चलिए सॉफ्टवेयर थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा था, अभी ठीक हो गया, आई थिंक सो अब ठीक हो गया होगा।
अभी ठीक हो गया होगा। ओबीएस सॉफ्टवेयर थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा था, अभी ठीक है। चलिए बेटा, जो बच्चे कह रहे हैं फिक्स हेयर मेथड थोड़ा सही से समझा दीजिए, वो समझ चुके हैं आप फिक्स हेयर मेथड क्या है। इसका सिर्फ एक केस आप लिख देना, पहला वाला, पहला केस आसान था ना, इसको लिख देना, ये आप सीख चुके थे, जिसमें आपका स्टाफ वर्टिकल है और लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल है, इसे तो बहुत आसानी से समझ गए थे, इसे लिख देना। दूसरा इंक्लाइंड वाला केस में टाइम लगेगा पूरे डायग्राम को समझाने में, ये तो मैं सिंपल बनाया था, इसमें समय लग जाएगा। मैंने आप, आपको ऐप पर सिंगल एक लेक्चर एक घंटे में सिर्फ इतना ही पढ़ाया था, और समय सीमा थोड़ा सा कम है इसलिए, ठीक है, समझ गए मेरी बात को। तो सिर्फ आप लोग एक पहला वाला पार्ट कर दीजिएगा, इसमें एग्जाम में पूछे तो लाइन ऑफ साइट को हॉरिजॉन्टल रख के, वो सबसे आसान है। इसके डायरेक्ट फॉर्मूले आप चाहें तो याद कर लीजिएगा, अदरवाइज इसे छोड़ दीजिएगा, ठीक है। इतना ही था, ये खत्म हो गया। अब आपका मूवेबल हेयर मेथड है जिसकी केवल थ्योरी आपको ध्यान रखनी है, ये खत्म हो गया आपका, समझ रहे हैं बच्चों, ये खत्म हो गया आपका मूवेबल हेयर मेथड जो है। इसका नाम सुन लीजिए, आपको इतना मैंने बता ही दिया था ऑलरेडी पहले ही कि मूवेबल हेयर मेथड का मतलब होता है आपका जो डायाफ्राम होता है, इस डायाफ्राम में जो आपके क्रॉस हेयर्स लगे हुए हैं, एक वर्टिकल क्रॉस हेयर है, दूसरा हॉरिजॉन्टल क्रॉस हेयर है, ये वाला, इनसे बराबर दूरी पर ऊपर और नीचे क्या होता है, ऊपर नीचे स्टेडिया होते हैं, और इन स्टेडिया की जो पोजीशन है बदल सकती है, मूव कर सकते हैं, ये पास पास भी आ सकते हैं यहाँ पर, ये आपके यहाँ पर पास पास भी आ सकते हैं ऐसे, और इनको हम लोग दूर दूर भी ले जा सकते हैं बाहर, यानी इनकी जो बीच की दूरी है ये वाली, ये दूरी फिक्स नहीं रहती, ये मूवेबल दूरी होती है, ये मूवेबल रहता है। तो यही लिखना आपको, इस विधि में स्टेडिया तारों के बीच में जो दूरी होती है उसको इस तरह से बदला जाता है कि दोनों स्टेडिया तार गज पाठ्यांक पर रीडिंग को पढ़ सकें। इस प्रकार इस विधि में स्टेडिया तारों के बीच की दूरी को बदला जाता है, इसलिए इस विधि को हम लोग कहते हैं मूवेबल हेयर मेथड। सिर्फ इतना सा इसका नाम है, क्लियर ना? खत्म हो गया ये। बच्चे कह रहे हैं सर आप भूल गए, Quick Revision है ये, हो गया Quick Revision बेटा, खत्म हो गया आपके दो चैप्टर अच्छे से, दोनों हो गए, हो गए Part-3 आपका कंप्लीट, ठीक है। इसमें मैंने आपको ट्रावर्स सर्वे करा दिया, टेकोमेट्री सर्वे करा दिया, क्लियर ना? अब सुनिए ध्यान से, अगली क्लास कब हो रही है आपकी। अब आपका क्या बचा है, सिर्फ एक तो कर्व चैप्टर बचा है, सिर्फ कर्व बचा है, और आपके लास्ट के जो तीन चैप्टर्स थे वो बचे हुए हैं। वो लास्ट के तीन चैप्टर बहुत छोटे छोटे हैं, बहुत छोटे छोटे हैं वो। इसमें से इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें से इंपॉर्टेंट बड़ा बहुत ज्यादा कुछ नहीं है। अगर आप इसमें बात करें ट्रावर्स Surveying में, तो ट्रावर्स Surveying में तो सिर्फ इसका एक न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट था जो मैंने आपको कराया था, जिसमें लेंथ मिसिंग हो या थीटा जो बियरिंग है वो मिसिंग हो, उसका न्यूमेरिकल तैयार कर लेना अच्छे से, ठीक है। मैं बता दूं इंपॉर्टेंट की बात कर रहे हैं बच्चे कुछ, तो यहाँ पर तो आप समझ गए थे क्या इसमें इंपॉर्टेंट है। ओपन ट्रावर्स क्लोज ट्रावर्स इसके प्रकार है, तो सब सिंपल सिंपल थ्योरी है, ये ना पूछ के इसमें बता रहा हूँ आपको। एक तो मेथड भी नहीं, मेथड भी नहीं, प्लॉटिंग, मेथड नहीं बेटा, प्लॉटिंग, प्लॉटिंग कहाँ बताई थी आपको? प्लॉटिंग, ये है प्लॉटिंग। एक तो आप लोग ये इंपोर्टेंट कर लेना, प्लॉटिंग के, प्लॉटिंग के भी मेथड जो है उन्हें इंपोर्टेंट करना, प्लॉटिंग के मेथड ये, ये प्लॉटिंग आप थोड़ा सा इंपोर्टेंट कर लेना। एक तो ये ट्रावर्स सर्वे में प्लॉटिंग, ट्रावर्स में सिर्फ प्लॉटिंग वाले टॉपिक को अच्छे से एक बार और रिवाइज कर लेना, प्लॉटिंग को सही से। प्लॉटिंग पढ़ने के बाद ट्रावर्स में आपको प्लॉटिंग के जो मेथड्स हैं ये आपको पढ़ा दिए थे मैंने। इसके बाद प्लॉटिंग के जस्ट बाद आपको फिर सिर्फ कोऑर्डिनेट मेथड वगैरह छोड़िए सब, फिर आपको सिर्फ लैटिट्यूड डिपार्चर वाले जो क्वेश्चंस है ना इनको सही से कर लेना, केवल क्वेश्चन क्वेश्चन, मैं क्या बोल रहा हूँ बेटा, केवल क्वेश्चन क्वेश्चन सही से कर लेना। कौन से वाले क्वेश्चन जो लास्ट में कराए थे मैंने, ये वाले, ए, ये वाले क्वेश्चन जिसमें आपकी, जिसमें आपके ये लेंथ मिसिंग है और यहाँ पर थीटा मिसिंग है, ये वाले क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछ सकता है सिर्फ। इसमें ट्रावर्स में और बहुत ज्यादा आपको ध्यान नहीं देना है, बाकी मैंने पढ़ा दिया, जो चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट थी वो भी कर देंगे पेपर में। टेकोमेट्री सर्वे का थोड़ा इंपॉर्टेंट सुन लेंगे, इसका टेकोमेट्री Surveying का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सुन लेंगे। टेकोमेट्री में, टेकोमेट्री में टेकोमेट्री सर्वे क्या होता है इस पर टिप्पणी पूछ सकता है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। और इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ लेना, केवल टेकोमीटर के बारे में, स्टाफ के बारे में आपसे नहीं पूछेगा, टेकोमीटर के बारे में पूछ लेगा। टेकोमीटर, अगर टेकोमीटर आए तब तो उपकरण के बारे में लिखना है, टेकोमेट्री आए तो टेकोमेट्री सर्वे की डेफिनेशन लिखनी है, दो चीज हो गई, ठीक है। इसके अलावा एक इसके मेथड इंपोर्टेंट है, इनमें भी केवल फिक्स हेयर मेथड इंपोर्टेंट है। फिक्स हेयर मेथड में जिसमें हेयर फिक्स था, तो इस फिक्स हेयर मेथड की डेफिनेशन लिख के चले आना। इसके अलावा फिक्स हेयर मेथड का एक केस दिखा देना जिसमें लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल थी, जिसमें डी बराबर K S three minus S one और प्लस में सी वाला फॉर्मूला आता है, ठीक है, उसे दिखा देना। समझ पा रहे हैं ना? फिक्स हेयर मेथड इसका इंपोर्टेंट है। एक मेथड में भी कौन सा method, fix hair method, fixed hair method, इसको थोड़ा सा आप लोग बता देना अच्छे से, ठीक है। फिक्स हेयर मेथड इंपोर्टेंट हो गया आपका, टेकोमीटर इंपोर्टेंट हो गया और टेकोमेट्री सर्वे की डेफिनेशन। इसके अलावा इसका प्रिंसिपल भी पढ़ के जाना, प्रिंसिपल सिर्फ प्रिंसिपल पढ़ के जाना, बाकी क्वेश्चन पूछेगा तो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस पूछेगा। तीन चार चीज हो गई, टेकोमेट्री सर्वे, टेकोमीटर के बारे में, मेथड एक केवल एक फिक्स हेयर मेथड और एक प्रिंसिपल पूछ लेता कभी कभार, इसका प्रिंसिपल कर लेना, ठीक। अब सुनिए ध्यान से, अगले लेक्चर के बारे में बता दें, इंपॉर्टेंट समझ के सब बच्चे इसको। अब जो आपका इसका लास्ट का पार्ट फोर आ रहा है, पार्ट फोर सुन लीजिए इसका जल्दी से, आज ही शुरू करेंगे उसको भी, पार्ट फोर को। इसका जो बेटा पार्ट फोर है, पार्ट फोर बस हम दो घंटे बाद शुरू करेंगे। पार्ट फोर कब शुरू कर रहे हैं? अभी नौ बजे, नाइन पी एम पर। एक दो घंटे रेस्ट कर लीजिए, कुछ खा पी लीजिए आप लोग। नौ बजे शुरू कर रहे हैं जस्ट अभी पार्ट फोर को। उसमें हम पूरा कर्व अच्छे से रिवाइज करेंगे। कर्व काफी बड़ा चैप्टर है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कर्व, बहुत ज्यादा। पूरे सर्वे के अंदर आपका कंटूर सर्वे, थियोडोलाइट सर्वे और कर्व, ये तीन इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अकेले तीन चैप्टर से तीस नंबर फिक्स कर लीजिएगा, ठीक है। अच्छा अभी नहीं करा रहे नॉन स्टॉप क्योंकि ये सिस्टम हमारा थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है इस समय, ज्यादा हीट हो गया है वो, पता नहीं क्या इसमें ओबीएस में दिक्कत आ रही है थोड़ी सी। एक घंटे रेस्ट कर लेंगे बीच में, अब तो हो जाएगा शुरू। नौ बजे मैं कर्व लेके आ रहा हूँ, ठीक। इसके बाद फिर कल सुबह थोड़ा सा जाते जाते आपको मॉडर्न Surveying इक्विपमेंट और टोटल स्टेशन पढ़ा देंगे सुबह को सात बजे से, तो एक दो घंटे उसे पढ़ लेना, फिर खत्म हो जाएगा, ठीक है। सब बच्चे समझ गए मेरी बात को, ठीक है। तो बस नौ बजे आप लोग सब जुड़ जाना। नौ बजे मैं कर्व समझाऊंगा, कर्व में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजों की बात करेंगे, बहुत कम टाइम में कोशिश करेंगे पूरे कर्व को कोशिश करेंगे केवल दो घंटे में खत्म कर दें अच्छे से, ठीक। बाकी मैं पूरा ही रिवीजन सिर्फ इसलिए करा रहा हूँ ताकि जिन बच्चों ने ऐप पे पढ़ा था उनका कॉन्फिडेंस अच्छा रहे, इसलिए मैं केवल main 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 topic नहीं करा रहा चार पांच। अब पता चला हमने हर चैप्टर से दो दो टॉपिक मेन करा दिए और bteup बोर्ड का कुछ भरोसा नहीं है, बच्चे पूरी साल मेहनत से पढ़े हैं, पेड कोर्स तक लिया है, केवल इंपॉर्टेंट पढ़ा दे ना तो अच्छी चीज नहीं है। एटलीस्ट इतना तो कॉन्फिडेंस हमारे अंदर होना चाहिए कि हमने पूरे सेमेस्टर पैसे खर्च करके पढ़ाई की है, तो हम सब चैप्टर्स को रिवाइज करके जाएं। और मुझे उम्मीद है आप बहुत अच्छा करके आएंगे एग्जाम में, ठीक है। पेपर में आपको कंटूर भी याद आ जाएगा अच्छे से, थियोडोलाइट भी याद आएगा पूरा। और ये तो दो चैप्टर थे ना बीच वाले, ये, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे, लेकिन इनको लेकर बच्चे परेशान हो रहे थे, सर ट्रावर्स सर्वे नहीं कराया नहीं कराया, तो मैंने करा दिया। ट्रावर्स के न्यूमेरिकल आपको बहुत आसान लगे थे, करके आ जाना, पूछ ले तो, ठीक है। हाँ लास्ट के जो बाकी है उनमें केवल इंपॉर्टेंट ही होगा, लेकिन कर्व को थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना, कर्व को बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, दस नंबर में आता है कर्व अकेला, ठीक। तो कर्व मिलेंगे बेटा शाम को, ओके। कर्व में शाम को नौ बजे शुरू करेंगे, बस दो घंटे बाद ही, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। जो बच्चे लाइव हैं, जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर देंगे। नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। बाकी pdf में डाल दूंगा इसका अभी जस्ट Gtech poly के टेलीग्राम चैनल पर, तो मन है तो एक बार pdf को जल्दी जल्दी देख के चले जाइएगा, जिससे आप न्यूमेरिकल वगैरह देख पाए, ठीक है। हाँ pdf टेलीग्राम पर जस्ट अभी डाल देंगे बच्चे, फुल नोट्स का डाल देंगे बिल्कुल अभी जस्ट, ठीक है। pdf, pdf कहाँ डालेंगे इसका, pdf डाल देंगे टेलीग्राम पर, Gtech poly के टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे pdf इसका, वहां से ले लेना आप, ठीक है। <clears throat> चलिए ओके बच्चों, मिलते हैं बहुत जल्द फिर शाम को नौ बजे। Bye bye, take care.